तो दोस्तों GoMod application बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा हमारे पास दो software होना चाहिए पहला है Visual Studio और दूसरा Microsoft SQL Server ठीक है तो यही दो चीजे हम यहां पर यूज करेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे अपना Visual Studio जो भी है यह हम स्टार्ट करेंगे तो यहां पर जो मैं यूज कर रहा हूं Visual Studio वह हो 2012 वर्जन तो जब आप इसको open करेंगे सबसे पहले आपके सामने यह वाला विंडो आएगा तो अगर आपको यहां पर confusion हो रही है यहां पर कोई शारे options है तो यह वाला option देख रहे हैं create new project तो आपको क्या करना है इस पर क्लिक करना है तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके समने एक और window आएगा जहां पर लेखा होगा create a new project इस बाद हमें desktop application बनाना है तो सबसे पहले यहां से select करेंगे c-sharp programming में यह drop-down है ठीक है यहां से c-sharp उसके बाद यहां से हम क्या करेंगे window application और यहां पर क्या करने हो हम desktop application राइट जो हम desktop application क्रेट करेंगे तो हमारे सामने इस तरीके सा कभी जारे drop-down हा जाएंगे और यहां से हमें window forms यह हमें select करना है ठीक है window forms अब window forms select करने के लिए आपको यहां पर scroll करना पड़ेगा आपको देखना पड़ेगा यहां पर आपको दिख जाएगा यह वाला option ठीक है what is this this is window form application ठीक है .NET framework और जिसमें कि हम क्या बनाएंगे c-sh programming language हम c-sharp use करेंगे और जिससे कि हम एक desktop application बनाएंगे तो आप यह select कर सकते हो फिर क्लिक करना है अब यहां से आप से पूछेगा कि आपके application का क्या नाम होगा तो simply मैं एक देता हूं like go Mart application ठीक है तो इस तरीके से हमने एक application का नाम दे दिया अब यह application आपको कहां पर save करना है तो अब कोई अगर location आप चाहते हो तो आप एक location आप select कर सकते हो ठीक है तो अभी मैं इसको इसी base location पर ही चाहता हूं यह इसी location पर select हो जाए अब यहां पर कौन सा हम framework यूज कर रहे ह हो ठीक है जो भी आप framework चाहते हो तो अभी हम 4.7 को यूज कर रहे है तो अभी यह सारी चीज़े हो गई अब simply आपको क्या करना है create पर click करना है तो सबसे पहले आपको क्या होगा जब यह application बन के आएगा create होके आएगा आपको दिखेगा तो इसमें by default आपको एक form दिखेग अपना यानि की login form बना लेंगे ठीक है तो हम इसकी size को तो तो हम इसकी size करते हैं यहां पर यह इस तरीके से अभी इसमें हम बहुत सारी modification करने बाले हैं तो उसको करने के लिए क्या करेंगे राइट क्लिक करेंगे simply property पर चालेंगे यह property window हमारा आज आएगा इसको लॉक कर देते है property window में सबसे पहस सबसे जरूरी काम what is the icon तो यहां पर जो आप icon देख रहों यह icon मुझे चेंज करना है तो क्या करेंगे इसमे राइट क्लिक करो 3.0 पर क्लिक करो अब यहां से हमें एक icon इसके अंदर हमारे पास icon के लिए हमारे पास जो file होगी जो image होगी उस image का जो extension होगा वो होना चाहिए क्या .ico ठीक है icon type की file तो यहां पर देखो एक icon हमने यहां पर select कर दिया ओके fine अभी हम क्या करेंगे इसका जो नाम चेंज करना है नाम चेंज करने के लिए आपको फिर से क्या करना है property में जाना है property में आप स्क्रॉल करोगे तो आपको दिख जाएगा यह text से इसका जो width और height है वो मुझे fix करना है तो scroll करेंगे उपर की side में ठीक है यहां पर आपको देख जाएगा यह रिसाइजिबल है border width तो हम क्या करेंगे इसको fixed fix कर सकते हैं कोई सा भी option fix single fix 3D ठीक है तो यह मैंने fix कर दिया अब इसमें से क्या करना है हमें अब यहां पर हमें और देखना है background color होगा आपको चाहिए तो आप वह भी select कर सकते हो तो यहां से simply color white तो white तो already है ही ठीक है fine तो अब यह चीज होगी अभी क्या होगा जब हम इस जो resize option से वह आपको यहां पर hide हो जाता है अब यहां पर आप इसको resize करने के गुशिस करोगे तो नहीं होगा ठीक है okay fine तो अभी क्या by default यह आपका left side corner में आता है मैं चाहता हूं यह center में आए तो center में कैसे आएगा इसके लिए क्या करना आपको इसकी property होती है इस पर right click करो property में जाओ and यहां पर होगा start position default के जगह पर center screen कर दो यह हो जाएगा center screen अभी हमें क्या करना है हमें इसको बनाना है login form तो login form बनाने से पहले हम क्या करेंगे toolbox में चलेंगे toolbox में सबसे पहले हमें क्या चाहिए हमें चाहिए panel ठीक हमें चाहिए panel control तो यह लिया मैंने एक panel control यहां पर आ जाना अभी इस पैनल को आपको कहां ले जाना header बनाना है तो इसके लिए मैं लेबल लता हूं तो यह लिया मैंने लेबल यहां पर मैंने क्लिक दिया है श्क्रॉल बस सब से पहले का रहे हैं सब करें के पैनल का एक बैगृण्ड कलर रंदेंगे थोड़ा हा अप्लिकाश रहे हैं कि फौण आ χब्र ते को इसे तो यह ब्लू फॉल पॉल्व सो हुधी। www.blog.ro. investing अब लेबल में Feel a advice में का जो फॉर कलरो हो गा PG four यानि कि जब भी हम टेक्स लिखेंगे तो टेक्स का कलर क्या होगा वह वाइड कर देते हैं एक फॉंट साइज ले ले लेते हैं इसमें तो फॉंट यह ले लिया बोल्ड की जूरत तो नहीं है ठीक है अभी क्या करेंगे यहां पर आएंगे अब इसका टेक्स प्रपर्टी हो कि बना रहा है अंगर से पहले करना पड़ेगा एकृफ चाहिए गृफ बाकस ठीक हमें चाही है और हो गया हमाराृई आ कर्या दीक, यह लिए मैंने गृफ़ गृफ बंख लिख यहां पर गृफ लिखेंगे लॉग लॉग इन कि लिए एक फॉन्ट ले लेुखготов से पहले हमें combo box चाहिए combo box क्यों चाहिए वह भी मैं आप बता हमको थोड़ी दिर में combo box का काम बिसिकली इतना होगा ना कि हम यहां से यह select करेंगे कि कौन सा बंदा login हो रहा है user login हो रहा है या फिर हमारा जो admin है वो login हो रहा है और उसके बाद में क्या चाहिए हमें चाहिए text box box का use क्या होगा कि हम यह select करेंगे कि उसका user name और password क्या है तो इसी text box को हम copy कर लेते हैं यह हो गया हमारा यह हो गया हमारा और यह हो गया इसको थोड़ा सा हम इस तरफ रखेंगे ठीक है यह हो गया अपना अभी हम क्या करने वाले हैं सबसे पहले हम combo box को select करें करेंगे यहां पर आप आओगे इसका एक name होगा कौन से property name तो cmb यानि combo किसका नाम क्या है रोल ठीक है तो हर एक control का हम नाम जो है rename करेंगे next क्या है text box तो text box क्या है यह है txt user name राइट ओके next क्या है आपका txt password okay यह सारी चीजे होगे इसको save कर लो अभी हमारा next काम क्या है हम क्या करेंगे हमें चाहिए button कितने button चाहिए दो button ठीक है तो एक लिया मैंने button अब जो मैंने button ले लिया तो इस button का प्रोपर्टी में आने की बात क्या करना है सबसे पहले जो button का यहां पे style है appearance flat style इसको क्या करेंगे हम करेंगे flat ठीक है फ्लैट करोगे तो यह ऐसा दिखेगा अब इसका क्या करेंगे इसकी फिर से property में चलो इसका हमें जो for color है for color हम रखेंगे क्या white क्यों रखेंगे मैं ब इसके है color so this ठीक है यह हमारा button हो गया right अभी हम क्या करेंगे इस button को हम copy कर लेते हैं तो copy करने वाज दूसरा button होगा हमारा इसका नाम हम देंगे clear button और clear button में क्या होगा for color तो ठीक है बर back color इसका कर देंगे हम red okay यह इस तरीके से अभी इनका text change करना text change करने के लिए property में चल अभी हमारा button one selected है तो button one हमको जो text होगा यह हो जाएगा आपका login और जो हमारा दूसरा button है इसका जो text होगा वह क्या हो जाएगा clear ठीक है अब button one को select करो फिर इस की property में चलेंगे तो हम क्या कर सकते है button one का एक नाम हम change करेंगे that is btn यह कौन सा button है login button है हमारा और जो दूसर है हमारा यह है btn यह हमारा clear button है ठीक है अभी हमारे पास क्या करना है इन में हमें label एक लगाना है ठीक है कि या तो मैं toolbox से एक label ले सकता हूं ठीक है एक label यहाँ यहाँ पर यहाँ लगा दिया label अब इस label में क्या लिख सकते हैं इसमें हम लिखेंगे scroll text property में जाओगे जो भ यह देखो यह का हो गया user name इस label को copy कर लो यहाँ पर यह अब इसकी property में क्या लिखेंगे हम password यह चीज़ लेबल और यह आपका password और अब चाहो तो एक और यहाँ से copy कर सकता हो यह हो जाएगा roll के लिए ठीक है यहाँ simply क्या लिखेंगे यहाँ रोल great okay तो कुछ इस तरीके से होगा अपना यह login form अब यह यह वाला जो side में आप area देख रहे हो इस area में आप क्या कर सकते हो यहाँ पर आप चाहो तो image लगा सकते हो तो जैसे कि suppose मैं क्या लूँगा एक लूँगा यहाँ पर picture box यहाँ फिर image box ठीक है तो यह लिया मैंने picture box इस picture box को न यहाँ पर लगा देंगे यह दिको यह मैंने यहाँ पर picture box लगा दिया रइट अब क्या करेंगे इस picture box में हमारे पास कोई picture होनी चाहिए तो क्या करेंगे choose image इंपोर्ट में चलते हैं import के बाद यहां से हमारे पास कोई picture है क्या यह वाली एक image है ना चलो यह एक image लगा देते हैं यहां पर और यह मैंने select कर लिया ठीक है image आ गई अभी image देखो सब्सक्राइब से दिखने ही रहा तो यहां पर यह जो आप देखरो न smart tag इस पर क्लिक करना यहां पर करेंगे size mode इस पर आएंगे और क्या stretch image select कर लेते हैं ठीक है अभी हमारा क्या यह इस तरीके से बन गया application इसको हम सेफ कर लेते हैं अभी अगर हमें इसको execute करूंगा ना तो आप देखना इसको हमारा login यहां पर दोस्तों आपके सामने आप देख पा रहे हैं यह इस तरीके से विंडू हमें दिख जाएगी यह हमारा एक तरह का login form आपको दिख जाता है ठीक हम यहीवा default वाले यूज़ करेंगे अप minimize पर क्लिक करोगे तो यह minimize हो जाएगा अप maximize पर क्लिक करोगे तो maximize हो जाएगा अच्छा यह हमारा login form है तो मैं क्या चाहता हूं maximize ना हो right maximize ना कर पाए क्योंकि maximize करेंगे अभी तो ठीक लग रहा है मार पर जैसे हम इसको maximize करेंगे तो यह तरीकर से दिख जाता है बाकी दर का area खाली आपको दिख रहा है ना तो maximize बटन हाइट कर देंगे ठीक है और यहां से यूजर अपना role select करेगा फिर अपना username देगा अपना password देगा और यहां पर क्या करेगा login अच्छा login का क्या करना है न देखो login form पे चले जाओ login form selected है तो form selected है न तो यहां पर आपको सर्च करो यह देखो what is this maximize box को क्या कर देंगे false तो यह maximize ना हो पाए दूसरा काम क्या है हमारा जो login बटन है इसको थोड़ा सा इस्तरफ रखो और इसका text property यह चेंज करना है text में क्या होगा यह आपका होगा login fine यह चाहता हूं दोनुब बटन को select कर लो क्योंकि मैं चाहता हूं दोनुब बटन पे जैसे करसर जाएगा न तो उस पर आपको क्या करना है पड़ेगा करसर का symbol चेंज करना पड़ेगा तो यह रहा करसर default default यानि एरो तो मैं default नहीं चाहिए मुझे चाहिए यह हैंड वाल टिके ओर क्या करें कि यह रोड Sum posth control way यह रोल में हमें यहा पर रोल पर एंटर करना है तो रोल कैसे और करेंगे यहा पेรग क्लिक करना कदा कृना तो यह जो फैका और फिर यहां पर edit पर आना, तो सबसे पहला क्या होगा, सबसे पहला होगा, like select role, ठीक है, यह हो गया, number two क्या होगा, यह आपका हो जागा, admin, number three क्या होगा, seller, ठीक है, यह कर दो, okay, अभी इसको फिर से save करो, save करने के बाद, start पर click करो, okay दोस्तों, तो आपका login पर तयार है य यहां पर role पर आओगे, तो आपको क्या लिखेगा, select, select admin role, यह आपको दिखेगा, तो दोस्तों, देखेगे, क्या करेंगे आप यहां पर, यह जो हमारा form है, इस form पर करेंगे, double click, तो form पर करना है, double click, जैसे form पर double click करोगे, तो form का क्या click event आजाएगा, तो महाँ पर जो हम हमारा select role, यह हमारा zero index पर है, फिर one index पर admin है, और दूसरे index पर आपका यह है, seller, तो by default यह select role जो है, वो आपको दिखेगा, तो हमने क्या लिखा, हमने लिखा कि जो हमारा combo box है, उसमें जो selected index zero है, वो क्या हो जाए, मतलब जो हमारा zero index है, वो select हो जाए, तो simply अब आप इसको run करोगे, तो जैसे यह page load होके आएगा तो आपको by default selected row दिखाई देगा, combo box के अंदर, ठीक है, यह देखो, selected row आपको by default यह दिख रहा है, आप इसको right click करो, right click करोगे, तो simple क्या मिलेगा, आपको property window मिल दाएगा, ठीक है, property window पर आजाओ, अब यहाँ पर आने के बाद, आप कर सकते हो, आप अपने applications की properties को यहाँ पर इस तरीके से, आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो, बदल सकते हो, ठीक है, तो यह हमारा property window, तो अभी property window पर नहीं आएगे, अभी दो को हमार, हमें क्या चाहिए, हमें एक चाहिए animated form, एक animated form चाहिए, मैं चाहता हूँ कि जब भी हम login क्लिक करें, तो हमारा क्या है, या फिर जब भी हमारा application start हो, तो हमारे पास एक screen होता है, जिसका नाम क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, simply आपको add पर चलोगे, add पर आओगे, तो simply add new item पर आजाओ, अब यहाँ पर आओगे, तो आपको देखनों को मिलेगा, copy सारा screen, तो यह हो गया, आपका about screen, ठीक है, fine, अब फिर से solution, I think, यह पुराने वाले visual studio में वो form होता था, इस वाले में नहीं है, बट कोई बात नहीं, अभी हम क्या करेंगे, देखो simply, आप यहाँ पर right click करो, इसकी बात क्या पर चलेंगे, हम चलेंगे property, property पर आने के बाद, अब आप जो application से उस से related का भी सरी चीज़ आपको आप देखने को मिल जाती है, अभी simply आप assembly पर आजाओ, जैसे assembly information पर आप पाओगे, तो basically, आप अपने application का type, title दे सकते हो, फिर अपने application about application, so system, ठीक है, और आप अपनी company का नाम, तो कुछ भी नाम सपोस कर लो, कि company का नाम अगर यह है, right, तो यह company का नाम जा सकते हो, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, copyright, फिर वरिजन, trademark, ठीक है, neural language, क्या है वही यह, language आपका English ही होगा, English, English में बहुत सारे English है, तो लो, Indian English, right, तो, and OK पर गलिक कर दोगे, यह देखो, सेव हो गया, इसके बाद आप यहाँ लोगिन फोर्म में जो भी हम डेटाबेस यूज कर रहे है, मेरे भाई, तो सबसे पहले हमारा होगा, admin का login form, admin का login form, और उसके लिए हम एक table बनाएंगे, SQL server database हम यहाँ आप यूज कर रहे है, तो जो table हम बनाएंगे, यह लोगिन के लिए, उसमें होंगे total three column, admin ID, password और full name, और यहाँ पर data type ह तो जो भी admin होगा, तो admin तो already known होगा ना, कि एक यदो admin होगे, जो की पूरे application को access करेंगे, वो क्या करेंगे, वो application पे जो भी product होगे, उनको add करेंगे, और जो भी category होगी, जो भी selling होगा, वो सारी चीजे वो इसमें देखेंगे, तो बहुत चोड़ा ता application है, इसमें 4, 5, 6 table होगी इसमें, ठीक है, तो मैं आपको already मैंने आपको starting में बता रखा है, about overview दे रखा है applications का, ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, एक login table create करेंगे, तो login table create करने के लिए हम जो database यूज कर रहे हैं, वो है हमारा SQL server database, तो जो आप सबसे पहले आप SQL server open करेंगे, तो इस database start हो जाएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम एक database यहां पर create करना है, database create करने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहां पर आप देख पा रहे हो कि आपको database नाम का folder देख जाएगा, तो इस फोल्डर पर right click करना, यहां पर लेखेगा new database, इस पर click करना, और आपके सामने इस तरी database क्रेंगे, और नकी सब्सक्टvantage इस फोल्डर पे इस फोल्ड पर right click करना, यहां पर आपको दिख जाएगा refresh, ठीके, उसबाद आपको इस प्लस आईक 얼마나 पर क्रिक करना है आपके सामने गो मार्ट नाम से एक डेटा बेस डिख जाएगा अभी क्या करना, इस पे राइट क्लिक करना गो माट पे और यहां पर आपको दिख जाएगा option नियू क्वेरी करिए और फिर आपके सामने इस तरीक से विंडो ओपन हुए जाएगी तो यहां पर आपको शूर कर से लेना है कि यहां लिखेंगे, right, तो हमने लिखा यहां पर query, तो जो भी हमारा query है ना इस query में देखो क्या है, that is admin password, ना तो देखो हम password भी लिख सकते हैं, ठीक है, पर यहां पर आप एक चीद देखो, कि आपका जो, sorry, यहां पर curly bracket नहीं रहेगा, याद रखना, not a curly bracket, यहां पर यहां पर यह यह भी blue color का दिक रहा है और यह भी blue color का दिख रहा है, what is the password, इदा हो यार, password blue color का कियों दिख रहा है, क्योंकि हो सकता है, password को हम as a keyword के तो यूज कर रहे है, SQL Server में, right, तो हो सकता है, इस वह ज़्यासी हमें ऐसा दिक रहा है, पर जैसे हम भी bracket लगा देंगे, तो यह password आपको different कारेंगे त्रीक के तक अब यहां पर चलिक किया खुलन है already हमारा टेबल के लिए अब कैसे पता करेंगे तो सिंपनी है इसको प्लस पे क्लिक करना इधर आव टेबल टेबल के कलिक करना यह जो टेबल आपका बन गया तो अभी से टेबल में कोई वैलू है नहीं तो वैलू हम इंसर्ट कर सकते हैं तो हम यहां पर सिंपली क्या एडिट पे चलेंगे एडिट टॉप तूहंड्रेड रो और उसके बाद आ जाएगा अब यहां पर सपोज की जो हमारा पहला एडिमिन होगा तो इसका नाम हम दे देते हैं यहां पर एक बंदा हमने क्या कर दिया एड कर दिया इसके अंदर और लॉक्ष्ट रॉक्रीन हो करना में ठीकर रॉक्ष्ट एक यहां पर दो तर्फाष्ट होगी और यहां पर यहां इस तरीके साथ आपको आउट्पुट दिख लिया इसका यूजर आईडई है जो की primary की है और यह आपका क्या है password और यह आपका username okay fine तो अभी तो यह चीज़ हो गया अब next हम क्या करेंगे ठीक है तो हमारा सबसे पहला काम क्या होगा कि सबसे पहला काम होगा validation का कि हमारा यह जो username या फिर हमारा जो यह password या combo box यह जो इतने भी field है अगर ilateral store यह empty हैं तो इस time पर हमें क्या करना है तो जब यह empty है या यह च्र att& क्या करेंगे सबसे पहले हमें क्या करना है validation का काम करना पड़ेगा Rai तो displayed specially download अपक्रेण क्या करेंगे double click अगए अब कराइब 40 s тел क्लिक करने के बाद हमारा समय सबसे पहल sub gibt हमला इस पहला हमें हम्हीज करेंगे इग आपने विज्वें करें न शचिअफ करेंगे करें कि जिस्की हेल ऱ्काइब इसके इंदर लिखेंगे, इसके अंदर लिखेंगे और अपकोivering तो ही लिखें है लोगे, तो द्लिखनी में लिखें, और आपको फैर्ट नहिने दीचेस्टाइब्स कल दिता है। जो ससे लिखने है रहा हैं वह जहाओ – रहा है क्या शोग करना है एक्स यानि जो भी एक्सेप्सन आएगा वो इस एक्स आपजक्ट में आजाएगा और इसमें जो भी मैसेज होगा उस मैसेज को प्रेंट कर देंगे और इसका जो आईक्टान होगा हो एरड का होगा और इसमें 6 बटन होगा अब सबसे पहला काम क्या है कि हम चेक करना है हमारा कंभ बास क्या है इंपति है की नहीं तो सबसे बन क्या है, सबसे फर्स्ट क्या लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे, if, लगाया, if, okay, क्या लिखेंगे, if cmvrole.selectiveIndex, क्या हो, greater than 0, right, अगर नहीं है, तो क्या लिखेंगे, il, यहां पर क्या लिखेंगे, यहां पर लिखेंगे, हम फिर से एक message box लेंगे, right, यह, इस तरीके से, तो आप यह भी देश सकते हो, कि please select any row, okay, तो suppose करो कि, यह by default अगर selected है, अगर इस में से हम क्या करते है, मालो हमने कुछ नहीं selected है, हम अगर इस पर क्लिक करेंगे, तो क्या कह रहा है, please select any row, okay, अभी यह ज मैसेज थोड़ा सा जीब सा नहीं लग रहा, मतलब खाली-खाली सा लग रहा है, इस पर सिर्फ एक button है, एक message है, एक okay button है, तो जड़ा सा हम क्या करेंगे, इस एरर मैसेज को हम थोड़ा सा सजाएंगे, इसको सजाने के लिए क्लिए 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 क्लिक कर दो, stop, यहां पर यहां पर लिखना है, एक message button ओके, कौन सा button चाहिए, ओके चाहिए, फिर कॉमा देखें, फिर क्या लिखेंगे, यहां पर हम, message box में हमें button तो हो गया, button पर हमें icon की जोरुत पड़ेगी, किस की पड़ेगी, icon की, to message box icon, कौन सा icon चाहिए, तो हमें चाहिए, error वाला icon, यह icon हमन यहां पर देख वारो, यह आपका error message हो गया, और side में आपका error का logo हो गया, उपर लिखा हुआ है error, और यहां पर एक button, तो अभी क्या है, इफ हमारा true हो गया, तो हम क्या करेंगे, next हम फिर से इसके अंदर एक if बनाएंगे, फिर से इसका else बनेगा, ठीके, अब यहां पर हम अगर एक text क्या हो भाई आपका, अगर ऐसा हुआ, and यह और कर लो, simply और कर लो, दोनों में से कोई, क्योंकि दो text box है, दोनों में से कोई भी अगर हुआ, and txt password dot text equal to equal to क्या हो जाएगा आपका, ठीके, string dot empty हुआ, अगर यह हुआ, तो फिर से क्या करेंगे, यह error message copy कर लेते है यह, अब यहाँ पर क्या लिखें, please enter, please enter, okay, username और password, okay, यह आपने दे दिया, right, इस तरीके से, और अगर ऐसा नहीं हुआ, तो हम क्या करेंगे, यह हम कर लेते हैं, else part, ठीक है, यह अपने अपने logic के उपर depend करता है, कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पर does not लगा देते हैं, कि अगर यह does not equal to string.impity, तो if के अंदर वो क्या कर देंगे, वो अपना login का code लिखेंगे, या फिर वो इल्स के अंदर अपना login का code लिखेंगे, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम simply if के अंदर login का code लिखते हैं, ज्यादा सही रहेगा, तो मैंने क्या बोला, और यह जो हमारा message of works होगा, इसको हम क्या डाल देंगे, इल्स के अंदर डाल देंगे, तो इसको हम यहां से निकाल लेते हैं, इसको हम कर देते हैं, यह अब सही दग रहा है, तो मैंने बोला, कि अगर आपका password जो हो, यह क्या हो, empathy ना हो, यहाँ पर हमने लिखा, please select any role, तो यहाँ पर हमने कर द आपको क्या करना है, वो करना है, okay, password भी आपको चेक करना है, right, सही है, अच्छा, अभी थोड़ा सा हम और इसको advance मनाएंगे, तो अब मेरा question ही आ गया, कि मेरे से एक बार पैसे practical में, practical जब होता है, college में, तो फिर आपको वो आप तिखाते हो, अपना project examiner को, examiner आपसे question करत है, कि ठीके, मालो आपने login पे click किया, आपको error message आ गया, right, ठीके, error message आ गया, और जैसे में ok पे click करूँ, ok पे click करूँ, तो वो cursor जो है, अगर ये empty है, तो यहाँ पर link करना चाहिए, ऐसा कुछ बनाओ, ऐसा क्यों नहीं बनाया, ठीके, अगर हम बनाएंगे, तो इसमें क्य क्या code लगेगा, तो मैंने क्या यारे भाई, यह कैसा question आ गया, ठीके, तो यह भी चीज हम कर सकते हैं, इस चीज को हम कैसे करेंगे, simple, अभी हम क्या कर रहे थे, यह if copy कर लो, इफ को मैंने कर लिया, copy, ठीके, इफ को मैंने copy कर लिया, यहाँ पर आके मैंने इसको paste कर दिया, अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम बनाएंगे password के लिए, sorry username के लिए, ठीके, तो मैंने बोला कि अगर आपका username क्या है, अगर आपका username equal to equal to यह हो गया, ठीके, क्या बोलते हैं, इसको string, तो क्या करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर simply आपको क्या करना है, आपको इसको रिटर्न कर देना है, मेरे भाई, आके execution stop, फिर यह वाला क्या होगा आपका, इधर देखो, अगर यह हो गया, तो फिर से क्या करना है, आपको यह वाला कॉपी कर लो, यह पर आके, और यह पेस्ट कर दो, यह चीज आ गई, अब इस इस का क्या काम है, इस को थोड़े कर लिए हम यहां से कट कर लेते हैं, इस को मैंने कट कर लिया, अभी हमारे पास यह दो चीज है, अभी हम स्टार्ट करते हैं, तो इसको मैंने यहां पर क्या करते है, हमने admin select कर लिया, फिर यहां पर, यहां पर क्लिक किया, तो अब देखो, सिर्फ cursor का focus यहां पर आ गया, य आपका आएगा error message ठीक है please enter username ओके यह आ गया फिर उसके बाद यहां पर आ जाते हैं और यहां पर हम यह paste कर देंगे please enter password ठीक है please enter valid username please enter valid password राइट अभी देखों अब आपको क्या होगा यहां पर आपको देख जाएगा username तो यहां पर आपको क्या करेंगे हम admin select कर लेते हैं अब अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक आगया error message की please enter valid username तो जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो cursor आके यहां पर रुख गया ना username के पास तो इसका मतलब क्या यहां पर इ user name है वह enter कर देना है अच्छा यहां पर देखो login में यहां पर देखो यह problem है यह problem है यहां पर क्या करेंगे equal to लगाएंगे अब जाके यह साही हुआ ठीक है username साही है और यहां पर हम इन दिया यह अभी इस पर क्लिक किया तो गया रहा इंटर valid password और यहां पर आपका क्या है यह error message आ ठीक है अभी यह तो गया करेंगे login पर क्लिक करेंगे ठीक है बागी सही है और इसको हम यहां पर paste कर देंगे ठीक है यहां से क्या करते हैं यह को हम कर देंगे uncomment इसको close करो मेरे बाई ओके तो कितने सारे if condition मैंने बना दिये मैंने बोला कि यह भी हो तो यह भी हो य तो बहुत सारे if condition हो गए ना अच्छा ठीक है तो यह if condition होगा यह तब execute करेगा जब आई आपका यह impity होगा नहीं होगा तो नहीं करेगा next यह वाई पर आपका password impity होगा अगर impity नहीं होगा तो नहीं चलेगा ठीक है अब हमने last make बनाया है last में जो बनाया है ना इसमें हम यह copy करेंगे username तो last में हमने यह वाई बनाया ठीक है यहाँ पर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे मैंने कहा कि अगर आपका username क्या हो username इसमें लिखेंगे does not impity बट username से पहले एक और चीज है क्या combo box ठीक है इसको copy करो इसको कर लो copy और यहाँ पर आजाओ ठीक है यहाँ पर अभी देखो मैंने क्या लिखा है मैंने लिखा है कि condition number one अगर आपका जो combo box है उसमें से selected जो index हो वो क्या होना चाहिए वो होना चाहिए मतलब 0 से बढ़ा 0 पर क्या है select role 1 पर क्या है admin 2 पर क्या है role तो मैंने बोला वो या seller select करो तब तो ठीक है दूसरा condition, text box जो username और यह भी इंपटी ना हो ठीक है और तीसरा condition text box password हो, यह भी क्या नहोंपटी नहों राइट अभी देखो यह condition सही होगा, जब यह condition सही हो गया तो यहाँ पर क्या होगा हमारा login का code तो यहाँ से हम करेंगे login यहाँ पर हमारा login का जाएगा ना अगर यह सब कुछ फेल हो जाएगा तो हम क्या करेंगे यहां पर आजाओ मैसेज के बाद हम क्या करेंगे भाई हमारा सब ते पहले क्या है combo box na combo box.selected index selected index करदेंगे 0 ठीके फिर हमारा जो क्या है txt username स्ट्रेट इसको करते ने इसको क्र ONE है क्लियर कर देंगे और अगर कुरिश रहScott आखे गातो इनसे इसंड लाकितोर अधर को क्लियर एक हम्छान कंगोर सिर्ट कर देंगे ऑप फोकस करते है लॉग इन पे आप लाग फोकस करना है, करना है ? login कासे करना है ? login के लिए आपके पास क्या होगा न चाहिए database का connection आपको बनना पड़ेगा । login के लिए आपको data be workplace का connection बनना पड़ेगा, this we save to save कर लेते है । अब अगर हमें database का connection बनना आना है तो सबसे पहले क्या करेंगे ? हमें e-class add करना पड़ेगा तो connect यह इस तरीके से हमने एक नाम दे दिया, db connect और इसको हम क्या करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे, यह हमारा class आ गया, दो name इसपे सेट करेंगे, using system.data, एक यह हो गया, दूसरा using system.data. हमारा जो database है, वो है SQL, तो SQL client, ओके, यह हमें यहां पर add करना है, फिर इसके बाद हमारा name इसपे सा गया, class का नाम आ गया, और class के नाम के अंदर हमें क्या करना है, हमें बनाना है, internal, internal को यहां से यह हटा दो, ठीके, यह देखो, यह हमने बनाएक class, class का नाम यह हो गया, और इसके अंदर हम क्या बनाने वाले हैं हम बनाने वाले हैं private ठीक है एक हम database connection बनाएंगे ठीक तो हम क्या लिखेंगे sql connection okay sql connection that is con equal to new sql connection ठीक है अब हम क्या करेंगे इस sql connection के अंदर हमारा जो भी connection का code होगा न वो code हम यहां पर paste करेंगे code को paste करने के लिए क्या करेंगे add the rate double quotation हम यह use करेंगे ठीक है अभी क्या करेंगे हम simple देखो अब हमारे पास क्या है database का connection तो ठीक है अब इसके लिए हमें code कहां से लाना पड़ेगा देखो एक काम क्या करते न connections का जब भी आपको code चाहिए तो आप यह वाला आप यह ट्रिक आ यहां पर ड्रागग कर लो ठीक है करो अब यहां पर करो यूज डेटा बाउन इसको करना है यहां पर आना data source पर और यहां पर क्या करेंगे add theİki Almostルク करना यहां फिर से देटा सेट नेक्स्ट फेक这फली तो यहां पर कॉखी तो यहां कोई वी connection नहीं तो simply new connection पे क्लिक करना आप जब भी new connection पे क्लिक करोगे एक window open हो के आएगी यहां से उपर जो देख रहो क्या है SQL Server database ठीके Microsoft SQL Server database तो यह database आपको select होना चाहिए क्योंकि हमारा जो database है अब यहां पर सर्वर का नाम यहां पर क्या होगा सिंप्ली अपना SQL server database ओपन करो ठीके connect पर जाओगे यहां पर database engine पर क्लिक करोगे तो server name यह जो देख रहा हो ला हाइलाइट इस ही वो कॉपी कर लो यह हमने कर लिया copy ठीके यह हमारा server name है इसको minimize करो और यहां पर आके यह server name क क्या कर दो paste कर दो इसके बाद हमारा जो authentication है वह बिनलो authentication है तो by default इसको रहने तो अब यहां पर कहा रहा है कि select करो अपना database का नाम तो simply आपका जो भी database है तो यहां पर बहुत सारा database मेरे database क्या है go mart यह हमारा database है तो मैंने यह select कर लिया ठीके अब यहां पर कहा रहा है test करो connection तो connection सभी है connection सभी है ठीक है अब एक हमाना advance पर चलौड़ जाओगे न तो नीच आप देख रहा हो ना यह मैंने किया copy okay अभी क्या करेंगे अब इसको cancel कर दो मेरे भाई इसको क्या कर दो cancel कर दो cancel पर क्लिक करो cancel यहां पर क्लिक करो cancel और यहां पर इसको क्या करो code copy किया था उसको paste कर दो यह देखो यह मैंने पेस्ट कर गया अब जड़ा से इस code कर देखें तो data source का मतलब क्या हो गया आपके SQL server का जो भी नाम तब हो आ गया initial catalog में आपका database का नाम क्या है go mart db और integrity security का मतलब क्योंकि मेरे SQL server में कोई भी username password नहीं है यानि कि अगर हम window authentication यूज करते हैं तो उस time पे हमारा integrity security true होगा और अगर हम SQL server यूज करेंगे तो उस time पे हमें क्या नीचे जो देख रहे हो ना username password तो यहाँ पर हमें username password की requirement होगी ठीके जो की हमें अपने इस connection string में देना पड़ेगा तब जब हम SQL server यूज कर रहे होंगे तब authentication mode ओके तो फिलाल हमारा authentication में विंडो authentication है तो integrity security is got to true तो अभी के लिए हमारा यह क्या होगया connection string का code ओके और इसको हम क्या करती है यहाँ पर इसको इंर कर देते हैं number 1 अभी हम क्या क्या करेंगे अभी हमें बनाना पड़ेगा एक public नाम का एक message बनाना पड़ेगा इह हमें मेध्यतड बनाएंगे public method दिकनो इसका नाम क्या होगा SQL connection ठाइक है और इसका नाम क्या होजाएगा GET connection यह हमारा बन गया एक method इस method का नाम क्या गया काम क्या होगा यह सिफ return करेगा तो tap tap करोगे दो बार return con तो यह जो आपका con object है वो इसको क्या कर देगा return कर देगा ठीक है ये बन गया अब इसी तरीके से हम क्या बनाएंगे एक और हम बनाएंगे अपना public method तो public wide that is open con ये एक method हो गया इसका काम क्या होगा आपका connection open है या नहीं है वो ये चेक करेगा ठीक है तो ये कब चेक करेगा ये चेक करेगा आपका एक if condition आएगा that is if if के अंदर आपको देना है क्या चेक करेंगे आपको सबसे पहले चेक करना है कि जो भी आपका कॉन है कॉन.state कॉन.state equal to equal to क्या होगा हम क्या चेक करेंगे कि अगर हमारा connection जो होगा वो क्या होगा अगर open होगा तो क्या लिखेंगे चेक कांड.state equal to equal to यहाँ पर लिखना है आपको connection state.close तो अगर यह क्या हो गया close हो गया ना मिर भाई तो क्या करेंगे आपका जो connection होगा इसको क्या करना है उसको open करना है यह इस तरीके से तो यह यह जो method बना यह क्या करेगा यह आपके connection को open करने का काम करेगा अब इसी तरीके से एक और method हम इसी को copy कर लो copy करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर दो यह कर दिया पेस्ट और इसका नाम क्या देंगे हम इसका नाम देंगे close con ठीक है अब close con में क्या करेंगे फिर से वही condition अगर हमारा connection state क्या होगा connection.open होगा ठीक है connection state.open तो हम क्या करेंगे यहां पराने के बाद con.close कर देंगे राइट तो यह हमारा दो method बन गया जिसकी help से हम क्या करेंगे अपना जो database है connection का code हमें stabilize कर सकेंगे यहां से हमारा connection हमारा हो जाएगा इसको हम कर लेते हैं save तो एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूँ जो जब भी आपको बनाना है connection database का connection का code तो simply हमने class बना लिया अब क्या होगा बार बार हमें यह connection string का code यह बार बार लिखने की जूरुत नहीं पड़ेगी हमारे पास simply दो method है open और close हम इन दो method का use करके हम इस चीज को क्या कर सकते हैं इस चीज को हम use कर सकते हैं ठीक है तो हमारा यह database के connection का code यहां पर ready हो चुका है यहां पर हमें लिखना है अपना क्या बोलते हैं उसको connection का code बट सबसे पहले उससे पहले हमें करना पड़ेगा उससे पहले देखव हमें करना है की simply हम यहां पर आजाते है that is partial class के अंदर आजाते हैं अब ही यहां पर हमें एक काम करना है इस पर क्लिक करो, यहाँ पर हमारे पास जो db connect नाम से class है न, db connect यह, इसका एक object create करेंगे, that is, dbcon equal to, हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर, new, tap से आएगा, क्या, आजाएगा, ठीक है, तो यह, इस तरीके से, अभी हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर हमने create किया, यह, जो हमारा, यह, जो, अपने class बनाया है, इसका एक object create किया है, तो, इसकी help से क्या कर सकेंगे, हम, हम अपने, जो भी method है न, इसके अंदर connection के, वो हम call कर पाएंगे, ठीक है, तो यह, हमने यहाँ पर बना दिया, ठीक है, किसलिए बनाया है, हमने यह database के लिए है, अभी वापस आते हैं, यहां से हमें login का code लिखना है, अब login का code आपको यहां पर लिखना है, सबसे पहले एक if condition बनाओ, ठीक है, if condition के अंदर आपको क्या लिखना पड़ेगा, आपको यह चेक करना है कि, यहां से देख रहा हो, यहां पर आपको cmb है, अगर cm rule.text equal to, equal to, क्या होगा, seller होगा, ठीक है, अरे यार, sorry, यहां पर भी if ही लिखो न, या इलसिफ, यह कर देते हैं, ठीक है, यह वाला, इसको यहां से कट करूँ, और इसके अंदर आप यह पेस्ट कर दो, यह, ठीक है, अब सही है, तो अगर admin होगा, तो admin के लिए हम different login करेंगे, और अगर यह क्या हो गया, seller हो गया, तो उसके लिए हम different login करेंगे, ठीक है, और यह हमारा query बनेगा, वो क्या बनेगा, वो थोड़ा सा different होगा, ठीक है, तो अब भी हम क्या करेंगे मानलो अगर हम इसके लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे SQL Command SQL Command CMD equal to new SQL Command SQL Command को क्या क्या चाहिए होता है आपका इसमें दो चीज होता है पहले होता है Query और Query के बाद आपको चाहिए होता है Connection अब Connection आपका कैसे लोगे Query और आपका Connection मतलब क्या हो गया Connection मतलब आपके Connection String तो हम क्या लिखेंगे DBCon आपका Database . इसके अंदर एक कौन सा मेतड है GetCon नाम का एक मेतड है हम यह कॉल कर लेंगे DBCon का मतलब हो गया यहां पर आजाओ आपने यह बनाया DBCon इसके अंदर मैंने क्या कॉल किया है मैंने कॉल किया है अब देख पार हो GetConnection GetConnection यह रिटन करेगा यह पूरा का पूरा Connection String यह रिटन कर देगा यहां पर अब यह हमारे पास यह आ गया तो भाई यह चीज हो गया अब इसमें क्या करना है सबसे पहले अपने को क्या करना है अपने को करना है जो भी DBCon का connection होगा .openConnection पहले connection क्या करना पड़ेगा अब जब connection open हो जाएगा तो आपका क्या है cmd.execute nonquery अब इसके लिए क्या करना है तो इसके लिए अगर आप यह नहीं कर रहे हो तो आपके सामने एक बड़ाई simple सा रासता है तो यहां पर देखो हमें क्या बनाना पड़ेगा query बनाना पड़ेगा अब हम query कैसे बनाएंगे यह हमारा हो गया table यह हमारा table हो गया अब इसके लिए अगर हम query बनाएंगे तो इसमें हम क्या बनाएंगे मालो इसको हम copy कर लेते हैं यहां पर हमने कर दिया select क्या select करना है तो आपको हमेंसा star नहीं यूज़ करना है आपको जब भी यूज़ करना है तो मैंने का मुझे क्या चाहिए select करो admin करो और अब यहां पर कितने चाहिए मैंने का बोला top one एक ही चाहिए भाई अगर आप एक query select करोगे तो क्या आएगा यह देखो एक record आ रहा है तो मैंने का सिर्फ एक ही row चाहिए मुझे अब from admin where condition लगा दो where क्या जहां पर आपका जो भी admin id जो हो वो कुछ होना चाहिए and वहां पर जो आपका password हो password वो कुछ होना चाहिए तो यह इस तरीके से तो अगर मैं यहां पर admin में क्या कर दूँ that is यह coder कर दूँ और अगर मैं password कर दूँ one two three four अगर यह query में चलाओंगा तो देखो zero कुछ भी नहीं आया क्यों क्यों कि password incorrect है पर अगर मैं आप फाइप कर देता हूं तो यह क्या होगा यह कह रहा है correct password ठीक है तो अभी क्या करेंगे इस query में थोड़ा सा बदलाओ करेंगे यहां पर हम क्या करेंगे सकते हो अभी मैंने क्या किया यहां पर मैंने का जो इसमें जो password हो वही password इस column में होना चाहिए था और password में जो password हो वही password में होगा तो यह query हमने कर लिया यह copy अब इस query को हम use करेंगे तो simply query में आता है यहां पर query में और यह मैंने यह query दे दिया ठीक है यह हमारा query हो गया, अब query के बाद क्या करेंगे, simply यहां पर क्लिक करना है, आपको क्या लिखना है, आपको cmd.parameter, यह आपको लेना है, इसके बाद क्या लिखेंगे, cmd.parameter.addWithValue, लगाओ, इसमें क्या लिखना है, double quotation, इसके अंदर add the rate, not add the rate, आपको यह copy कर लेना है, ठी ठीक है, उसके बाद एक comma देंगे, comma और यहां पर जो value होगी ना, फिर वो value, यहां पर देखो, ठीक है, अब जो admin आएगा, admin का जो आएगा, मतलब जो भी admin id कहां से आएगी, admin id आएगी, इस वाले control फे, ठीक है, so यह control.text.trim, तो भाई, अगर इसमें कुछ space वगारा है, त तो इस space को क्या कर देना है, trim कर देना है, आपको, ठीक है, तो यह चीज आप copy कर लो, फिर से, यह किया, मैंने copy, इसको कर देंगे, paste, okay, trim होगर आपना भी लिज़ करोगे, कोई दिक्कत नहीं, यहां से trim हटा दो, चलो, मैं कर देता हूँ, trim को remove कर देता हूँ, अभी के लिए, ठीक है, यह, अभी दूसरा क्या है, यह हमारा password के लिए है, तो यह password, यहाँ पर password आगया, अभी यहाँ पर क्या यूज करेंगे ह यह हमारा add the rate password, okay, तो अगर यहाँ पर हम add the rate A कर देते हैं, तो यहाँ पर क्या लिखना है, add the rate A करना है, अगर हम यहाँ पर add the rate B कर देते हैं, तो बी लिखना है, तो यह जो add the rate है, यह confusion ना हो, तो मैं यहाँ पर, चलो, मैं बता देता हूँ, यहाँ पर मैंने कर दिया कि, like id कर देते हैं तो यहां पर भी क्या करना है मुझे यहां पर भी करना है id और यहां पर password कर देते हैं तो यहां भी क्या करना है password तो सबसे best क्या है सबसे best यह है कि जो आपके column का नाम है वही आप यहां पर रखो इससे क्या होगा ना कि confusion नहीं होगा आपको आपको पता चलता रहेगा कि यहां कौन सी value कहां से आ रही है ठीक है इसके बाद आपका connection ओपन हो जाएगा फिर हम क्या करेंगे हमारे पास है SQL data adapter बनाना पड़ेगा ठीक है यह बना लिया इसका एक object करेट के लिया SQL data adapter और इस SQL data adapter में जो हमारा cmd है cmd पास कर देंगे फिर हमें क्या बनाना है एक बनाना है data table dt equal to new data table ठीक है जब यह बन जाएगा तो क्या करेंगे हम करेंगे da.fill और इसमें हम क्या करेंगे अपना जो dt है dt object में जो भी record आएगा उसको हम यह पर पास कर देंगे अब हमारे पास एक if condition हमें लगाना पड़ेगा हमें यह चेक करने के लिए कि वाकई में जो dt का object होगा उसमें कोई record आया है या नहीं तो अगर username password exist होगा तो at least आपका एक row तो आएगा ठीक है so मैंने लिखा dt.rows.count अगर यह count greater than zero हुआ यह फिर हम one भी कर सकते हैं ठीक है अपने इसाब से तो अगर multiple हो गए same तो वह भी आ जाएंगे ठीक है अगर greater than zero हुआ तो हमारे पास क्या है एक message box हमें यहां पर दिखाना पड़ेगा तो already हम message box यहां पर use कर रहे है तो यह message box हम use कर रहे हैं तो इसी message box को हम copy कर लेते हैं कि यह copy और यहां पर आके हमने इसको paste कर दिया ठीक है अब इसमें थोड़ा सा modification करना है कि हमारा यह login के ल वेल्कम टू जो भी है home page ओके अभी यह जो error है इसको क्या कर देंगे यह success कर देते हैं यह success fine अभी यहां पर icon किसका था error का था यह अटाना है मुझे dot के बाद यहां पर देखो success का है क्या कुछ information लिए information हम लगा देते हैं that is success का यह information हो गया और अगर आपका यह क्या login अगर आपका login फेल हो जाता है तो क्या करेंगे हम like invalid invalid login और यहां पर देते हैं please username and password ठीक है इसके लिए यह सही है और अगर आपका यह login हो जाता है यह message आ जाएगा तो अब क्या करना है आपको कहां पर move करना यह भी तो ध्यान रखना है आपको ठीक है कौन से page पर जाना है या फिर आपको कौन सा form open करना है अभी तो हमारे पास कोई form है नहीं तो हम क्या करेंगे सबसे पहले एक हम form बनाते हैं यहां पर right click करो add पर आजाओ add new item और हमें क्या चाहिए एक window form चाहिए तो simply जा गया एक window form और यहां पर इसका नाम हम दे देते हैं एक नाम दे दो जैसे की form main तो यह हमारा main form हो गया और इसको हम कर लेते हैं add पर click तो suppose यह हमारा हो गया एक main form इस तरीके से और यहां पर आते हैं इसका जो title होगा ना टाइटल हम देते हैं जैसी go application ठीक है यह हमारा title हो गया इसका और इसका आपको वह भी तो change करना है icon तो icon भी change कर दो इसका यहां पर icon 3 dot पर click करो और यह वाला आपने select कर लिया icon change हो गया ठीक है इस पर आपको क्या करना होता है अब ही के लिए हम एक panel ले लेते हैं यह अपका panel हो गया अब हमने panel इस तरीके से कर द इसको नन कर दो, जैसे नन करोगे यह कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है यह पैनल हो गया, टूल बाक्स में आजाओ, टूल बाक्स में आपको मिल लटता है, that is menu, menu strip करके, इसको आप यहां पर drag and drop कर दो, ठीक है यह आपका आगया menu, so menu में आप, मतब कुछ भी आप बना अगरी, फिर यहां पराजाएगा add product, और यहां पराजाएगा like add seller, फिर यहां पराजाएगा add admin, okay, so यह इस तरीके का बन गया आपका, और आप चाहो तो इसको आप जो हमने इसको ऐसे दिया आप इसको एक मिनट आप इसको रिमूब कर दो, इसको डिलीट करो, simply इसको डिलीट करो, क्योंकि हमें drop down नहीं चाहिए, हमें चाहिए एक-एक करके, यह डिलीट, तो हम इसको क्या कर देते हैं, इसको हम कर देते हैं like category, देखो, category यह हो गया, दू किसरा हो जाएगा, okay, add user, add user में क्या कर देंगे, add user में हम कर देंगे, जैसे की admin, और seller, okay, यह हो गया अपना, फिर उसके बाद क्या है अपना, like, इसको बाद क्या हो जाएगा, about, about के बाद, not, इसको रिपोर्ट कर देते हैं, देखें, यह, देखो, रिपोर्ट हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, about हो गया, okay, और about के बाद, कुछ भी कर देते हैं, exit, ठीक है, यह इस तरीके से देखो, बन गया, अब इसको save कर लेते हैं, और go mark, यह हो गया, और इसी को copy करके, यहाँ पर paste कर देते हैं, इस पर right click करो, इसकी property में चलो, और यहाँ पर इसका जो for color है, for color को change करो, यह हो जाएगा अपका, यह, अब इसका property भी change करो, welcome to home page, ओके, यह देखो, यह बन गया, अच्छा, एक और प्यास में होता है, एक और होता है, that is status, क्या बोलते हैं इसको, status strip, इसको यहाँ पर लिआओ, और नीचे अपना drag and drop कर दो, एक मिनट कहां कर दिया, किदर कर दिया मैंने, एक मिनट, यहाँ पर देखो, यह आगया, इस पर click करो, status label आगया, इस पर right click करो, इसकी property में जाओ, label में यहाँ पर क्या कर दो, यहाँ पर कर दो, क्या, यह आपका हो गया user name, यह आपका हो गया user name, और यहाँ पर इसको split करो, यहाँ पर, यह क्या है, image है क्या, right click करो, और इसमें set करो image, image कैसे set करो गया, import पर आजाओ, और यहाँ से हमें क्या लेना है, एक user का icon, इस तरीके से ले लेना है, ठीके, और, क्या हो गया, ok पर click करो, यह देखो icon आगया, ठीके, user का icon आगया यहाँ पर, अभी क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम चाहे तो एक, यह user name हो गया, और यहाँ पर click करो, यहाँ पर click करो, और एक label ले लो, ठीके, यह हो गया अपना label, इस वाले label में हम user का नाम दिखा देंगे, ठीके, तो अभी क्या करेंगे, अभी simply login पर आजाओ, तो हम कर रहे थे login, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करना है, तो यहाँ पर क्या करना है, तो यह जो code है, यह admin के लिए है, यह code, ओके, तो select, यह आपको यह करना है, और उसके बाद, same यही code हम copy करके, हम paste करेंगे, किस के लिए, seller के लिए, ओके, बट seller के लिए, हमारे पास login का table different होगा, तो अभी हम क्या करते हैं, अभी हमारा code ready है, हम एक बार इसको login करके check करते हैं, कि हमारा यह login हो रहा है, यह न पर enter करना है, 12345, अचा हमारा password visible है, तो password को क्या करना पड़ेगा, हाइड करना पड़ेगा, तो उसका code हम बात में करेंगे, और अभी क्या करते हैं, लॉग इन पर क्लिक करेंगे, तो कह रहा है, आपका login successfully, आपने ok पर क्लिक किया, और आप सीधा कहा पर आ गए, यह आपने home screen पर, ठीक है, यह आपका home screen, इसमें आपको यहाँ पर menu मिल जाते हैं, ok, तो admin के अंदर आपको, मैंने बनाया था drop down, तो add user के अंदर, आप admin को add कर सकते हो, seller को add कर सकते हो, report आप देख सकते हो, ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पर आगर नीचे कितर आप देखो, यह क्य home screen, यह तो हमें दिख गया, बट यहाँ पर हमें user का नाम भी चाहिए, ठीक है, मैं चाहता हूँ, user का नाम यहाँ पर दिख जाए हमें, तो वो कैसे होगा, user का नाम, कैसे दिखाएंगे, ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ाएगा, वो भी हम देख लेते हैं, द हम लेंगे, login type, ठीक है, यह दो variable हमने यहाँ पर ले लिया, ओके, अब क्या होगा, जब हम login करेंगे, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हम login करेंगे, अब क्या करते हैं, before this method, हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, जो हमारे पास क्या है, login name नाम का variable है, login name equal to, हमारे पास जो txt user नाम है ना, dot text, ठीक है, यह क्या होगा, इसकी value यहाँ पर set हो जाएगी, और उसके बाद हमारे पास क्या है, second है आपका login type, login type dot, इसका जो, sorry, login type variable है ना, equal to, अब यह cmv role, dot text, cmv role में जो भी text होगा ना, वो यहाँ पर आ जाएगा, ओके, अब जब यह चीजे हो जाएगे, यह चीजे जब हो जाएगी, तो हमें क्या करना है, हमें एक काम यह करना है, हमें एक method बना लेते हैं, अब इस method का क्या काम होगा, मैं आपको बता तो, हमें method कहां पर बनाएंगे, देखो, simply, यह तो आपका try catch है, इसके just बाहर आ जाओ, एक method बनाओ, private, wide, इसका नाम क्या हो होगा, CLR value, ठीक है, तो, यह हो गया आपका method, अब इस method क्या value क्या होगा, इसके अंदर क्या लिखना पड़ेगा, इसके अंदर हमें यह लिखना है, ठीक, और यहाँ पर हम यह paste कर देंगे, इसमें क्या हो जाएगा, ठीक है, यह clear हो जाएगा, आपका सारा का सारा control, तो इ हमें क्या करना है, तो हमें क्या करना है, पहले भाई, आपको इस variable में value set कर दी है, value जब सेट हो जाए, तो हमें क्या करना है, यह function क्यों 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 तो यह code हम यहाँ से अठा देंगी, क्यूंकि अलोडी हमने function बना रखा है, तो यह function जहाँ जहाँ clear करना होगा, हम यह function यहाँ पे- GenP得 और यहां फिर यहां पिर भी हम ये फ्वंक्शन now टांत कर देंगे टिके अング रहा यह इस तरीकिए से अपने फंशन यहां फैस्ट कर दिया ठीके वापस taking लग रहा है simply चलेंगे यहां पर आजाते हैं इस पे चलेंगे Зटो नो टनके तो पहुत पे पेज weiß form1 log in वाला कौन सा form था ये था आपका form 1 तो simple यहाँ पर दो मैंने बोला form1 dot इस पर क्या था एक login login name ओके login name एक्सस नहीं हो रहा क्यों नहीं हो रहा एक काम और करते हैं login name नहीं हो रहा तो वापस आते हैं यहाँ पर यहाँ पर क्या लेंगे एक और चीज़ करते हैं, हमने बोल दिया भाई public static string ऐसा कुछ होगा क्या, ठीक है, मैंने बोल दिया public static string, इसको मैंने public बना लिया, अब यह यहाँ पर access हो पाएगा तो मैंने बोला form 1 dot देखो आगया, login name अगर login name does not equal to null null नहीं है, तो क्या करेंगे हमारे पास क्या है तो क्या करना है इसको save करो अगर यह null ना हो इसका क्या नाम है right click करो इसकी property पे चलोगे तो भाई इसका नाम है आपका यह tool strip नगा यह copy कर लो tool strip और यहां पर क्या करते है यहां पे right click करो one minute और यहां पे इंसर्ट क्या करना है, इंसर्ट, स्प्लिट, अरे यार, कंट्रोल जेट करो, ठीक है, साहिए, कुछ नहीं करना है, अभी फिलाल यहाँ पर आजाओ, और यहाँ पर क्या लिखेंगे, अब इसकी जो वैलू आएगी, वो कहां से आएगी, वो आएगी, यहां से, ओके, यह, सेप कर दिया हमेने, परफेक्ट, ठीक है, अभी देखो, अभी हम लॉग इन करते हैं, और हम चेक करते हैं, कि यह नाम आ रहा है कि नहीं, यूजर का, ठीक है, यहां से हमने सलेट किया अ फिर पासवर्ड, और आपको करना है, लॉग इन, ओके, उसके बाद, आप देख पा रहा हो, यहां पर यूजर नेम, और यह आपको यूजर का नाम दिख रहा है, ठीक है, यूजर का नाम आपको यहां पर दिख रहा है, सही है, बहुत सही है, यानि कि यूजर का नाम हमें जो कर रहा है ऐसे जब उगर यूजर का नाम शो कर रहा है ना तो एक चीज हम और करते हैं जिसे कि यह पर आ जाते हैं यह वाला जो लेबल है इसको बोल्ड कर देते हैं मेरे बाई ठीक है यहां पर आजाओ और इसका फॉंट में चलो फॉंट में आने के बाद साइज को करेंगे मालों की border क्या देना है रिसाइजिबल देना है नहीं देना है ठीक है और मैक्सिमाइज का option इसमें देना है कि नहीं देना है तो maximize button true है तो इनीचली हम इसको false कर देंगे भाई maximize हमें नहीं देना है और अब जब आप इसको login करोगे तो यहां पर admin यहां पर आपको देना है coder ठीक है और आपका password होगा 12345 login successful और आप आ चुके हैं इस वाले dashboard आपके सामने open होके आ चुका है यहां पर देखो जो भी बंदार login है उसका अपना काम कर सकते हो तो अभी देखो यहां पर हमारा जो admin है एड़ मिन तो login कर चुका है अब सेम यही काम हम करेंगे अपने seller के लिए तो सेम यही कोड़ आप कॉपी कर लो यह सेम कोड़ हमने कर लिया copy कॉपी करने के बाद सेम यही कोड़ आपको आना है इस इस वाले जो हमारा seller है तो सबसे पहले हम seller के लिए एक table create करेंगे यहां पर तो देखो अभी हम क्या करेंगे अभी यहां पर एक हमें table बनाना है ठीक है तो यह जो टेबल आप देख रहे हैं आपके सामने जो है यह टेबल है seller के लिए तो यहां पर देखो seller id यह तो 123 by default आएगी ठीक है क्योंकि this is integer identity true कर दो इसकी like identity ठीक है true यानी 1,1 यानी कि यह value आटोमेटिकली आएगी जैसे यह आपका यह create होगा वैसे आजाएगी और यह primary की हो जाएगा और उपर से यहां पर देखो हम चाहते है यह user का नेम है ना इसी फिर फोन नंबर होगा एनवर के यह phone number 10 digit का और आपका password हो जाएगा 50 digit का ठीक है तो हम क्या लेगी जब भी login करेंगे तो हम करेंगे seller name से और seller password से करेंगे login ठीक है यह हमारा अभी के लिए यहां पर वो हो गया seller का table ठीक है तो अभी क्या करेंगे यह हमने select करेंगे seller मतलब यह जो बंदा होगा न जिसकी admin तो पूरा access करेंगा application का और एक बंदा मालो आपने कोई color कर रख दिया ठीक है वो बैट के दिन पर sell करेंगा इंट्री करेंगा तो उसके लिए तो यहां पर क्या करेंगे यह मैंने select कर लिया अभी क्या करेंगे इसको रिफरेश कर लो database में चलो आपका GoMart database टेबल के अंदर आजाओ तो यह आपको यह वाला option select करना है अभी क्या करना है इसमें हमें मालो seller ID यह तो by default आएगा यह इंटर नहीं करेंगा seller का name seller का name कोई भी एक नाम ले लो जैसे कि मैंने एक नाम दिया मलो यह ठीक है एज मैंने दे दिया भाई साब इसका password ABCD क्या हो गया अभी अगर मैं select का query रण करता हूं तो simply type करो select star का मतलब सब कुछ from आपको stable का नाम देना है जिस टेबल से आप value चाहते हो तो क्या नाम है tvl seller अभी आप देखोगे कि जितनी भी इसमें record होंगे वह सब आपके सामने आ जाएगा ठीक है तो हमारा जो table है अब देखो सेम यही query जो आपने ऊपर बनाई है यही query आप copy कर लो और इस query को आपको यहां पर पेफिल से बनाना पड़ेगा यह देखो मैं बना रहा हूं तो अ यह कि हमारा admin id के दोर पे काम करेगा seller का password चाहिए जो कि हमारा password काम करेगा और कुछ चाहिए बस यह दो चीजे हम अभी के लिए चाहिए ठीक है तो बाकी हम क्या करेंगे यहां से यह हम यहां पर delete कर देते है ठीक है अब where seller जो name है seller name यहां पर आ जाएगा ठीक है यह क्या ह आपका password तो इसको आपका यहां पर पर आपको देखेंगा आपको देखेंगा यह हम कर लेते है कापी इस ही क्वेरी को हम कहां भी यूज़ करेंगे अपने इस कोड में है तो यह seller के लिए हो रहा है बहुत सही है seller के लिए तो ऊपर में आपका क्या है यह query है तो simply क्या करें और आपको देना है आपको यहां परागे तो यह फॉर्म पे जा रहा है और तो फॉर्म पे जा रहो सही है सही बात है तो मैं क्या चाहरा हूं ना मैं चाहरा हूं कि जैसे कि अगर हम यहां पर जा रहे हैं login के बाद अगर बंदा इस पेश फॉर्म पर आ रहा है और वह एडमिन नहीं है एडमिन नहीं है तो क्या करेंगे केटेगरी और प्रोडक्ट यह हम हाइड कर देंगे यहां पर क्या करते हैं यहां पर क्या करते हैं अगर बंदा क्या है अगर बंदा सेलर है तो वह उस तो पहली बात यह एडमिन वाला हाइड हो जाए और केटेगरी हाइड हो जाए तो इसका देख लेते हैं क्या है यह अगर प्रोपर्टी में आ जाओ तो पेज के लोड इवेंट पर मैंने क्या बोला कि भाई अगर यह इंपटी ना हो तो यह रख दो इसके बाद एक और यहां पर बनाएंगे मैंने बोला इफ यहां पर क्या लिखेंगे आप आपको देना है फॉर्म का नाम फॉर्म वन डॉट लॉगिन टाइप ठीक है लॉगिन टाइप दगर दगर दजनाट इकोल टू नल ओके अएंड यहां पर क्या लिखोगे आप फिर से यहां पर क्या करेंगे यहां पर क्या करेंगे कि हमारे पास यह वाला आप्शन है dot enable enable equal to false, ठीक है फिर इसके बत क्या है, एक और option है, that is category, go to design, यहाँ पर आज़ो right click कर, अच्छ, product है, आज हम category के पीशे पड़ हुए, ठीक है that is, okay product tool strip ठीक है, यह देखो, enable equal to false, ठीक है फिर क्या है, add user, यह false हो गया, ठीक है और क्या करना है, यह दो चीजें क्या करना है, इसको, enable को false कर देना है कब करना है, अगर seller हुआ type तो, ठीक है और seller कब होगा, यहाँ पर यह बंदा login करेगा, तो यहाँ पर इसको मिल दाएगा उसका value, ठीक है seller में कौन-कौन से menu या option दिख रहे हैं या नहीं, तो अभी हमने लिया seller, और seller का जो नाम है वो नाम हम यहाँ पर देते हैं और इसका जो password है, वो हम देते हैं, 12345 यही था सायद और login पर क्लिक करते हैं, तो login successfully और इस बार हमें क्या दिख गया, यह option दिख गया है, ठीक है अब यहाँ पर देखो, यह देखो इस पर कुछ भी नहीं हो रहा, यह इसकी visibility off है, ठीक है एक बार हम क्या करेंगे, कि पहले admin को login करते हैं, और admin की case में कैस दरीक से दिखता है, यह चेक करते हैं और उसकी बार हम देखेंगे, कि जब हमारा seller login करता है, तो कैसे दिखता है, तो सबते पहले admin के लिए आ जाते हैं, तो यह आपका हो गया coder, और 12345, ठीक है, यह देखो, ठीक है, आपका यह दिख गया, इसमें सारे options आपके enable हैं, सब कुछ सही है, यहाँ पे coder देख रहा है, इसको close कर दो, अभी क्या करते हैं, अभी हम simply select करो, वापस चलेंगे हम login करेंगे उससे, क्या बोलते हैं, अपने seller account से, seller account में आ जाओ, और यहाँ पे इसका password 12345, इसको किया, मैंने login, ओके पे क्लिक किया, अभी देखो, seller आ गया, तो, जीतने भी enable है, आप इसको चाहिए visibility off कर सकते हो, visibility भी off कर दोगो, तब भी सही है, या enable false कर दोगे, फिर भी सही है, ठीक है, तो, इस category के लिए सबसे पहले हम एक table बनाएंगे के लिए, वापस आ जाओ, यहाँ पे, एक table में बनाना, जहाँ पे हम category add कर सके, तो, देखो, हमारा यह seller वाला table बन चुका है, अब हम बनाने जा रहे है, category, तो, जो, कोई भी जो product होगा, उस product का एक category होगा, ठीक है, तो, सबसे पहले हम category बनाएंगे, तो, category बनाएंगे, category name और category description, तो, यह तीन तरक के हमारे, यह column होगे, इसमें, तो, यह table हम बनाने जा रहे है, तो, सबसे पहले क्या करेंगे, अपने SQL server में आ जाते है, और यहाँ पर हमने, यह query लिखा, query हमारा क्या है, query हमारा है, की category ID, और category ID, जो, जो, identity, का मतलब हो गया, कि जैसे यह row create होना, automatically यह column में value आड़ कर देगा, तो, यह value हमें आड़ नहीं करना पड़ेगा, ठीके, और बाकी आपका category name, और आपका category description, यह चीजे हो गई, तो, यह हमारा table है, यह query हमने किया, execute, और हमारा यह, देखो, यहाँ पर यह हो चुका है, table हमारा create हो चुका है, अब यह देखने के query आपको क्या करना पड़ा, select star from table का नाम, क्या है, tbl category, यह हमारा table है, तो, जब भी आपके query आप रन करोगे, तो, आप यहाँ पर देखोगे, कि नीचे आपको table देख जाएगा, बर टीनिसली table empty है, तो, हम इसमें अभी कुछ देख नहीं सकते, ठीके, तो, देखो, यह तो form add करते हो, तो, यह नीचे यहाँ पर list हो जाता है, देखो, यहाँ पर टीक है, तो, अभी हाली में, मैंने form यूज किया था, तो, आप यहाँ से यूज कर सकते हो, या फिर आप new item में जाके, और यहाँ से याप window form, select कर सकते हो, window form, तो, अभी यह जो हमारा form है, इसका नाम क is category, यह हो गया, अपना category, category आपको, जितना है, रखना है category, आप उसे साब से category को modify कर लिए, और को category अगर हम बना रहे हैं, तो, हम simply login page पर आ जाते हैं, तो, हमें यह वाला हमें चाहिए ही चाहिए, तो, यह हम लेके हाँ पर paste कर देते हैं, तो, अभी हम क्या बनाएंगे, हमे बनाना है category के लिए table, तो, हमें क्या चाहिए group, तो, एक group box ले लो, यह इस तरीके से draw कर दो, इसको, अब group box पे क्या करो, right click करो, और, पहले तो, इसका एक for color होगा, शे जाने दो, bold, तो, फ़ले flat क्या है भईया, फ़ले form को select करो, form का कुछ property देखो, फ़ले form को select करो, form की property form को क्या होगा, form हमारा initially क्या center screen आएगा, सही है, उसके बाद इसका maximize, maximize false करना है, फिर इसमें icon भी लगाना है, उसके बाद क्या यहां पे, flat form resizable होगा की नहीं, by form fix single होगा, ठीके, और यह हो गया, अभी हम group box select करते हैं, तो, group box का एक हम क्या लेंगे, for color तो ठीक है, इसका ए background color, यह, इसमें है न, इसमें है, just a minute, यहां पर आजाओ, इसमें कौन सा color select किया, अपने, sandy brown, okay, sandy brown, तो, यहां पर आजाओ, यह, और यहां पर, यह, देखो, मिल गया, sandy brown, ठीके, fine, अभी यहां पर क्या करना है, अपने को, अपने को चाहिए, text box और label, तो, देखो, हमें क्य चाहिए, यह label, चाहिए, okay, तो, यहां से, यह label, हमने copy करके, हापे paste कर दिया, भाई, यह, एक label, चाहिए, अपने को, और इस label में, क्या हमें, enter करना पड़ेगा, हमने, enter करना है, category का नाम, तो, label, just for information, तो, यहां पर आप दे सकते हो, like, category name, ओके, इस label को, आप कॉपी कर लो और यहां पर पेस्ट कर दो और आपके केटेगरी का डिस्क्रिप्शन ठीक है यह दो चीज यहां पर और एक काम और करेंगे जो हमारा गुरूप बॉक्स है ना गुरूप बॉक्स का भी तो नाम हमें चेंज करना पड़ेगा इसको क्या लिखेंगे अब हम क्या करते हैं गुरूप बॉक्स पे यह जो देख रहा हो eh इसको हम कर देते हैं फॉन्ड इसका बॉल्ड यह क्या हो गया ज्यादा हो गया फॉंड साइस हम कर देंगे 9 ही ठीक लग रहा है टूल बॉक्स से हमयँ चाहिए लिए रिजट बाक्स यहां पर एक हमें से हमें ड degli एंतर कर सकें今天 एक लिए हमने text box Yahaao Pe okay tex box ले लिया और is हमें क्या चाहिए एक हमें चाहिए that is rich text box नहीं है ओके नहीं है the text box ही ले लriedते हैं एक authorization box यहाँ yeah他們 ले लिया हमेने tomorrow टेस्पपक्स for description तो इन का नाम और इन का लेबल ये हमें चेंज करना है तो पहली चीज क्या है कि इसका नाम जो होगा btn add category ठीक है यह हो जाएगा दूसरा आज़ा btn clear यह सही है एक और बटन हम यहाँ पर लेंगे copy करके यहाँ पेस्ट कर देंगे ठीक है तो यह हमने ले लिया यह बटन अब यह जो बटन होगा इस बटन का नाम क्या होगा यहाँ पर आज़ाओ इसका नाम होगा btn update ठीक है update और इसमें यहाँ पर क्या लेंगे यहाँ पर हम लेंगे not a siya green हमें चाहिए यहाँ पर अज़त है इस इंडिगो कलर वेर इस दे इंडिगो कलर ओके यह देको इसका टैक्स्ट हम भी यह में चेंज करना है तो इसका टैक्सट हम करेंगे यहाँ पर अपडेट और इसका टैक्स्ट हम करेंगे अएड ओके और क्लियर को आप क्या कर सकते हो डिलीट बोल सकते हूं हां हम डिलीट बोल सकते हैं ठीक है इसको हम क्या कर सकते हैं इसको हम क्या कर सकते हैं डिलीट इसको हम डिलीट कर सकते हैं तो यहां पर इसका नाम भी हम चेंज करेंगे उपर आप आजाओ इसका नाम हम क्या देंगे यह डिलीट इस तरीके से हमने सेफ कर लिया तो अब यहां से हम अपनी काटेगरी आइड कर प और category के बाद हमें क्या करना है एक और काम करना है इसको उसक चाहिए तो ऐसा ही कर सकते हैं अभी सही है अब हमें चाहिए एक grid view में चाहिए तो साइड में हमें क्या मिल जाए data grid view हमें यह देखनों को मिल जाए तो simply grid view को लाओ यहाँ पर drag and drop कर दो यह आपका grid view यह इसको इस तरीके से यहाँ पर मिला दो और इस तरीके से इस तरफ ठीक है? थोड़ा सा हम इस group box को इस तरफ एक स्टॉड है कि ठीक है और यह आपका कुछ इस तरफ और इसी को हम थोड़ा सा इक यह आपका हो गया ग्रिद फॉइड फाइन ठीक है यह आपका हो जाएगा ग्रिद बिव यह इस तरह किसाफिस को देख सकते है तो यहांं पर हमारे परस ऊहरा काम हमें हूं कि हमारे जुधे परम से प्र पर्पैप्टी पर फॉर्म में अध़ आइक अधर पर्फॉ एवेक परियों दीनिंद्स बंगर्फ कर Link कर ते चीछ कहित एक जीधिर एक इक डासल अधर द्युक्त बशेख सकुछ टिक एक स्टीम फार्म का लुटिवेंट के से चलेगा राइड क्लिक करो इसपर चरो प्रॉपर्ड atty पहुंदम पहुंदर प्रेट्टि आ जुड़ को से टिसे डेढ्डियाब अपको एक इस biblical होगा फाल्स होगा ठीक है फिर हमारा जो बिटिएन А्पिपिन फरन्स फिरह के फिरह भी कि इस गारत हो यह हो जाएगा false, ठीक है, यह दो चीज हो गए, ओके यह हो गया, अब हमें क्या करना है, next हमारा काम है, कि अगर हम क्या कर रहे है, add कर रहे है, हमारा add बटन आ गया, add बटन पर हमें validation लगाना, validation के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास देखो, validation के लिए हमने ऊपर already code mention कर रखा ह यह वाला code, ठीक है, यह दोनों copy कर लो, okay, फिर यहां पर paste कर दो, right, तो इस बर क्या करेंगे, इस बर हम एक और काम करते हैं, सबसे पहले कि यह जो text box है, इसका नाम हमें change करना है, तो सीधा इस वाले event पर आजाओ, और यहां से, इसका नाम क्या, txt category name, ठीक है, दूसरा क्य यह क्या है, rich text box, तो txt, na na, rich text box, क्या है, category description, सही हो गया, add button पर क्लिक करो, यहां पर आजा, what is this, txt category name, अगर यह हो गया, तो क्या लिखेंगे, please enter category name, यह हो गया, और क्या करेंगे, इसको copy करो, और यहां पर paste कर दो, ठीक है, और उसके बाद दूसरा क्या है, rich text box, category description, please enter category description, ठीक है, यह हो गया, और यह copy, और यहां पर paste, ठीक है, उसके बाद हमें एक function बना लेते हैं, क्या बनाएंगे, private, wide, इसका नाम क्या होगा, txt clear, ओके, इसमें क्या clear करेंगे, हमारे पाद दो ही तो text box है, एक हम यह clear करेंगे, और दूसरा हमारे पास क्या है, यह clear करेंगे, ठीक है, यह दोनों clear हो गए, अब जहां जहां पर इनकी जूरत पड़ेगी ना, वहां वहां पर तो आप लेक सकते हो, और अगर ऐसा नहीं हुआ, तो हमारे पास क्या है, इल्स वाला option है, इल्स SQL command cmd equal to new SQL command, ठीक है, यह बन गया, अब इसके बाद क्या लिखेंगे, हमें देखो, जैसे हमने यहां पर किया था ना, अब देखो, आपने login का code किया है, अब login का code को ही हम follow करेंगे, ठीक है, एक बार एक code हो जाएगा, फिर यह code हम follow करेंगे, तो सबसे पहले हमें यह करना है यह copy कर लो, ठीक है, इसको क्या करोगे, आप अपना जो भी category वाला form है, यह category वाला form, category वाला form में partial class देख रहो, यहां पर लाके paste कर दो, सही है, जब यह paste होगे, scroll down आजाओ, अभी क्या करना है, फिर से चलो यहां पर, यहां पर आपको यह connection का code लेना था, यह वाला code लेना यह, ठीक है, अभी हमारी query क्या होगी, query थोड़ी सो different होगी, तो यह query हमने यहां से किया, cut, ठीक है, query हमने cut कर लिया, यह देखो, यह हमने query यहां से cut कर लिया, और यहां पर हमारा text box भी तो different होगा, तो हमारा text box होगा, वो क्या होगा, एक तो होगा यह, और दूसरा होगा ह category description ठीक है category description अब यहां पर हमारा बनेगी query अब हमें insert करना है तो फ़ले हम insert की query लिखेंगे तो यहां पर यह select का query हो गया हम एक बनाना insert का query कैसे लिखेंगे हम लिखेंगे insert into table का नाम that is tbl category ठीक है अब क्या-क्या insert कर रहे हैं हम insert कर रहे हैं category name हम insert कर रहे हैं category description ठीक है फिर उसके बाद क्या लिखेंगे values अब यह values कहां से आ रही है values में आप यही copy कर लो देखो यह यह किया copy यहां पर paste कर दो और यहां पर क्या लिखो add the rate और add the rate यह but best part क्या है हम क्या बनाएंगे हम बनाएंगे store procedure तो क्या लिखेंगे है ऐसे create sp create procedures का नाम क्या होगा sp category insert ठीक है इसके अंदर क्या देना है आपको इसके अंदर आपको देना है यह देखो add the rate category name and add the rate यह category name क्या है and where care 50 ठीक है और यही copy करो और इसी को यहां पर दे दो and where care ओके फिर यहां पर आजा हो ठीक है यहां पर क्या लिखेंगे as इसको क्या लिखेंगे begin इसको क्या लिखेंगे end और इसके बीच में क्या रिखेंगे जो भी हमारा यह देख रहो ना यह हम यहाँ पर लिख देंगे इस तरीके से पाइंड यह हो गया create procedure SP ठीक है insert into category क्या लिख इंसर्ट करना है category डिस्क्रिप्शन और क्या है यह इस प्रोसीजर को हम ने यहां पर किया एक्जेक् espaço है यह प्रुसीजर क्यों हो यह ने ने कॉपी करेंगे अँच इपे Nas X चीज़ करेंगे cmd.command type equal to command type.store procedure ठीक है यह हमारा command हो गया अभी देख यहां पर क्या यूज़ करेंगे हमने यहां पर query में क्या यूज़ किया है category name यूज़ किया है तो यहां पर अभी यह भी parameter यह जो parameter होगा ना यह इसका parameter का नाम भी मतल जाएगा category name हो गया और दूसरा parameter क्या है हमारा category description तो दूसरा parameter हो गया हमारा category description, इसमें ते कर दो-दो add rate लगे हुए है यह दो-दो नहीं होगा single single होगा अधरवाइस यह error देगा ठीक है यह हमारा save हो गया ठीक है तो अभी यह चीज हो गई अभी हमेरा करना है अगर already इसमें category है ठीक है अगर already है टेबल में वो user category तो वो name seller का ना seller के लिए बना रहे है न हम अर्यर स्वरी category बना रहे है तो अगर already वो category available है तो हम क्या करेंगे उसके लिए हमें कैसे करना है वो हम चेक कर लेते हैं तो अभी देखो ये तो insert का code है यह क्या है यह तो insert का code है बट हमें क्या करना है हमें before insert हमें चेक करना है कि कहीं जो भी category हम इंसर्ट करना है वो already इसमें available तो नहीं है तो वह कैसे चिक करेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, यह तो हमारा इंसर्ट का कोड है, ठीक है रहने तो इसको, अभी दोगों यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हमें करना है, फिर से यहां पर हमें, फिर से हमें यहां पर यही चीज करना है, मालो हम यह कॉपी कर लेते है अब जब यह दूलम ने प्राइच कर लिया जिए आ हम इन कर लिया थावान का मुझा धाय esses uh टिक दो क क्षेल करके दो कशच कर द अब यहां पर क्या क्रेक्रि के हां लिकनाओं क्या क्या पर लाते हैं यहां पर आजाते हैं तो यहां पर वेरी क्या लीखेंगे हम लीखेंगे select क्या select करना है अच्छा ठीक है एक विटेबल ले ले लेते हैं select from table अब यहां स्टेबल से क्या select करना है select category name ठीक है select category name from table where आपका category name equal to add the rate जो भी है एक तरह का मालो category name ठीक है यह ले लो आप कट कॉपी जो भी करना है और यहां पर आके पेस्ट कर देना है ठीक है यह देखो तो मैंने कहा एक क्वेरी बनाया कि भाई पहले स्टेबल में select करो कि क्या कोई category जो आप दे रहुगा ऐसा कोई category और इसमें है तो नहीं तो यह हमने बना दिया एक यहां पर अभी हमें क्या कर करेंगे यहां पर हमारा connection जो होगा यह वाला connection यहां से कट कर लो गई देखो connection हमारा open हो गया ठीक है connection open होने के बाद हमें क्या करना एक वरिबल बनाना वैर और इसमें आप देना है मुझे मालो इसका नाम दे देते है result अब result is equal to हम देंगे cmd.execute क्या करना है scalar इगर देख okay यह रहा हमारा execute scalar execute scalar हो जाएगा तो क्या खरेंगे if if के बाद यहां पर क्या लेंगे हमारा जो है result अगर result does not equal to null does not equal to null तो इसका मतलब क्या है कि already इसमें record है ठीक है नहीं है तो हम क्या लिखेंगे इसमें देखो fine इसका कोई icon अगर आपको देना हो तो not error नहीं होगा dot इसमें होगा exclamation या warning warning कुछ ऐसे करते हैं यह does not equal to null यानि कि अगर null नहीं होगा उसमें already value है तो भाई आपको duplicate दिखाना है और अगर उसमें value नहीं है तो आपके पास यह वाला आ जाएगा code यहां पर फिर से क्या करेंगे हम cmd यह आगे आपका execute कराने के लिए ठीक है और फिर हम क्या करेंगे यहां पर हम ले लेते हैं result हमने बनाई रखा है उपर तो हम ले लेते हैं result और result is equal to हम यहां पर लिखेंगे cmd.execute non query ठीक है क्योंकि हम insert कर रहे हैं तो हम यह यूज करेंगे और अगर सब कुछ सही हुआ तो यहां पर क्या जाएगा इफ रिजल्ट जो होगा वह greater than zero यह फिर हम बना लेते हैं न हम एक variable ही बना लेते हैं क्या करना है उसमें हम बना लेते हैं that is यहां पर रिजल्ट से काम हो जाना चाहिए और रिजल्ट है अपने पास न तो क्या लिखा मैंने मैंने लिखा result is अगर result equal to equal to one बना लेते हैं यहां पर बनाते हैं एक integer i नाम से एक variable बना लिया मैंने तो यहां पर मैंने लिखा कि i की value क्या होनी चाहिए अगर i greater than zero हुआ तो it means आपका record क्या हो चुका है successfully save हो चुका है ठीक है तो आप यह copy करो यहां पर paste करो और इसमें और formatting formatting अटा दो कि सुरत नहीं है simply यहां पर आजाओ क्या लिखागा इंसर्ट अप मैसेज देदो simple और यहां पर क्या देदो success ठीक है और warning की जंगा पर इस बार क्या देंगे dot information ठीक है यहां पर आजाओ और फिर क्या करना है अपने को अपने को फिर connection क्लोज करना है देखो यह और इदार आके अपने को connection को कर देना है क्लोज क्या लिखो के db.com.close ठीक है अभी में पर आजाओ में पर आने के बाद के टेगरी पर करो डबल क्लिक कर देगरी पर डबल क्लिक कर दिया तो क्या आएगा हमारा कौन सा फॉर्म है यार हमारा आजाएगा फॉर्म के टेगरी यह यह एसा हो गया अभी यह फॉर्म आ गया ऊपर से आजाओ इधर अबाउट ना इबाउट तो एबाउट को थोड़ा सा इधर कर दो ठीक है इबाउट पर आजाओ इबाउट पर का लिखेंगे हमारे पास अलड़ी एबाउट वाला फॉर्म है तो क्या है यह यह अपने पास है इबाउट इबाउट बॉक्स वन एबी टी इक्वल टू न्यू इबाउट बॉक्स वन एंड एबी टी डॉट शो ठीक है यह सिर्फ एड्मिन कैटेग्री एड कर सकता है तो यहां पर आपको एड्मिन का नाम देना है 12345 password admin login हो चुका है यह form आपके सामने आ चुका है ठीक है यहां पर एड्मिन कैटेग्री पर क्लिक रिक किया category आ गया राइट अभी हम क्या करते है category में जैसे की category मालो हो गई आपकी कॉफी की ठीके बेस्ट कॉफी ओफ दे वर्ड ओके और ये मैंने एड वे कलिया, क्टेगरी तक्सपुली एड हो गई, जब क्टेगरी एड हो गई, तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको इसको क्लियर करना होगा, राइट ठीके, इसे क्लोज करो हो जाए, अगर आपका यहाँ पर देखो हो जाए, तो क्टेगरी को क्लोज कर दो, यहीं पर, ठीके क्टेगरी को यहाँ पर क्लोज कर दो, और उसके बाद यहाँ का इफ कंडिशन ठीके, सही है, सही है, सब सही है और उसके बाद अब हमारे पास यह जो grid view आप देख रहों आपना इस गुरुड विवी में हम डेटा बाइंड करना है तो उसके लिए भी हमें क्या करना एक मैथटाड बनाना पढ़ाइगा तो लेकिन प्राइवेट और इसका नाम देतेंगे वाइड और इसका नाम जेहें इसका नाम आ गया हमारे method का इसको हमने save कर लिया अब इसके लिए भी हमें कुछ चीजे चाहिए हम वह ले लेते हैं तो सबसे पहले हमें तो यह दो चीजे चाहिए इसको कापी कर लेते हैं ठीक है और यहां पर हमने इसको रख दिया इसमें हमारा यह नहीं रहेगा चल जाएगा ठीक है और हमें क्या चाहिए category वाले टेबल से हमें चाहिए category एंड केटेगरी का description ठीक है क्वेरी हम बना लेते हैं यहां से अब अपने को चाहिए category id category name and क्या चाहिए अपने को category description ठीक है टेबल यह रहेगा इसमें वेर वर का कोई यूज नहीं रहेगा simply यह चीज है ओके यह आप इसे करोगे इसको आप इससे रण करोगे तो देखो इसमें आपने coffee add किया था वह सकसुली एड हो चुका है ठीक है तो अभी हमें यह ही चाहिए तो अभी क्या करेंगे तो इसको क्या करना है आपको सेलेक्ट कर लेना है यह सेलेक्ट वापस चलेंगे अपने यहां पर तो यह पूरो की पूरी क्वेरी ना हम यहां पर पेस्ट कर देते हैं ठीक है तो यह हमारी क्वेरी हो गई सेलेक्ट करने की की हम सेलेक्ट करने जा रहे हैं category और उसको फिर हम द data adapter da equal to new SQL data adapter इसमें cmd को पास कर देंगे, ठीक है, फिर हमारे पास क्या होगा, data table dt equal to new data table, फिर हम क्या लिकिन के da.fill, ब्रैकेट में dt, तो data adapter में जो भी आएगा record वो हम फिल कर देंगे, अब हमारे पास आता है, हमारे पास क्या है, grid view है, तो that is data grid view one dot, हमें bind करना है इसको data source, ठीके, data source equal to आपको, जो भी data source है, उसका नाम देना है, इसको bind करना है, कब bind करना है, इसको copy कर लो, देखो, एक तो क्या होगा, जैसे ही आपका record insert हो, ठीक है, जैसे आपका record insert हो, तो भाई, यह आपको bind कर देना है, ठीक है, number one, एक यह bind करना है, और दूसरा क्या करना है, पेज के load event पे, जब भी आपका page लोट करे, तो उस time पे आपको यह क्या कर देना है, bind कर देना है, यह आप है, find, अभी हम इसको execute करते है, ठीक है, हमारा यह page आ गया, अभी simply category पे click किया, तो category आ गया, और जो भी category आपने यहां पे add किया थो आ गया, अब suppose अगर एक और हम category हम बनाते है, that is, यह मानलोव आपका हो गया, notebook का, notebook for student, okay, ऐसा कुछ लिखा आपने, इस पे click किया, okay, तो दूसरा भी आ गया, ठीक है, दूसरा आपको यहां पे दिख रहा है, अचा, अब यहां पर देखते है, एक तो यह row दिख रहा है, यह row hide करना है, उसके बाद हमें क्या करना, यह row hide करना है, and मैं चाहता हूँ, यह जो क्या लिख के आ रहा है, category id, तो यह proper name हो, category id, category description, ऐसा कुछ आए, ठीक है, और यह पूरा full width में आए, तो यह कैसे होगा, इस के रिए हम क्या करते है, सबसे ज़रूरी चीज तो, कुछ चीज तो हम query से कर देंगे, ठीक है, जैसे कि हमारे पास यह query है, तो category इसको कर देते है, as, क्या कर देंगे, category id, ठीक है, category name, and इसको कर देते है, as, क्या है, category description, तो अगर आप यह यूज करोगे, अगर आप query चलाओगे, तो आप देखोगे, आपके column का नाम भी change हो गया, तो simple, एक तो यह यह query आप यूज करो, ठीक है, कहां पर यूज करना है, हमें, जो हमने बनाया है, यह bind करने वाला code यहाँ पर, ठीक है, यह देखो, अब यह आ गया, right, इसके बाद क्या करेंगे, एक और काम करेंगे, category में आजा, यह grid view को select करो, grid view का property में आजा, property में आने के बाद, अब यह देते हैं, fill है, इसमें, auto size row mode, auto size column क्या है, auto size column fill, हाँ, अब ही सही है, ठीक है, यह कुछ modification कर दिया है, अब हम फिर से इसको execute करेंगे, यहाँ पर हम करने वाले हैं, login, what is this invalid, क्योंकि हमने seller select किया हुआ, यह क्या होगा, admin होगा, तो admin select करो, login, ok, अब यहाँ पर category, category पर हम आ च चुके तो हैं, ठीक है, हमारा fill तो हो गया, पर यह वाला column नहीं गया, यह वाला column नहीं गया, यह वाला column कैसे जाएगा, दो को row header visible है, row header अगर हम false कर देते हैं, row header हमने false कर दिया, तो, अब ज़राइज चेक करते हैं, क्या होगा, तो हमारा जो property था, row header, row header को अगर आप false कर दोगे, तो यह आपका perfectly काम करेगा, ok, तो अभी यहाँ पर देखो, यह आपको सही दीख रहा है कुछ, अभी थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि यह जो form है, इस form को थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ पर मुझे proper category नहीं दीख रहा है, हमें नहीं दीख रहा है, तो हम इसको थोड़ा सा रिसाइज भी कर सकते हैं, इस तरीके से, ठीके, तो यह हमें category दीख जाएगा, अभी एक चीज़ और करना है, कि जो हम select करें, तो पूरा row selected हो, column दीख रहा था, वो hide हो जाएगा, अभी यहाँ पर selection mode क्या है, selection mode क्या पूरा row select हो जाएगा, तो अभी क्या करो, grid view पर double click करो, जैसे grid view पर double click किया गा तो grid view का एक event आजाएगा, अब हमारे पास क्या है, हमारे पास एक text box है category, txt category name, और इसमें हमें क्या दिखाना है, उसकी value, ठीके, क्या दिखाना है, value दिखानी है, but value से पहले हमें एक variable अब एक variable चाहिए, that is, मालनो कि चलो की, एक string type का variable हो गया अपने पास, string यह हो गया, where name, ठीक है, मालनो एक name हो गया, अब इस name की value कहां से आएगी, अरे name नहीं पगल, क्या करना है, इसमें, id, not a string, integer, चलो string ही ले ले लेते हैं, id, that is category id, okay, so cat id, fine, अब यह category id कहां से आएगी, यह आपके आएगा data grid view से, data grid view, अब ग्रेटा grid view का क्या, dot selected, इसमें आप देखो, selected row, okay, data grid view, dot selected row, अब कौन सा row, bracket लगाओ, by number 0, ठीक है, dot cell, कौन सा cell, cell भी आपको बताना पड़ेगा, 0, और dot इसके बाहराजा, उसकी क्या है, cell की क्या value चाहिए, अब इस value क्या क्या करेंगे, dot two string में convert कर दो, और फिर इसको क्या कर देंगे, dot two string, ठीक है, यह आपका मिल गया, सेम इसी तरीखे से हम क्या करेंगे, हम यह कर लेते हैं, copy, ठीक है, यह देखो, इसको किया copy, और, अब हमें text box चाहिए, paste कर दिया, जो text box होगा, यह कौन सा होगा, cell number one, जहां से आपको name मिल जाएगा, ठीक memory, dot, text, और यह जो आप लोगे, यह कहां से लोगे, number two से, क्योंकि total तीन ही तो column है, zero से two, अब देखो, यह सारी चीज है, आपको यहापे दिख जाएगे, इनका id, इनका name, description, सब कुछ, ठीक है, यह आपको दिख जाएगा, और, जब आपको यह दिख जाएगा, तो क्या करेंगे आप, एक तो यह हो गया, उसके बाद यहाँ पर देखो, एक और चीज करेंगे, हमारे पास क्या होगा, btn update, update dot visible is equal to true कर देना है, आपको, इसके बाद आपका क्या है, btn delete, इसका भी क्या करना, आपको visible equal to true कर देना है, फिर आपके पास क्या है, btn insert या add, इसका जो भी visibility होगा, उसको false कर देना है, आई बास समझ में, तो यह कुछ इस तरीके से काम करेंगा, आपका, और, यहाँ पे, ठीके, और, यह हमने किया, लो किरिए, find category पे आगे, यह देखा आगया, ठीके, यह को क्या होगा, इस पे click करो गे, यह select हो जाएगा, इस पे click करोगे, इस पे राइड क्लिक करो, इसके property में चलो, जो और, आपके, इसका क्या है, self click event है, मैरे भाई, कौनसा इवंट है। क्लिक इवंट ग्रिड ब्यू का है। क्लिक इवंट एक है। sell-click event और enter event और यह click event, ठीक है। तो click event पर आजाओ। जैसे click event पर आओगे। अब यह सारा का सारा आज़ा। तुम्हारा क्या बोलते हैं। चाहोत हो तो मैं कर सकता है दो पार्ट में करने की स्वर्वत नहीं है यहां से इसको निकाल दो यह मैने की है किस को यहां से डिश्ड करें और ऐसको grid-view के तो हम इसमें बैलु लगा देते हैं, इसमें हम कर देते हैं selected क्या हो number one जो की है आपका admin और txt username dot text, text में क्या कर देंगे, यह हम देते है, fills के बाद क्या है, txt password dot text और password में क्या है, one two three four five, ठीक है, यह देखो, अब ही क्या होगा जीतनी बार आप रन करोंके यह वैलू अलोटी में रहेगी बस आपको सिर्फ लॉग इन बटन पर क्लिक करना होगा बार बार आपको यूजर नेम इंटर करने की ज़रूरत नहीं होगी ठीक है यह हो गया यहां पर क्लिक किया ठीक है और अभी हम क्या करेंगे ना ऊपर में हमें एक लेबल लेते हैं देखो एक लेवल तो यह ले लिए मैंने एक लेबल अभी होगा आपका क्टेगरी आईडी लेबल का नाम क्या कर देंगे हम LBL Category ID that is LBL Category ID ठीक है और इसका पार कलर क्या होगा इसका पार कलर होगा वाइट वाइट तो दिखा ही नहीं देगा यलो यलो भी नहीं दिखा ही देगा नेक्स्ट कलर हम ले लेते हैं यह तो बहुत पक्वास कलर है यार ठीक है तो ऐसा पर हम कलर ले लेते हैं ठीक है तो यह ले लेते हैं लेबल अभी हम क्या करेंगी इनिसली जब हमारा पीज लोड होगा ना भाई तो हमारे पास जो LBL है आभी क्लिक करेंगी तो तो अभी तेटि आई ग्या में लेते हैं जब हम क degilis to f ный आई रहे हम को लोगी हम te conv जो यहां पर क्लिक करेंगे तब हैं यहां पी क्लिक करेंग तो यह क्लिक करेंगी तो इसकी विज्विविल्टी करिए जाएगी true हो जाएगे ठीक है यह इसकी visibility हो जाएगी true और यहां पर हम क्या करेंगे यह जो देख रहा हो इसको करेंगे copy और भाई यहां पर.text यह इस तरीके से value आजाएगी अब इसमें आगी है value अब हम इसको अगर अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट करेंगे डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट करेंगे ठीक है तो सिंपल अगर हमें अपडेट करना है तो अपडेट पर किया डबल क्लिक तो यह पूरा हम कॉपी कर लेते हैं यहां से यहां तक किया बने कॉपी अब इस चीज को अपडेट में करना है ना तो अपडेट में आके हमने कर दिया पेस्ट अपडेट में पेस्ट कर दिया है जर देखो यह अपडेट बटन है यहां पर क्या कैटेगरी अब इसमें एक औ lbl category id.text अगर यह empty हुआ तो please select category id select category id और focus कहीं भी रखदो कोई दिक्कत नहीं है चलो अब भी यह हो गया और उसके बाद category name ठीक है category name और rich text box ठीक है अगर लिच टेक्श्ट बॉकस हम ना ओप्षिनल रख सकते हैं अगर आप नहीं चाहते कोई डिसक्रिप्षन देना तो उसको आप ओप्ष्नल रख सकते हो ठीक है अबंच थीक है अभी तो हम लेदेते हैँ याप अभी हमें क्या करना है हमें हमें सिर्प अपडेट करना है मिरे भाई क्या करना है अपडेट में क्या कर देना है अपडेट में भी प्ले चेक करना है select करना है कि अगर वो नाम और वो नाम सेम है तो फिर से आपको यहां पर error दे कि already exist ठीक है अगर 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 ऐसा कुछ नहीं है तो जैसा हमने insert का code बनाया था उसी तरीकर से update का code बनाया था प्रोसीजर बनाएंगे ठीक है अपडेट का प्रोसीजर कर लो copy copy के बाद नीचे अजाओ यहां पर इसको कर देते हैं paste ठीक है अब यहां पर करेंगे category update ठीक है और इसमें क्या एक और चीछ चाहिए एड दरेट क्टेग्री आईडी इंटीजर ठीक है यह हो गया इंटीजर फिर यहां पर क्या देना है अपने को अपने को देना है लाइक अपडेट क्टेगरी ठीक है set curve category name equal to at the rate category name okay category description equal to at the rate category description or is make where condition where category id is equal to at the rate category id ठीक है this is my update query like perfect तो इस query से आपका जो record होगा वो update हो जाएगा तो इसको क्या करेंगे हम यह execute कर दिया ठीक है यह हमना procedure हो गया तो procedure को कर लो copy और यहां पर लाके paste कर दो ठीक है update का code बना रहे हैं तो अभी यहां पर हमें एक और parameter चाहिए जो की होगा हमारा id क्योंकि id कहां से आ रही है यह भी तो बताना पड़ेगा तो यह हो जाएगा हमारा category id अब जो हमारा category id आएगा यह होगा हमारा क्या इसको कर दो na convert.toint32 टीक है integer में convert कर देते हैं और यहां कहां से रहा है lbl category id.text से आ रहा है समझ गए ओके तो यह आ गया अपना यहां से category और फिर procedure है ही फिर category updated successfully that is updated successfully and then सब कुछ clear करना है और अगर कुछ problem होती है तो आप यहां पर ilse part ले लो और ilse में भी फिर से आपका करोगे यह message copy कर लो यहां पर लिखो update failed ओके यहां पर error और information की जगह पर आप क्या कर सकते हो error वाला symbol यहां पर लगा सकते हो okay यह option हो गए आपका उसके बाद आपका connection वगारा close हो जाएगा तो यह तो हो गया आपका update का code ठीक है और जब हम delete करेंगे ना तो delete के case में क्या करेंगे हम delete के case में एक minute adjustment हम delete का भी कर लेता है इसी रख ठीक है delete पर double click करो delete आगे तो delete पर हमें सिर्फ एक ही चीज़ चीज़ चेक करना है कि हमारे पास हमारा category है की नहीं तो यहां पर क्या करेंगे तो यहां पर क्या करेंगे category अरे एक चीज़ तो रही गई अपनी क्या try catch नहीं लगाया ना हमने तो try catch बहुत जरूरी है इसको ignore नहीं करना भाई try catch यहां पर bracket इसमें क्या लिखेंगे exception ex और इसके बाद यहां पर यह ठीक है try catch बहुत जरूरी है और इसके अंदर क्या लिखेंगे हम पहले तो हम लिखेंगे कि हमरे पास category है की नहीं ठीक है तो focus focus कहीं कुछ नहीं होगा okay यह हो जाएगा अब इसके बाद क्या करेंगे हम बनाएंगे एक अब इसको समचाए तो फिर से हम ले लेते हैं इफ ना दो दो बार इफ लेने के क्या ज़रत है बिल रहा हूं अरे ठीक है क्या दिक्कत है security important है यह देखो अगर इसको क्या बोलते हैं भाईया डजनौट इंपर्टी अगर इंपर्टी नहीं है तो हमें क्या करना है डिलीट करना है ना तो डिलीट के लिए अब्रेट के बैसमें से कोड ले लो थोड़ा सा तो डिलीट करना है तो डिलीट में तो ज्यादा चीज़ें की सुरत नहीं पड़ती है हम यह ले ले लेते हैं इतना कोड कॉपी कर लेते हैं और इसको क्या करेंगे यहां पर आके हमने पेस्ट कर दिया ठीक है यहां पर क्या लिखेंगे कॉपी करो यह SQL Command fine SQL Command आ गया और इसमें में सिर्ट चाहिए एक ही चीज और आप चाहो तो डिलीट का भी बना सकते हूं प्रसूजर बाव रेखार ही अब कर दो हमेंसा प्रसुजरे ही बनाना है बहुत सारे tables होंगे, columns होंगे, तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि आपका जो query हो, perfect होना चाहिए, क्या लेकिंगे, delete from tbl where, यह देखो, okay, category is equal to category, और यहाँ पर हमें क्या चाहिए, सिर्फ एक ही चाहिए, that is category काफी है, है न, यह, और आप क्या करेंगे, इसको हमने किया execute, perfectly, और यह हमने किया copy, ठीक है, तो हम delete का बना रहे है, delete button, तो यहाँ पर लाके paste कर दो, सही है, और यहाँ पर यह जाएगा record, फिर record deleted successfully, successfully, ठीक है, success, और फिर से bind करेगा, यानि कि, यहाँ कि, क्या लिखेंगे, delete fail, ठीक है, ऐसा कुछ, और यहाँ पर exception में क्या लिखेंगे, तो हमने अल्रड़ी कुछ यहाँ पर दिख रखा था था न, last में, यह वाला message, ठीक है, कुछ नहीं, बस message box में आपको, आपका जो भी error message होगा, आपको वो print करना है, फिर यहाँ पर यह देना है, ठीक है, तो यह हो गया हमारा try catch, तो इसको यहार copy कर लो, और try catch हमने साहद, उसमें लगाया क्या, update बटन में लगाया try catch, राइट, यह बढ़ देखते हैं, try catch कहा नहीं लगा हुआ है, तो यहां नहीं लगा हुआ है, तो this is the if condition, यह हुआ आपका if condition, यह हुआ आपका else condition, फिर यह हुआ last वाला else condition, यहां पर आजाओ, यहां पर क्या लगाओ, try, try, try के बाद यहां पर catch, यह, save कर लो, फिर क्या करेंगे, इसको यहां से cut करेंगे, और try के अंदर लाके paste कर देंगे, perfect, अभी देखो, सही लगा रहा है, okay, तो जैसे ही हम delete या update करें ना, तो हमें एक काम और करना है, क्या करना है, देखो, जैसे हम अगर हम update कर रहे हैं, इसके बाद हमारा क्या हो जाए, जो हमारा btn update है, भाई, what is this, like, btn update.visual equal to, इसका false हो जाए, ठीक, फिर btn delete, इसकी भी visibility क्या हो जाए, false हो जाए, और आपका जो btn add है न, इसकी visibility जो हो, वो true हो जाए, ठीक है, यह काम करना है आपको, हर जगह, जब भी आप update या delete करेंगे, ठीक है, तो यह हो गया update पे, और भाई, यह हो गया, आपका delete पे, अब यहाँ से notebook है, notebook को हम अटा के यहाँ पे कर देते हैं, pencil, ठीक है, this is best pencil, right, यह देखो, अब इसको हमने कर दिया update, तो यह, पेंसिल हो गया update अब का, अच्छा, अब इसमें देखो, यह भी तो दिख रहा है, यह भी नहीं दिखना चाहिए, आप्टर ना, तो यह भी hide हो जाना चाहिए, अच्छा, ऐसा क्या, ठीक है, तो इसको क्या करते हैं, इसको हम करते हैं, close, और यहां से इसको exit करते हैं, ठीक है, एक काम और करेंगे, यहां पर क्या है, एक है, lbl, इसका क्या क्या करना है, visibility is equal to false, ठीक है, चाहिए, update करो, या delete करो, visibility की क्या क्या करना है, तो एक यहां पर हो गया, delete में, और एक आपको देना है यहां पर update में, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, यहां पर यह चेक करते हैं, कि हमारा ये जो duplicate का work कर रहा है यह नहीं, duplicate, भी आजाते हैं, अब अगर हमने, suppose already coffee हम क्या करेंगे फिर से हमें यहां पर टाइप करते हैं कि कॉफी को इंटर कर रहें और यहां पर कुछ भी उसका डिस्क्रिप्शन हो गया ठीक है ना अब जैसे हमने एट पर क्लिक किया ओके सो यहां पर देखो क्या आ गया अच्छा यह में लगा रखा जीरो ना यह इसका क्या इस्ष्व है 552 में अरे भाई हमें यह सब लगानी की ज़रू थी क्या है यह कैस्व लगानी के जरू थी नहीं है इसको कट करो यहां पर फार्मेटिंग करने की ज़रूती नहीं है न देखो यह डबल कोटेशन करो यहाँ पर और सिंपल यहाँ पर लिखो क्या लिखना है यहाँ पर सिंपल आप ले दो यह से यह पस अल्रडी एक्जिस्ट ठीक है already exist fine मालो हमने एक doublea और double B-naam से कोई भी कđड कर दिया एक नई कापिगरि और isको मैंने एड्ड कर दिया कि जैकவिया मैंने ख़्लिक किया तो मैं इसको अबडेट कर देते हैं और इसका नाम हम देते हैं मालो कोई भी इक डिजुक्रि आहीम्ने मने बोला मॉबाइल स्टाइव क्या मॉबाइल प्रक्रा एक हमने पना दिया जिसा हुआ था किया थे अवर यह अप् डेट पी क्लिक किया तो देख ओ आप डेट होगा फिर से मोबाइल पे क्लिक किया मबाइल को डिलीट करना है राइक कलिक करू क्या कह रहा है और एक्ज weushon executing queries aquaire open идiscoes connectionénergie imaginaires continues close connection open niałem pearla just a minute अब इसको यहाँ पे क्लोज करो Kathy तरीड बटन त्ससना अट बटन एकर यह सब कुछ हो जा रहा है पर यहीं पर कर दोणा execute के बाद connection ट्लोज करो क्लोज कर दो यहां पर हो गया connection अपना close ठीक है यहां पर हो गया connection अपना close तो last में भी हो गया connection अपना close ठीक है अब जलते हैं हम delete की तरफ delete में आ जायते हैं तो delete में connection कहीं open हुआ ही नहीं बहुत सही तो क्या लिखेंगे यहां पर यहां पर लिखेंगे db.con.open तो यहां पर हो जा रहा है और connection को open के बाद कहीं फर भी close कर दो यहां पर ही close कर दो सही है ओके अब इस ठीक है next तो यह चीज़ द्यान में रखनी है connection कहां पर open कहां पर close करना है यहां पर देखो हमारा यह जो डिलीट बटन है तो हम क्या करेंगे हमें हमें एक कोड लिखना है एक सिल शायद समय लेंगे कि अब डिली करना चाहते हो यह नहीं चाहते है तो सिंपल क्या कर सकते लिक्त यहां अपको लिखना है डालॉग ॰िजल्ट डॉट है एक एकवल टू एकवल टू आपको क्या लिखना है यहां पर एक आपको देना है मैसेज बॉक्स डॉट शो ओके और इसमें लगाना ब्रैकेट और इसके बाद क्या लिख देना है आपको लिखना है किरें दीटियु यू वहांट्र दॉट यू दॉट यू वह वांट्रिट यू और टेलीट विव न्ट मुइट्र तुकर्ड रूहिए अधिजल फों रटेक्टन यू क्या ग्यांगि रस्वेसट वismo क्यां संब्सकी अगेंगे इसमें क्या लेक्कर दोंbas कॉमा देंगे हमें क्या चाहिए एक मैसेज बटन मैसेज बटन हम लेगे यस या नो ठीक है फिर हम देंगे कॉमा कॉमा फिर से क्या चाहिए हमें एक मैसेज आइकॉन आईकॉन हम देंगे कौन सा देंगे इसमें इनफॉर्मेशन है औप्शन है एक मैसे एक मैसे वार्निंग का देते हैं ठीक है जैसे ही आप मतलब डिलीट बटन पर क्लिक करोगे ना तो सबसे पहले आपसे यह पूछेगा दो क्या कर रेगा भलैस चैक करेंगा व्लिएं ठीक है ठीक है ठीक है फिर क्या यह अगर along चॉलीट को अगरर आप यह करोगे यह पर लिखा अगर यह वह क्लिक किया तब आक tut हमारा क्या होगा यह जो आपका इना च्छिर थे डिलीट का यह code आपको क्या करना यहां से आपको इस code को कट कर लेना है ठीक है यह देखो यह code आपने कर लिया कट और इस code को क्या करेंगे आप यहां पर पेस्ट करतेंगे इसके अंदर ठीक है और अगर जो डिलीट का कोड है वर्क कर रहा है या नहीं अभी हमने यह pencil सेलट कर लिया मैं डिलीट करना चाहता हूं यहां पर क्लिक किया तो कहला मैं यहां फिलीट करणने के बाद बाद आपको यहां पर पी इवेंट पर आने जो, यहां पर यहां बदाए कि यह वहां क्लोजिंग और यहां पर डबल क्लिक करने की बाद आपको यहां पर एक कोड लिखना है जिसकी हेल्प साप का कर सकोगे न यहां पर देखो सिंपल आपको फिर से भाई डियालाग बॉक्स लिखना है कन्फरमेशन के लिए ठीक है कि दू यू वां तो क्लोज दिस थिसमें कि और उसके बाद अगर बंदा जो भी यहां पर देगा रिस्पांस वू करतेंगे अदरवाइस हम क्या कर देंगे इल्स पाट ठीक है इसका इल्स पाट बनाएंगे अट इसमें क्या करेंगे जो भी होगा यादिकी इक्जिट सिंपल होथा न आपका application.exit ठीक हो ठीक है application.exit नाम का एक आपका होता है function आप इसको call को सकते हो यह इससे कि क्या हो जाएगा आपका जो applications होगा वो exit हो जाएगा ठीक है इस तरीके से अब जड़ास हम इसको चेक करते हैं रन करके ठीक है अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे ठीक है तो हम ने कहां नो किया तो कुछ नहीं हो ठीक है यहाँ पर क्लिक करो क्लोज अप्लिकेशन तो हम यह क्या हो गया यह आपको शोग कर रहा है ठीक है देख पा रहे हो की लॉग इन फॉर्म तैयार हो चुका है करब हमें एक बनाना पड़ेगा थिए एडर को एड़ करने का एक टेबल बना एक फ़र्म पड़ेगा ठीक है एड से आप रहे राइट क्लिक करो एक form एड करो इसमें ठीक है यह लिया मैंने विंडो फॉर्म इस form का नाम आप लेलो जैसे की form add new seller ठीक है यह देखों right इतना बड़ा आगया सही है category पर आजाओ category पर आने एक बाद ना आप क्या करोगी कि category से यह copy कर लो उपर का फिर category से यह grid view यह जो group box से यह copy कर लो ज़र देखो category से मैं आगया यहां पर अब इसको क्या करेंगे add seller कर देते हैं like add seller ठीक है यह सही है और इस चीज के थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं ऐसे तो यह अपना इदर हो जाएगा और क्या क्या है टेबल में पर देख लेते हैं टेबल में हमारे पास क्या है seller ID है name, age, phone number and password name, age, phone number and password so this is seller name ठीक है यह हो गया अपना seller name name और name के बाद थोड़ा से इसको छोटा कर लेते हैं ठीक है और इसका क्या है text box का जो password में change करना है तो यह आपका हो जाएगा txt seller name ठीक है यह हो गया यह और यह दोनों copy कर लो इसको paste कर दो दूसरा आपका बन गया यह आपका हो जाएगा seller का age text box में आ जाओ ठीक है age हो गया और क्या है next next है seller का name, age, phone number पासवर्ड okay so एक यह हो गया okay और अब यहाँ पर हमें चाहिए एक grid view ठीक है आपको पेस्ट कर देना है जो पेस्ट करोगे तो इसको आप स्क्रॉल कर लो नीचे की तरफ और यह हो गया आपका grid view सही है okay perfect ठीक है तो अभी हम जा करते हैं अभी इस सब को select कर लो और इसको हम थोड़ा सा इस तरफ ले लेते हैं यह देखो फिर जा करेंगे यह जो फॉर्म है इस फॉर्म को थोड़ा सा हम यह ओके सही है यहां से आजाओ यह अभी सही हो गया ठीक है एंड इधर से यह ठीक है तो यह बन गया अपना फॉर्म ओके फॉर्म में अब कुछ चीजे और मोडिफाई करने है जैसे की फॉर्म क्या हो भाई सेंटर स्क्रीन हो और मैक्सिमाइज तो हमें चाहिए नहीं फॉल्स हो जाए फिर क्या है इसमें आइकॉन एक ले लो अच्छा लगेगा तो गो टू आइकॉन ठीक आइकॉन के बाद इसको रिसाइज नहीं करना है फिक्स्ट कर दो साही है ओके एड न्यू सेलर अब यह कब ओपन होगा जिजे की एड पर आ जाओ यहां पर सेलर पर डबल क्लिक करो ठीक है तो अभी क्या करेंगे हमारे पास है यह है फॉर्म एड न्यू सेलर इसको फॉर्म सेलर इसको न्यू सेलर या गया अब फॉर्म सेलर डॉट शो डालोग यहा जाएगा अब इसको क्या कर दो सेव कर लो ठीक वापस इसको हम रन करके चेक करेंगे एक बार लॉग इन होगे और यहां पर एड पर आजा तो सेलर पर आओगे तो यह सेलर वाला अप्लिकेशन आपर सामने उपन होके आ गया ठीक है इस तरीकित है विकॉस की अलडी यहां पर लिखा हुआ ना एड नियू सेलर यहां पर लिखा हुआ है तो फिर हमें लिखने की जूरत नहीं है अब यह जो लेबल है इसकी प्रोपर्टी क्या है आपके बनेगा लगेल सेलर यह हो गया फिर से क्या करना है आपको फॉर्म सेलर करना है यहां पर आना है और फॉर्म का क्या है लोड इवेंट इसपर डबल क्लिक करो करोगे तो हमें क्या चाहिए एल बील जो हमारा है सेलर आइडी डॉट विजवल इक्वल टू फॉल्स ठीक है तो इसमें क्या करेंगे हम यह कॉपी कर लेते हैं अब क्या है बीटी अन अपडेट फॉल्स भी बीटी अन डिलीट यह भी फॉल्स ठीक है यह दो चीजा आपकी हो जाएंगे फॉल्स आइंड आपका क्या है बीटी अन ओके नॉट एड कटेगरी इसका नाम क्या होगा बाकी सारे बटन तो ठीक हैं पर यह एड वाला बटन इसका नाम हम रखेंगे बीटी अन एड सेलर यह बीटी अन एड कर दो ना नॉट सेलर साहिए एड से क्या रहेगा यही बटन हम हर जगह यूज़ कर लेंगे इसको करतेते हैं ट्रू ठीक है साहिए बाकी साहिए कलर पूरा वाइट तो कैसा दिखेगा बैक्राउंड कलर यह मैंने कर दिया वाइट तो पता ही नहीं चलेगा भाई साब बहुत सही है तो इस तरीके से हम मोडिफाई कर सकते हैं अपने इस एड सेलर वाले पेज को अभी हमारा पहला कांसेप्ट क्या है कि एड बटन पर डबल क्लिक करके इस पर एड का कोड करना है ठीक है जब एड का कोड हो जाएगा तो अपडेट का कोड करना है और जब अपडेट का कोड हो जाएगा तो डिलीट का कोड करना है इसको हमने कर लिया सेव सब कुछ सेव हमारे पाद से रिफरेंस के तौर पे केटेगरी का फॉर्म है तो यहां से हम सारा कोड कॉट कापी करेंगे ठीक है category form से सारा code copy करेंगे start करते हैं सबसे पहले हम update या add वाले page से सीधा try catch जहां पर है वहां से देख रेक्तो हमें ये वाला भी चाहिए पहले यहां पर आ जाते हैं बाहर आजाओ हमें चाहिए bind category but not category this time पर ये हो जाएगा bind seller ठीक है ये परफेक्ट और एक काम हमें क्या करना है second option है कि आपको ये हमेशा की तरह copy कर लेना है इसको आपको आजाने उपर सबसे top पे और यहां पे partial class के अंदर आपको paste कर देना है ठीक है ये next आपका code क्या होता है हमें add करना है तो add के case में आप ये वाला सब copy कर लो सारा code copy कर लो बाकी modify हम करेंगे यह आगे हम add button पे और ये हमने इसको copy paste कर दिया ठीक है एक काम हम और करते हैं सबसे पहले हमारे पार जितने भी text box है न तो सबको हम क्या करते हैं एक बार उनका नाम rename कर देते हैं text seller name नेक्स्ट है अपना txt age और next आज़गा txt phone और अगला होगा txt password ठीक है यह हमारे पास कुछ बटन्स हैं तो start करते हैं code को जड़ा सा modify करते हैं अब यहां पर देखो सबसे पहले क्या होता है हमारे txt category seller name होगा so txt आपका seller name यह empty नहीं होना चाहिए सिर्फ हम mandatory field जो हैं बस उनको ही यहां पर हम check करने वाले हैं ठीक है and the second one आपका txt क्या है age दे दो यह सभी को आप mandatory कर सकते हो ठीक है कोई इश्व में इश्व नहीं है txt आपका age हो गया बट में क्या करूंगा txt password हमारा क्या होगा mandatory देखो txt password होगा यह हमारा mandatory अगर आपका mobile number भी नहीं है age नहीं है तो कोई issue नहीं है तो यह दो चीज़े होगा है next क्या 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 करना है हमें देखना है कि हमारा जो saylor है txt क्यूंकि saylor का नाम ही तो हमें लेके चलना है ना नाम अगर duplicate नहीं होना चाहिए भाई अगर st & document का है दोबिक एक लेट यहां पर एक टीएज़ते क्लिर नामका फ़ंक्शन है यह विपना नहीं है तो हम क्या करेंगी फंक्शन claps बनाएंगे, function बनाने के लिए यहां पे क्लिक करो और generate method पे क्लिक करो, आपका method यहां पे generate हो गया, ठीके, जब भी method जनरेट हो गया तो इसका काम क्या करना है, पहले हमें क्या करना है, txt sailor name को clear करना है, ठीके, दूसरा क्या है, txt age को clear करना है, ठीके, ठीके, पास्वर्ट को clear करना है, and next क्या है, txt phone को क्या करना है, clear करना है, या या यानि कि उसको empty कर देना है, clear कर देना है, तो यह हमारा एक function है, जो को use होता रहेगा, आप के फाइंट अभी क्या है व्यक्त हमने बनाया है वैंद सेलर नाम से बना।कि यह सब्सक्राइब राहते लाइगा तो करेगा वै्लिस में फ्सक्राइब करना है क्णिपां सब्सक्राइब तो क्यारी हम बनाएंगे यह जहां जहां यह method यूज हो रहा है यहां जहां हम क्या यूज करेंगे bind seller वाला method हम यूज करेंगे ठीक है यह हम यूज करेंगे और कहां पर क्या यूज हो रहा है हाँ बस फिलाल यहीं पर हो रहा है ओके अभी हमें क्या करना है नेक्स्ट हमारा जो है प्लीज इंटर सेलर नेम यहाँ पर हमने वैलिडेट किया कि सेलर का नाम होना चाहिए और सेलर का पासवर्ड होना चाहिए यह दोनों चीज़े हैं तो अभी हम क्या करने वाले हैं हमें चलना हैं, seller का हमने table बनाया की नहीं बनाया, बना रखा है seller का table, तो एक मिनट हमें एक query लिखेंगे, select star from tbl seller, ठीक है, तो ये लिखा हमने query, अब हमें क्या करना है, कि हमें फिर से यह query लिखना है, इस बार हमें क्या चेक करना है, कि seller जो है जो भी seller हम यहां पर ले रहे हैं नाम यानि कि seller name right seller name select seller name from table seller where seller name equal to add the rate seller name ठीक है तो हमें नाम से मतलब है बस हम सिब यह एक क्वरी उस करेंगे कि हमें duplicate यहां पर seller का नाम तो नहीं दिख रहा है तो अगर दिख रहा है तो फिर हम क्या करेंगे उसको इंसर्ट नहीं करेंगे यह देखो seller name यह copy किया और यहां पर category की जगह पर seller कर दिया और यहां पर seller name txt है ही अपना तो इस से क्या मिलेगा अपने को इस से यह हो जाएगा वो चेक करेंगा कि अगर duplicate record होगा तो यह if condition आपको true हो जाएगा और यहां पर क्या करेंगा यह आपको क्या करेंगा कि भाई seller name already exist तो आपको यह देखना है यह ठीक है यह seller name already exist और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा एक procedure बनाना पड़ेगा जिस procedure में हमें यहां पर वो सारी चीज़े देनी पड़ेंगी और यहां पर हमें क्या लिखना पड़ेगा seller inserted successfully तो अब हमें क्या करना पड़ेगा insert के लिए एक store procedure बनाना पड़ेगा जैसे कि हमने ऊपर में बनाया था किसके लिए update के लिए and even यह create category के लिए बनाया था ना सुसी हम यही copy कर लेते हैं create category scroll down and यहां पर paste कर देंगे इसका नाम क्या देंगे हम इस पी सेलर इंसर्ट जब सेलर इंसर्ट होगा तो सेलर में क्या क्या होता है मेरे भाई यहां पर insert into tbl-seller ठीक है value की बात कर रहे हैं तो इस अपना इंट user है mobile number अपना वेर कह रहे है ठीक है password भी वेर कह रहे है okay fine तो अभी यह बन गए अपना store procedure तयार हो चुका है इंट के बाद होता है यहां पर go ऐसा कर तो ठीक है फिर यह comment एक देते हैं चलो तो अपना यह procedure तयार हो चुका है इसको select करो तो है यह किया मैंने select और यहां पर है incident एक क्यों चुक्वमिन और यह किया मैंने execute store procedure अपना create हो गया और यह क्या करणे यह store procedure का नाम copy कर ले ना इस नाम को तो यहां पर क्या लेखेंगे, seller का नाम, और यह हमें कितने चाहिए? चार चाहिए, तीन रिक चार, ठीके, seller name हो गया, next हो गया, seller का एज, तो second is seller का age, और अगला है क्या, seller का phone number, सही है, यहां पर आ जाओ, phone number, next क्या है, seller का password, तो सेलर का पासवर्ड और इन सब में double add the rate है इसको हटाओ single single करो ठीक है अब यहां पर क्या होगा सेलर का नाम देखो यह हो गया तुम्हारे सेलर का नाम हो गया यहां पर क्या हो गया txt age हो गया ओके यह हो गया txt phone number txt password ओके यह हो गया अभी यह जो age है ना भाई age का क्या integer टाइप का है तो क्या लेकिंगे इसमें हम चाहिए तो convert कर सकते है convert.2int32 और इसके अंदर क्या कर देते हैं यह कि age को इंडर में convert कर लेना फिर हमें क्या करना है सब कुछ सही है record आपको insert हो जाएगा देख लो record आपको insert हो जाएगा ओके और फिर जैसे हमने insert का बनाया ना वैसे हम procedure बनाएंगे अपडेट का तो इसमें यह copy कर लो यहां पर आके paste कर दो ठीक है इस बार क्या होगा seller update तो simply यहां पर लेको update और इसमें सब कुछ सही है बस इसमें एक extra add हो जाएगा जो की है क्या है वो seller वाले table में बलेगा seller id ओके so seller id यह है आपका integer इसमें क्या बनेगा अज बार update अपडेट टेबल seller इसमें क्या करना है set करना है सेट कर दो यहां से कट करो seller equal to add seller comma फिर क्या है seller age equal to add seller age next क्या है seller mobile equal to add seller mobile and then next है seller password so seller password is equal to add the rate password टावर बाकी सब डिलीट कर दो that is int न सही है और इसमें condition होगा where seller id is equal to add seller id ठीक है सही है यह हो गया अपना क्या set करो seller name is equal to seller name seller age seller age phone number phone number password password and where seller is equal to seller तो यह बन गया अपना store procedure update का अब आप इसको execute करो execute हो गया और इसको select कर लो ठीक है वापस visual studio में आजाओ update का code तो लिखा नहीं अपने अच्छा ठीक है बाद में लिख लेंगे खेंगे तो simply category में आगए अभी UPDATE का काम हो गया वापस चलेंगे inne हो गया and then update update में क्या करना बहाई try catch लगा दिए try catch आज में लगाा और grieving tri catch अभे आज में viens adding with tri catch नहीं लगाय क्या इस चलो क्वाँ नहीं लगा देंगे přिलाबेट में आजाता है अब देखो अपडेट में हमें क्या करना है फिर से हमें वही चीज अपडेट करना है अपडेट में हमें पहले सब्सक्राइब चेक करना है कि नाम है कि नहीं जो इंपोर्टेंट है कहां पे पेस्ट कर दिया है अपडेट का डिलीट में डाल दिया इसको यहां से करो कट यह है अपना अप्डेट तो यहां पे करो पेस्ट ठीक है तो सेलर होगा ठीक है सेलर राइट अप्डेट है अप्डेट है तो अप्डेट होगा ऐसे lbl सेलर आइडी से राइट सो सेलर आइडी टिक है यह हो गया और इसकी जुरुत नहीं पड़ेगी विकॉस अप्डेट है और यहां पर क्या होगा सेलर का नाम txt सेलर नेम यहां पर पेस्ट कर तो सेलर नेम एंड थर्ड वन होगा txt पासवर्ड ठीक है प्लीज इंटर नेम यह देखों होगया बहुत सही है और अभी क्या करना है हमें फिर से एड में चलना है एड में आने के बाद जो हमने लगा रखा है यह अली क्वेरी यह दोनों कॉपी कर लेना है ठीक है क्योंकि यहां पर हम डूप्लिकेट चेक कर रहे हैं तो यहां पर यहां पर यह वाला कोड तो सेम रहेगा अभी फिला लिए चाहिए तो यह मैंने चारो अट कर दिया अभी यहां पर क्या होगा सेलर आईडी कहां पर कर दिया कंट्रोल जट करो यहां पर यह तो हम चेक कर रहे हैं उसके बाद डूप्लिकेट नहीं होगा तो हम क्या करेंगे यह यहां पर आके पेस्ट कर देंगे अभी यहां पर क्या लिखेंगे सेलर आईडी है टिक LBL सेलर आईडी हो गई है पाइन सब कुछ सही है अब ही हम क्या करेंगे हमारे पास जो प्रोसीजर का नाम है वो तो ले लेते हैं procedure का नाम लिया और इसको यहां पर यह कर दिया, ठीक है, so not, अच्छा यहां पर भी हमें change करना है, यहां पर हमें यह parameter लगाना ही नहीं है, यह parameter यहां से delete करो, ठीक है, और यह यहां से लगा दो, सही है, तो यहां पर लिख देंगे, seller name already exists, ठीक है, यह हो गया, अपना, तो category में आजाओ, category में update कहां पर है, update, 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 election ये रहा, अपना, category में update और update में भी हमने कहीं पर, यहां पर आजाओ, तो इसमें भी हमें क्या नहीं करना है, formating नहीं लगाना है ठीक, इसमे भी formating नहीं लगाना है और इसको क्या कर देंगे हम यह अब होगा हमारा जो अब देख आप देखोंगे तो seller, जो है नब add seller का add button का code होचुका यहाँ परफेक्ट, ब्रस परिके से कहीं भी क्ष़़ी दिक्कत नहीं है, seller added और फिर seller inserted हो चुका है and उसके बाद update का देखें तो select seller id ठीक है, category description, what a category description, password होगा पंगल this is password, okay word, right, यह आपका password हो गया, password के बाद scroll करेंगे, name अलडी है ठीक है, सब कुछ हो गया, then seller updated अब यहाँ पर हमें क्या देना है यह कौन सा था, bind seller करके था ठीक है, यह वाला आपके पास अलोड़ी है और यहाँ पर category नहीं है, यह simple add button है और यहाँ पर यह क्या है, यह है आपका seller ठीक है, seller id, सही है अफडेशन, fail ठीक है, तो यह हो गया, अब रह गया आपका delete का, तो delete का भी कर देते हैं delete के लिए क्या करेंगे, scroll down, delete, delete यहाँ पर है try case सब में लगाना है, ठीक है, और यह आपने क्या copy, वापस delete में आजाते हैं, यह हमारा delete और यहाँ पर लाके paste कर दिया, ठीक है, तो अब इसमें क्या-क्या बदलेगा, पहले तो यह बदलेगा, bind, seller है यह, और यह simply add button है, और यह भी क्या है, अपका seller ID, ठीक है, यह बदल गया, category की जगह पर क्या होगा, seller कर दो deleted, ठीक है, और एक minute update में थोड़ा सा और modification करना है, क्या करना है, seller ID है यह, यह आपको यहाँ से copy कर लेना है, और यहाँ पर आके आपको इसको paste कर देना है, ठीक है, यह हो गया, और यहाँ पर क्या चाहिए अपने को, LBL seller ID, और यही सेम चीज यहाँ पर ले ले लेते हैं, कि अगर आपका seller ID, ठीक है, है, तो हमें एक बनाना पड़ेगा, procedure बनाना पड़ेगा, तो वापस आजाते हैं procedure हम कैसे बनाएंगे, insert का हो गया, जो से delete का बनाया था, अभी हमने, same यही वाला copy कर लेते हैं, यह copy कर लिया, वापस, scroll करेंगे, यह हो जाएगा, आपके seller का, seller delete, to, seller ID हो गया, ठीक है, where, seller ID is equal to, seller ID, ठीक है, यह देखाओ, right, और यहाँ पर लाके हमने इसको paste कर दिया, ठीक है, perfect, तो guys, अभी देखो, हमारा यह, जो है, seller page का, इसका भी हो चुका है, तो एक बर हम क्या करते हैं, इसको run करेंगे, यहाँ से login करेंगे, यह आगया, अभी क्या करना है, add पर आएंगे, seller को add करेंगे, तो एक seller add करते हैं, जो की हो जाएगा, इसका नाम क्या होगा, यह पास्कोड है, add पर क्लिक किया, add, अच्छा, यह issue है इसमें, यहाँ पर यहाँ पर, यहाँ पर query नहीं दिया, तो query क्या लिखेंगे, एक query की, select star from tbl seller, अभी हम यह कर देते हैं, right, अप सहीर है, हैं अपर seller पर क्लिक किया, तो seller पर क्लिक किया, तो seller हमारा आया की नहीं है, एक भी seller add हुआ या ली, just a minute, go to database, यहां पर आजाओ, तो अभी इसमें कितने सेलर है, ठीक है, तो अभी इसमें है, टोटल 1, 2, 3, 4, 5, 6, अच्छोटी के सेलर तो हैं, इसमें है, डेटावेस में, बट यह आया क्यों नहीं, यह काम करते हैं, इसको क्या करेंगे, मैंने बताया था कि पेज के लोड इवेंट पे आपको लगाना है, तो पेज का लोड इवेंट यह है, यह सारी चीज़े हो जाएं, तो यहां पे पेस्ट कर दो, ठीक, यह इस तरीके से, अब क्या करेंगे, इसको, run, add user, ठीक है, यह देखो इतने सारी चीज़ दिख रही है, यहां पे, सही है, अभी हमें नया user add करना है, तो यह हमारा, inserted हो इस तरीके से, अब रह गया है आपका यह, सेल के क्लिक पे, सो, अब देख पा रहे हो, अभी एक नया code क्या करना है, यह से आप किसी भी सेल पे क्लिक करो, तो यह आ जाए, यहां पर उसका नाम आ जाए, वो सारी चीज़े अपलिकेबल हो जाएं, ठीक है, तो वो भी हम करे इसके लिए यह सेलेक्ट करो, और इसमें क्या करना है, यहां पर एडिट जो है, इसमें क्या करना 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 है, इ कि हम ने यहां पर लखाय लिखा कुछ कोडό då। कोड़ कोपी सब्सक्राइब तू यहां पर आकर पीस्ट करना है कि इसमें से कुछ चीजें करना है तो जैसे की यह हो जाएगा सेलर आइडी है ठीक है और यह हो जाएगा अयड बटन और और यहां पर क्या जाएगा सिल्र आ जाएगा टीक है और यहां पर क्या जाएगा सिल्लर नेम आ जाएगा सिल्लर नेम के बाद क्या था एज है TXT एज आ जाएगा ठीक है एज के बाद यहाँ पर क्या है TXT फोन है यह आ जाएगा तो यह हो जाएगा नमबर थर्ड इसके बाद क्या TXT पासवर्ड है यह हो जाएगा नमबर फोर तो एक बार अगर आप यह चेक करोगे तो पहले नेम है एज है मुबाइल नमबर पासवर्ड लास्ट में है ठीक है तो इसी ओडर में यह भी है यह देखो वो जाएगा यहाँ पर आगे ठीक है अब जैसे कि अगर में जनल दूजी में इसको डिलीट करना है यहाँ पर आगे अगर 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 अपडेट करना है कुट नाट फाइं रिट्र प्रसीजर सेलर आईडी है एक मिनिट तो डिलीट पर कॉंसा इस्ट्र पर लगा रखा है यह भी चेक करना है मेरा बई तो यहां पर देखोग्द लास्ट प्रोशिजर क्या बना है मेंने लिट फ्रॉम टिबियल सेलर तो देखो यह सेलेक्ट करो वापस चलो यहां पर और डिजाइन व्यू जो डिलीट बटन है ने डिलीट बटन पर आजाओ डिलीट बटन पर आऊगे तो अरे यह क्या लिखा है मैंने आपके सेलर आईडी लिख दिया है ठीक है तो यह है आपका वो मतलब की क्या बोलते हैं उसको इस्टोर प्रोसीजर राइट तो अभी सिस्टोर प्रोसीजर यह रन होगा तो आपका यह तेकोड डिलीट होगा होके तो अगेन ऐसे ही अप छोड़ी खलती है होती रहती है आप जो चार बार आप रन करोगे न और हर एक चीज को चेक करोगे तो जो सारा एरर होगा वो निकल जाएगा वन बाई वन तो मैं आपको इस वूडियो में ही आपको बता दे रहा हूँ कि कहां पर इक्जक्ली क्या प्रॉब्लम हो रहा है और डिस्क्रिप्शन में आपको सोर्स कोड का लिंक प्रवाइड कर दोँगा तो आपको वहां पर जाके च्छटा सा मांट प्रे करना है और आ अब देख पा रहे हो यहां पर एक एड यूजर नाम से यहां पर मीनू है और इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको दो आप्सन मिलते हैं एक होताइस एड सेलर दूसरा आता है एड एड मिन तो सेलर हमने एड कर लिया है अगर आपको याद हो तो अभी हमने इसे एड किया तो अभी हम क्या करने वाले हैं एक नया पेज आड करेंगे यानि कि विंडो फॉर्म जिससे कि हम एक नया यूजर आड कर पाएं ठीक है तो सबसे आसाम सा तरीका क्या है स्लूस्वार में चला जाओ यहां पर प्रोजक्ट प्रैड क्लिक करो और आपको क्या करना है एक यह प्राइन के लिए क्या करेंगे इसको क्लिक कर सकते हो जैसे कि suppose अगर हम इस पर आते हैं एड यूसर पे ठीक है तो यहां पर यह चीज आप देख पा रहे हो आप चाहो तो यह क्या करूंगा इस मैंसे सर्फ यह इस पर क्लिक किया यह मैंने कॉपी किया सिंपल यहां पर आत जो हमारा group box है ना, group box का यहां पर name हम करेंगे change, यहां पर लिखेंगे add new admin, अब यह जो label है यह तो hide रहेगा, ठीक है, यहां पर seller का जहां पर नाम है, यह वाला label, इसका हम यहां पर change करेंगे, like admin name, और उसके बाद यहां पर हम क्या करेंगे, admin user id, admin user id, और उसके बाद हमारा बनेगा password, तो हमें इसकी जूरत नहीं है, और नहीं इसकी जूरत है, ठीक है, तो इसको हम करेंगे यहां पर, यह हमारा पूरा, यहां से यहां तक हम कर देते हैं, password, ठीक है, यह आपका password तो property में चलेंगे, और यहां पर आपको क्या लगाना है, colon, right? त यहां पर इसको क्या करेंगे admin name ठीक है admin name fine दूसरा जो है हमारा यह कौन सा है इसको भी करेंगे हम txt admin id और जो हमारा next है वो है आपका txt password ठीक है यह वो जाएगा अब इसमें हमें क्या तो बटन चाहिए add button, update button और delete button ठीक है यह money इसको save कर लिया एक और काम करेंगे solution explorer में आ जाओ और हमारा यह जो add seller वाला window form है वो open करना, यहां से grid view को कर लेना copy और यही same grid view हम यहां पे लाके paste कर देंगे ठीक है, यह देखो, कुछ इस तरीके से ठीक है, अभी यह ऐसा बनाने का मकसद क्या था मेरा, कि हम क्या करेंगे देखो, हमें add button तो चाहिए, क्योंकि हमें admin add करना है, फिर हम admin को update भी करेंगे, delete भी करेंगे यह सारा process हमारा होगा तो अभी हम इसको select कर लेते हैं, इसको save कर लेते हैं control is, सबसे पहला काम क्या है add button by double click करो यह button का clickment आगया, एक database का connection का code लिखना है, तो connection का code हम कैसे लिखेंगे जो दो आपने अभी अभी इस वीडियो के दुरू इस add new seller जो form है, इसमें आपने code किया हुआ है तो यही code हम यहाँ पर use करेंगे तो सबसे क्या करना है, simple सा काम है कि आप इस add new seller window form को open कर लेना, तो यहाँ पर आपने, देखो यहाँ पर आपने एक चीज यहाँ पर add किया हुआ है क्या है यह, यह class ना, तो simply यह class को करो copy और यहाँ पर आके इसको paste कर दो यह देखो, again यहाँ पर अभी हमें क्या करना है, देखो हमारे पास क्या है label, visible false, update button false यह सारी चीज़े false करनी है तो इसको हम copy कर लेते हैं सारी चीज़े कर लेते है, copy अब आते है, window of applications पे, अभी बात हो रही थी कि page के load event पे, तो यहाँ पर double click करोगे, तो सिधा page का load event आएगा, और हम यहाँ पर यह code हमने copy किया न वह हम paste कर देंगे अब देखो इसमें क्या है, मैं क्या चाहता हूँ क्यों by default, जब आपका page first time open हो, तो आपका यह update page, update button और delete button, यह button और यह आपका एक label है, ठीक है यह क्या आपका? यह आपका label है तो हमें इस label की जूरत है क्या? तो अभी फिलहाल इस label का नाम क्या है? LBL seller ID, तो हमें यह LBL seller ID नहीं चाहिए, ठीक है? तो हमें क्या चाहिए? हमें अगर चाहिए तो क्या चाहिए? LBL admin ID, ठीक just a minute, that is LBL admin ID, ठीक है? यह नाम दिया है मैंने इसका इसको save कर लो, वापस यहां पर आ जाओ, और यहां पर क्या है? LBL admin ID, तो कोई अपडेट हो गया तो जैसे ही हमारा page load होगा, यह button hide हो जाएगा, यह hide हो जाएगा और यह hide हो जाएगा, उसके बाद आप चाहो तो यहां पर focus ला सकते हो cursor का तो अभी हम code के तुरू यहां पर दे सकते हैं, कि like txt कुछ इस तरीके से यह देखो, हो गया तो सबसे पहले add button पर क्लिक करो add button पर क्लिक किया, अब add button पर सबसे पहला काम क्या है validation का तो आप पहले भए validation लगा दो तो simple सा validation हम if और else का use करेंगे text equal to string dot for example फिर से हम आएंगे इसी form पर add seller वाला form है ठीक है यह वाला form है अब इसके add button पर क्लिक करना यहां पर देखो क्या use कर रखा है हमने यह use कर रखा है इसको copy कर लो message box ठीक है तो हम यहां पर इसको paste कर देंगे अब यहां पर क्या लेकिंगे please enter okay please enter that is valid admin name okay admin user id and password right और यहां पर क्या करेंगे अब हमें क्या करना है अब हमारे 3-3-3 जो हमारे text boxes को clear कर देना है तो txt इसको क्या करना है clear txt password को भी क्या करना है clear करना है और clear करने के बाद हमारा txt admin name dot focus अभी एक चीज़ देखो यह code क्या है यह code हमारा है इससे हम क्या करेंगे बार बार control को clear करेंगे control तो कई दफा clear होगा जब आप add पे click करो तो record add हो जाए control clear हो जाए जब आप update पे click करो record update हो जाए clear हो जाए text box फिर delete पे click करोगे तब भी record delete हो जाए और सारा control clear हो जाए तो कहने का मतलब है कि हम कई बार इसको use करेंगे तो क्यों ना हम इसको हम क्या बना दे function बना दे तो यहाँ पर चलो simple क्या करेंगे हम इसको काम करते हैं simple देखो एक काम क्या करते हैं यहाँ पर आते हैं यह आपका यहाँ पर आते हैं इसमें क्या लिखेंगे हम लिखेंगे private wide हमारा जो बटन का नाम होगा clear btn ऐसे कर देते हैं ठीक है यह हमारे function का नाम होगा अब इस function में क्या करेंगे हम यहां से cut कर लेते हैं सारी ही जे और इसको हम इस function में डाल देते हैं फिर हम क्या करेंगे इस function को जहां भी जरुत पड़ेगी हम वहाँ वहाँ यह function हम use कर लिया करेंगे अब यह हो गया आसान सा तरीका ठीक है तो simple सा code हमने किया है कि अगर इन में से कोई beam party होगा तो error message आएगा fine और अगर ऐसा नहीं हुआ तो अब हम क्या करेंगे अब हम record को पहले तो अब हम check करेंगे अब यहां पर भी क्या काम करना है इसके लिए फिर से हम if use करेंगे अब यहां पर क्या करेंगे तो if use हम ने बना दियां अभी हमे सबसे जहां पर आना है उपर की तरफ code हमारा यहां पर Mentioned है already हमने इसमें लिखा था इसमें जो code लिखा वह 요 proto हम use करेंगे तो इस पे हम देखा यहां पर लिखा यहां हमारा query हो गाएंगी ठीक है query हम कहां से बनाएंगे query के लिए आते हैं अपने database में अब database में आपकर आप देख पा रहे हो तो यहां पर आ जाओ देखो अभी यहां पर हम क्या use करेंगे select star from what is this tbl देखो अभी tbl admin ठीक है अभी यह query आप रण करोगे तो उससे पहले है आपको यहां पर database select करना पड़ेगा database कौन सा है मेरा go mart ठीक है fine अभी आप इससे select करोगे okay तो यह है हमारा table अभी इस table में अगर हमें कुछ select करना है मैंने बोला select क्या select करना है तो मालनो admin id select करना है from tbl admin okay where admin id equal to single quotation में जो भी आपका admin id हो वो दे दो तो मालनो मेरा यह query है तो मैंने लिखा select करो admin id तो यह जब query चलाओगे तो क्या आएगा यह वाला दिकावड़ा जाएगा ठीक है तो यह बना हमारा query इसको हम कर लेते हैं copy और यह query हम यहां पर use करेंगे तो यह इसको मैंने यहां पर paste कर दिया अभी यहां पर देखो यह त txt यह होगे अपका admin id dot text यह query चलेगी यहां से data connection open हुआ यह से execute करेगा और result में आज आएगी value ठीक है और यह if condition की help से हम क्या करेंगे value को check करेंगे जैसे कि यहां पर किया था यहां पर क्या किया था आपने देखो मैंने क्या बोला अगर result जो होगा does not equal to null अगर यह null नहीं ह क्या करेंगे तो simple यह वाला copy कर लो आप चाहें तो यह被 copy कर लो आप चाहित और यह इफ copy कर लो और यह पर आएंगे तो यह पर प्य怕 यह यहां पर लांगे paste कर दिया ठीक है तो अभी यह क्या है इस txt की जगह पे हम क्या कर सकते हैं TXT की जगह पर हमारे पास यह function है, यह function हम कॉपी करके यहाँ पर हम इसको paste कर रहे हैं, ठीक है, clear button, हमने क्या बोला, seller name already exist, तो seller की जगह पर क्या करेंगे, हम लिखेंगे, admin id, already exist, तो यह हमने एक चोड़ सा example यहाँ पर set कर दिया, अब देख पा रहे हो, यह, fine, तो अगर अगर, fails होजाएगा, सिधा condition कहाँ है, else में आएगे, और जब else में आएगा, तो इसका मतलब क्या होगा, कि भाई, आपका, जो record है, जो भी आपने admin का id set किया हुआ है, वो unique है, वो first time database में enter होने जा रहा है, तो अब यहाँ पर क्या करोगे, आप insert का code लिख होगे, तो insert का code के लिए क्या करोगे, फिर से, यहाँ पर आओगे, ठीक है, कहाँ पर आना, यह, यह, देखो form, अब यह form कहां मिलेगा, आपको, आपने अभी create किया है, जो लोग गूरियो starting से देख रहे हैं, उनको तो आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है, जो लोग ने अभी directly start किया है तो उनसे यह request है कि आप beginning से देखना, ठीक है, वहाँ पर मैंने बताया हुआ है कैसे यह code करेंगे, ठीक है, अभी देखो, तो यहाँ तक यह हो गया portion, यह वाला, ठीक है, यहाँ से हो गया कि हमने check कर लिया, कि record हमारा duplicate है या नहीं है, तो अगर duplicate नहीं है, तो क्या करना करेंगे, यहाँ पर आके यह किया connection को close, ठीक है, यह है आपका clear, तो clear को हम यहाँ पर करेंगे clear, और अभी हमने यह bind वाला concept किया नहीं, तो bind को हम थोड़े ज़रे कलिए comment कर देते हैं, ठीक है, ओके fine, अभी यहाँ पर क्या हमने procedure भी नहीं बनाया है, तो procedure हम बनाएंगे, तो सबसे पहले क्या बनाएंगे, प्रोसीजर, प्रोसीजर क्या होता है, यह तरगा function है, SQL के लिए, जहां पर हम अपनी query होती है, उसको इसमें लिखेंगे, बतलब एक प्रोसीजर के अंदर क्या होता है, multiple lineup statement आप लिख सकते है, SQL के, तो अभी जिसे कि इसमें 3 column है, तो हम क admin, ऐसे कुछ, ठीक है, यह बनाया, यह हो गया, as, begin, go, just, end, or go, ठीक है, ऐसे बनता है, तो क्या होगा, यहां पर, यहां पर आजाओ, और अभी इसके बीच में क्या होगा, इसके बीच में आएगा आपका, at the rate, admin, यह क्या था, and where, care, ठीक है, at the rate, password, and where, care, and where, care, 50, ओपर भी क्या होगा, and where, care, 50, फिर क्या, add the rate, full name, okay, and where, care, 50, okay, और अगर कोई issue है, तो table अब देख सकते हो, table में क्या, पहले, admin id है, okay, and where, care, 50, password, और फिर password है, फिर यह है, okay, great, तो full name बन गया, अभी क्या करेंगे यहाँ पर, अभी यहाँ पर हमें लिखना है, insert into tbl admin, table का नाम, अब उसके बाद एक एक करके, जो भी उसके column है, वो लिखना है में, क्या है, admin name, फिर password, फिर क्या है, full name, यह देखो, फिर इसकी value कहां से आरी, value, और value में क्या करोगे, आप यह सारी चीज़े copy कर लो, और यहाँ पर paste कर दो, और फिर यहाँ पर लगा दो, add the rate, add the rate, add the rate, यह password है, तो आप चाहो तो इसको इस तरीके से कर सकते हो, great, अब आपका यह procedure बन गया, ठीक है, देखो insert का procedure आपका अटाक से यहाँ पर बन चुका है, तो insert into table, table में क्या क्या insert करना है, वो सारे columns आ गए, और फिर उसकी value आ गई, और यह मैंने किया, इसको execute, तो आपका procedure भी ready हो गया, यह copy कर लो, वापस सब Visual Studio में आ जाओ, और यहाँ पर इसमें procedure आपर से दे दो, अभी value क्या क्या आ रही है, value एक आ रही है, आपका admin की ID आ रही है, ठीक है, और admin ID की value कहां से आएगी, txt, admin ID से आएगी, ठीक है, दूसरा क्या है आपका, दूसरा है, password था, okay, password, और password भी हमारा क्या है, password.txt, okay, next आपका क्या है, full name, जूरत नहीं है, यह देखो, अब यह सारी value सेट हो गए, उसके बाद जैसे ही आएगा यहाँ पर, record सेट हो जाएगा, तो क्या लिखेंगे, admin inserted successfully, ठीक ह और यह क्या है, this is the bind admin, तो bind seller करके, हम इसको क्या बोल देखेंगे, bind admin, जो भी admin आपका है, database में, उसको हम लाग के database है, यहाँ पे है, grid view, grid view में bind करेंगे, तो bind के लिए क्या लिखा था हमने, यहाँ पर आजाओ, देखो, bind के लिए अपने एक function बनाया था, right click करो, go to definition, यह function ना, तो same function का, आप यह copy, सारा code copy कर लो, इदर आ जाओ, अभी देखो, यहाँ पर क्या, यह है, मैंने इसका नाम क्या कर दिया, bind, और अभी यह function तो create है नहीं, इस पे आप cursor रखोगे, यह वाला आएगा, इस पे, इस पे double click करोगे, automatically इसका, यह देखो, बन जाएगा, और जो code copy किया था, वो यहाँ पे paste कर देंगे, ठीके, अभी यहाँ पर क्या करेंगे, select tbl, क्या था, admin नाम था, तो admin, यह इस तरीके से, और जो भी record आएगा, वो हम data grid view में bind कर गे, यह आपका, यहाँ पर function मन गया, record को bind करने का, perfect, तो अभी यहाँ पर आजाते हैं, तो अभी हमने क्या देखा, हम यहाँ से validation कर रहे हैं यहाँ पर, और validation अगर सही हुआ, तो यहाँ आएंगे, check करेंगे, duplicate record तो नहीं है, अगर duplicate नहीं है, तो हम इसको यहाँ पर insert करेंगे, ओके, यह, तो आपका record जो है, वो हो गया है, ready, अच्छा, एक बार आते हैं, यहाँ पर click करे करेंगे user पर और यह admin है, तो admin पर करेंगे double click, इसका click went आ गया, अब यहाँ पर क्या करेंगे, हमारा जो form है, क्या नाम है इसका, add admin, aaf equal to new add admin, okay, so aaf.show, यह देखो, ठीक है, अभी क्या, इसको execute करते हैं, अब देखते हैं, हमारा जो form है, वो कैसा हमें display हो रहा है, यहाँ से क्या login, okay, ठीक है, user पर गया, यहाँ पर add admin, तो हमारे सामने यह वाला page आ गया, ठीक है, अभी यहाँ पर हम, मालो कोई admin हमें add करना है, तो मैंने बोला, ठीक है, अब इसका हम क्या बनाएंगे, user name, user id, user name ने बनाया, इसका like rabhi kumar, ठीक है, अब हमने password क्या दिया, 12345, अब जैसे मैंने इसको add पर क्लिक किया, record हमारा क्या हो गया, insert हो गया, फिर हमारा control क्लियर हो गया, और जो record था database में bind हो के हमें यहाँ पर show भी हो रहा है, ठीक है, perfect, okay, तो यह हमारा record यहाँ पर दिख रहा है, आप देखो यहाँ पर क्या, आपको यहाँ पर इसका logo लगाना है, तो वह भी हम लगा लेते हैं, just a minute, तो simply आप design view में चलो, admin के, और यहाँ पर icon पर आजाओ, three dot पर क्लिक करो, और यह अपना icon select कर लो, इसको save कर लेना, अभी क्या करते हैं, अब हम चलेंगे अपने update बटन की तरफ, तो सबसे पहले double click करो, update बटन पर, यह आपका update बटन का click equipment आगया, okay, अब update बटन का code आपने previous form में भी कर रखा है, तो same, मतलब, code हमारे same रहेंगे, तकरीबन, सिवाए आपके store procedure के, और जो भी control के नाम है, तो, देखो try catch बड़ा ज़रूरी है, try catch में आपको सारी चीज़े लिखनी है, तो अभी वापस आते है, admin में, यहाँ पर add add पर आने बाद देखो, अगया, आपने try, catch यूज़ किया है, नहीं किया है, तो क्या करोगे आप यहाँ पर, यहाँ पर लिखो try, ठीक है, और क्या लिखोगे, catch, अब क्या करेंगे, यहाँ पर क्या लिखोगे, exception, ex, right, और आप चाहो तो, यहाँ पर भी देख सकते हो, और exception में यहाँ पर आके paste कर देना, ठीक है, इसका क्या काम है, कि अगर कोई exception आएगा, तो यह जो message box है, वो क्या exactly, वो exception क्या है, उस error को show कर देगा, ठीक है, अब इसके अंदर क्या करना है आपको, यह जो यहाँ से पूरा code है न, यह पूरा code यहाँ से करो, cut, और इसको try के अंदर में लाके paste कर दो, यह, इससे क्या होगा, इससे यह होगा, कि जब भी आपका code में कोई problem होगी, तो यह उसको handle कर लेगा, ओके, अब ऐसे ही हम आते हैं यहाँ पर, अपने, जो हमारा button है, update button, और इस button पर आने के बाद हम क्या करेंगा, यहाँ पर हमने लगा दिया try catch अब हमने यहाँ पर लगा दिया try catch, ठीक है, अब हमारा पहला काम क्या है, कि अगर हमने update button पर click किया हुआ है, तो update तभी होगा, जब आपके, यह जो text box है, ठीक है, इसमें record होना चाहिए, empty नहीं होना चाहिए, सबसे ज़रूरी बात, तो अब empty नहीं हो, तो इसके लिए क् हमारे पास यह वाला if condition है, यह देखो, इसको select कर लो, ठीक है, और यहाँ पर चलो, यहाँ पर आके पहले इसको paste कर दो, तो मैंने बोला if, अगर यह empty हुआ तो, ठीक है, ओके, और इसमें एक चीज़ और सामिल करते हैं, पूछो क्या, इसमें ले लेते हैं, और हमारे पास label है, lbladminid.text equal to, what is this, string.impity, तो मैंने बोला यह वाला भी, जो label है हमारा, ठीक है, यहाँ पर जो label है यह, इस label में आपके admin का जो भी नाम होगा, वो आ जाएगा, select करने पर, ठीक है, तो यह हमने दे दिया, please, internal admin name बगएर बगएर, और अगर, ऐसा नहीं है, यानि कि सारी text box म करना पड़ेगा, ठीक है, अलोडी code यहाँ पर, mention है, update button का, आप उससे देख सकते हो, यह देखो, ठीक है, पहले आपने validation कर लिया, फिर else part में आप क्या करोगे, simply उसको update करोगे, ठीक है, अब update करनी का क्या process है, अपडेट करनी का क्या process है, तो आपको पहले फिर से चेक करन पड़ेगा, कि कहीं, अल्रडी वो नाम उसमें अल्रडी है, और आप फिर से उसको क्या कर रहे हो, update कर रहे हो, तो वो चीज़ आपको देखना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे, फिर से यह वाला code हम copy करेंगे, तो उससे बेतर है कि हम यहाँ पर आजाते है, admin वे, इसकी ज यहां तक, यह मैंने copy कर लिया, और वापस update बन पर आएंगे, इस वाले part में आके हम इसको क्या कर देंगे, paste कर देंगे, ठीक है, तो हमारा यह तो same रहेगा, क्योंकि उसी table की बात हो रही है, already exist, ठीक है, अभी हमारा change होगा, यहाँ से होगा, अभी हमें क्या करना पड़े अब यहाँ पर add था, वहाँ पर क्या लिखेंगे, update admin, update में क्या चाहिए अपने को, अपने को यह तीनों आगे, अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम update लिखेंगे, ठीक है, तो जैसे की update table admin, अब इसमें क्या करना है, set करना है, क्या set करना है अपने को, इसमें set करना है, तो आप user id नहीं कर पाओगे न, set आप user id set नहीं कर पाओगे, मैं इसको दूंगा ही नहीं, because की, just a minute, देखो, यहाँ पर आजाओगे, add the rate, क्या लगाना है, password, ठीक है, यह आपका password होगा, यहाँ पर, फिल फूल नेम है आपका, तो यह बनेगा आपका, full name, equal to, full name, ठीक है, इसके बाद, where, admin id is equal to, add the rate, id, यह देखो, यह आपने कर दे, मैंने क्या किया, की, update करो, admin table, ठीक है, उसमें set करना है, password is equal to password, full name is equal to full name, where, admin id is equal to admin id, ठीक है, तो यह मैंने किया, इसको execute, what happened, अच्छा, हमने यहाँ पर admin id दिया, तो यह भी हम यहाँ रखेंग, इसी को, same, because यह variable कहाँ पर declare है, इसको पता नहीं चलेगा, अब इसको execute किया, perfectly, ठीक है, यह हमारा update का code है, procedure है, ठीक है, तो यहाँ पर आके, हमने यह दे दिया, update का procedure, तो हमने बोला, यह value यहाँ पर आ रही है, अच्छा, अभी हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए, जो को, इस से कोई लेना देना ही नहीं न, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, lbl, हमारे पास जो label है, न, मैंने ब बाकी, admin, record, updated, successfully, ठीक है, record update हुआ, और आपको, यहाँ पर message मिल जाएगा, कि आपका वो, जो भी है, record आपका update होगा, तो हम क्या update कर रहे हैं, user, जो भी होगा, admin, वो अपना password और वो अपना name, यह दो चीज़े क्या कर पाएगा, यह दो चीज़े, वो अपना update कर पाएगा, और एक का मोर करेंगे, कि जब हम update कर रहे हैं, जब से ही हम update कर रहे हैं, तो update पे क्या होना चाहिए, update पे फिर से आपका clear हो जाना चाहिए सब कुछ, तो last में आते हैं, यह अपे फिर से clear कर रखा है, और ये आपका admin, ठीक है, fine, अब उसी तरी के चो delete का करेंगे, तो delete पे क है तो यहां पर क्या हो रहा है सबसे फिले ट्राइच तो यहां पर आओ यह लिखा हमने ट्राइच ट्राइच अब पहला काम क्या है हमें सिर्फ यह देखना है कि जो भी हम डिलीट कर रहे है हमारा क्या है वो lbladminid.text यह क्या नहीं हो does not equal to string.impity यह फिर हम इसको बोल देते हैं equal to string.impity something अगर equal to हुआ तब तो हमें error message देना है अगर नहीं हुआ तो उस case में क्या बोलेंगे हम इसको हम copy कर लेते हैं और यहां पर दाके paste कर देंगे इसमें क्या है please select admin record अगर ऐसा नहीं हुआ नहीं हुआ तो हमें delete ही करना है तो delete करने से पहले हमें क्या करना है एक और चीज करना है कि यह जो dialogue है आपका yes या no का वो आना चाहिए right यहां पर आ जाओ और यहां पर लगा जाओ okay तो यहां पर क्या है this is clrbtn ठीक है और यहां पर क्या है add admin यह है आपका lbl admin id ठीक है और यह वाला यहां से copy करो और यहां से लाके paste कर लो यह देखो यहां पर क्या है lbl आपका admin id है label और यह क्या कह रहा है यह मांग रहा है इंटीजर में तो इंटीजर में हमें देने की जरुरत नहीं है कि यह value where कह रहा है ठीक है तो क्या रहा है do you want to delete तो confirmation आप करोगे ठीक है यहां पर क्या है seller delete यह procedure हम यहां से change करेंगे तो procedure हम बना लेते हैं procedure हम कैसे बनाएंगे simply इसको copy कर लेते हैं और यहां पर हम इसको paste कर देते हैं अभी क्या करेंगे हम यह update से क्या बोलेंगे इसको delete और हमें क्या चाहिए delete होने के लिए स्रिफ हमें user okay user id ही काफी है तो यहां पर क्या लिखेंगे like delete tbl admin where admin id is equal to admin id काम करेंगे so delete from table just a minute like select start from tbl admin अब यहां सब देखोगे क्या है भाई यह कितने record है अब मुझे यह वाला delete करना है तो इसकी जगह पे क्या लिख देंगे हमने लिखा यह और हम क्या करते हैं यह सिर्फ query run run करेंगे तो आपका यह successfully delete हो गया ठीक है देखो तो क्या करेंगे इसकी जगह पे simply हमें add the rate यह कर देना है बस फिर हम इसको select करेंगे execute करेंगे हमारा procedure तयार है यह कर लिया copy और यहां पे लाकर हमें इसको paste कर दिया ठीक है और यह क्या है भाई यह होगा अपना admin id that is admin id first class update पे हो गया lbl ओहो सही है ठीक है तो यहां पर देखो यह कह रहा है अगर yes होगा तो और अगर yes नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा आपका record update नहीं किया जाएगा ठीक है तो अभी हम इसको फिर से करेंगे execute और इस पर हमारा यह perfectly चलेगा सबसे पहले login करते हैं login successfully वापस आते हैं add और यहां पर एक admin add करते हैं तो admin का नाम हम दे देते हैं यहां पे okay यह तो नाम हो गया अब यहां पर उसका admin id तो यह मन दे दिया ठीक है इसका password अब क्या करते हैं इसको add करते हैं अब हमारा काम क्या है इसको delete कैसे करना है कब हम delete करेंगे इसको अब question ही आता है कि जब मैं किसी भी row पे click करूंगा तो उस row का admin id है वह admin id वाले text box में password है वह password text box में यह full name है वह full name text box में आ जाना चाहिए तो उसके लिए क्या होगा यह जो मारा grid view है इसके click पे किसी भी row के click पे ऐसा होगा तो सबसे पहले वह काम करना है तो आपने किया भी था आप यहाँ पर आ जाओ पुराना वाला जो page है आपका form है इसके आओगे event पे चलोगे तो यहाँ पर आपने क्या किया हुआ है click event पर double click करो यह अब इसका code कहां से आएगा तो यहाँ पर already यह code बना हुआ है यह जस्ट सारा code copy कर लो और यहाँ पे लाके paste कर दो दो देखो यह ठीक है तो यह हमारा क्या है यह है LBL admin ID यह सही है और LBL admin ID में admin का ID यह तो सही है उसके बात क्या है आपका txt that is password है ना password में आपका password आजाएगा और आपका क्या है txt admin name में आपका admin name आजाएगा बाकी सारी चीज़े आपको इनकी कोई जरूत नहीं है 01223 अगर आपको लगे यार इस code में हमारा error आ सकता है तो सबसे बेस तरीका क्या है इसमें try catch लगा दू मेरे भाई यह try लगा है catch का option यहाँ पर है copy कर लो और यह लाके यह देखो try catch लगा दिया अब क्या करेंगे यहां से सारा code यहां से हम करेंगे cut इसको हम यहां पर डाल देंगे ताकि अगर कोई भी error बगए तो यह easily उसको handle कर ले अब हम करेंगे successfully यहां पर आते है add admin ठीक है तो अभी हम एक admin edge करने वाले है और इसका हो गया यह admin 123 123 यह इसका password add पर क्लिक किया ठीक है अब यह हो गया अब मुझे रोहन को update करना है रोहन पर क्लिक किया आ गया इसका नाम क्या है रोहन कुमार लाइक ठीक है अब यह कहता है नहीं है मुझे अपना password पर add करना है add the red abc ओके यह तो आ गया फुल नहीं इदर आ गया यहां पर यह आय नाय उससे मतलब नहीं है क्योंकि हम क्या कर रहे है यहां पर देखो हमने यह रखा न रोहन 123 हमें यह ज़रूरी है अब जैसे update पर क्लिक करेंगे please enter valid name and अच्छा इसमें record नहीं जा रहा न तो यह क्यों नहीं जा रहा इसका code हमने लिखा नहीं कहां पर नहीं लिखा यहां पर नहीं लिखा यहां पर इस जगह पर तो इस जगह पर क्या होगा यह जो जा रहा है यह वाला record यह copy कर लो फिर से और इसको एक और बार paste कर दो और यहां पर क्या लिखोगे यहां पर लिखोगे txt admin id ठीक है simple यह अब साहिए यहां पर admin और अच्छा यह देखो अब एक और issue है कि जैसे हमारा page load होना record आना चाहिए तो वो कैसे होगा यहां पर देखो एक function है ना यहां पर कौन सा function यह bind करने वाला ठीक है इसको copy करो और यह जो form है इसके page के load event पर डबल क्लिक करोगे इसका page का load event आजाएगा यहां पर लागे इसको just a minute okay यह देखो अभी हो गया तो page के load event पर लिखेंगे तो जब भी हमारा page load होगा वो function call होगा bind admin और उस function में जो code होगा उसकी help से database से सारा value आएगा और आपके grid view में display होगा तो यह login हो गया अपना और यहां पर क्लिक किया तो admin अभी देखो initially तीन admin दिख रहे हैं अभी मेरे को रोहन का change करना है क्या change करना इसका अच्छा इसमें एक चीज़ और होना चाहिए देखो फिर एक चीज़ और आ गया अगर बंदा यहां पर कुछ type भी कर देता है suppose ऐसे स अगर इसमें टाइप कर दिया तब ठीक है मानलो उसने अगर नाम ही change किया और अगर उसने अपना password चेंज किया अप्डेट पर क्लिक किया, record हो गया update ठीक है अच्छा फिर से रोहन पर क्लिक किया इस बार उसने क्या किया ना इसको इसको empathy कर दिया और फिर उसने क्या किया यहां पर पासवर्ट में कुछ और डिजिट कर दिया, तो क्या कर रहा है, admins record updated successfully, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि हम क्या कर रहा है, हम इसको लेके चल रहा है, यहां पर label में जो rohan123 लिखा हुआ है, हम इसको लेके चल रहा है, ठीक है, अब यह हमें word, update, what happened, क्या हो गया, फिर से click करो, हम क्या change कर रहा है, हम तो password ही change कर रहा है, rohan123, हम यह, आपे click क्या है, और क्या करेंगे, आपे, यह update, तो क्या रहा है, admin ID already exist, right, तो यह दो चेक करना है, अभी यह चेक करना है, इसमें क्यों इशु आ रहा है, अपने को, just a minute, stop, देखो, हम क्या करें, update पे, update पे click क्या हमने, ठीक है, update पे आगे, अब यहाँ पे क्या रहा है, select, admin ID from, tbladmin ID, where, txtadmin ID is equal to, अच्छा, तो अगर देखा जाए, अगर देखा जाए, तो अब हमें इसके तो कोई काम ही नहीं, क्योंकि हम user ID, मतब, admin ID को तो हम update करी नहीं रहे न, तो जब हम admin ID को update ही नहीं कर रहे हैं, तो हमें, तो हमें इस code का कोई काम नहीं है, right, okay, शलो, एक काम करते हैं, update में हमें इसके कोई काम नहीं है, right, यह हमें तब यूज आता, जब हम, अगर हम admin name भी update कर रहे होते हैं, तो अब इसका यूज नहीं है, तो हमारे पार दो रास्ते हैं या तो हम इसको क्या कर दे हम इसको कमेंट कर दे but the best part क्या है बेस्ट पार्ट यह है कि आप इसको यहां से पुरा कट कर लो ठीक है इसके बाहर आके यहां पे इसको पेस्ट कर लो ठीक है and एक चीज और हमें यह लिखना पड़ेगा SQL कमांड यहां पे ठीक है फिर हमें एक यह भी चाहिए इसके बाद okay और बाकी यह जो कोड है यह कोड हमारे किसी काम के नहीं तो इस कोड को हम यहां से रिमूब कर देते है ठीक है okay तो यह तो अभी मैंने इसको रिमूब कर दिया बट ऐसा कोड हमें कभी भी मदब हमें इसकी जूरत आ सकती है तो हम उसको फिर से बना लेंगे अलड़ी हमने इसको दूसरे फॉर्म में कर रखा है तो वहां से आप देख सकते हो ठीक है तो यह हो गया तो अभी क्या होगा अभी कोई इस्यू नहीं आएगा हम पिर से इसकी टेस्टिंग करेंगे तो आप क्या कर सकते हो चीदों को कई बार आप तरह तरह का रिकॉर्ड इसमें इंसर्ट करके आप उसको रन करोगे ना ताकि प्रॉपर जो एक बार रिग जान को का देस्की बार गया तो यहां पर देते हैं ना इक कहरु के यह डे दिया सका पासवर्ड 123 यह हमने सको एड किया है यह एड हो गया ठीक है रहां प्रॉहन पर क्लिक के आ आ गया अभ रहन का पासवर्ड हम चेंज करते हैं तो मैंने बोला आपका अप्डेट हो गया ठीक है अब डिलीट करना है किसी को तो मैंने का संजे को डिलीट करते हैं इस पे क्लिक किया डिलीट पे क्लिक किया तो पहला है कहला है तो पहला है कहला है do you want to delete the confirmation no करोगे तो कुछ नहीं होगा अगर आप no करोगे तो क्या होना चाहिए no करोगे तो क्या होना चाहिए या तो text box clear हो जाए ऐसा भी कर सकते हो आप अपने need के हिसाब से बट अगर आप yes करोगे तो आपका record deleted ठीक है देख सकते हो record आपका delete हो गया तो इस तरीके से आप यह admin का form यहां पर बना सकते हो fine अभी देखो इसमें च्छोड़ता problem क्या है यह देखो तो इस चीज को आपको क्या करना है आपको इसको fix करना है तो fix करने के लिए आप form को select करोगे इसकी यहां पर property पर आओगे तो आप इसको fix करना है यह form border क्या है fix single login और यहां पर यहां के admin अब आप इसको नहीं कर सकते है क्योंकि आपने इसको fix कर दिया तो अभी यहां पर admin को add कर सकते हो तो दोस्तों अभी हम एक form create करने जा रहे हैं जहां से हम क्या करेंगे product को manage करेंगे तो इस form पर हम basically क्या क्या operation करने वाले है number 1 होगा कि ह product को add करेंगे उसके बाद उसको update या edit करेंगे and third one delete करेंगे और फिर last one होगा आपको product को search करना ठीक है ठीक है तो form create करने के लिए source controller पर आएंगे और यहां पर right click करेंगे then आपको add पर आना है और अगर आपने इससे पहले form add कर रखा है तो यहां पर आपको shortcut दिख जाएगा otherwise आप यहां पर जाएंगे new items और यहां के तरू जाके आप add कर सकते हैं form को तो यहां पर आएंगे window form और यहां पर हम form का एक नाम यह हमारा यह form add हो चुका है इस पर right click करेंगे अब इस form की कुछ properties है जिनको आपको change करना है सबते पहले हमें क्याना चाहिए maximize जो है यह हमें button नहीं चाहिए तो इसको false कर देंगे ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है इसका एक icon set करना है तो एक icon set कर देंगे एक और important thing की यह जो है आपका border इसको क्या कर देंगे fixed single अब इसके designing के लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें basically जैसा की हम login पेज पर यह tab यह जो है हमारा group box यह use कर रहे है तो यह ऐसा ही format हम use करेंगे तो सबसे बेतर क्या है कि अगर आपने seller बना रखा है तो seller पर अलोड़ी सार आप इसको क्या करना right click करके आप इसको copy कर लेना ठीक है simply copy कर लो यहाँ पर आके इस पर right click करके यहाँ पर paste कर दो तो जैसे आप group box को paste करोगे तो पूरा design यहाँ पर आ जाएगा इस तरीके से आपको right और आप इसको इस तरीके से कर लो fine आप देखो इसमें हमें क्या चाहि product okay यह ठीक है यह हो गया हमारा अब यहाँ पर क्या करेंगे यह label हमारा रहे गया ही रहेगा क्योंकि यह जो label है इसमें हम जब भी update करेंगे तो उस time पर हमें इसकी जुरत पड़ेगी तो हम यहाँ पर क्या लिखते हैं इसको product ID कर देते है लैल बील product ID ठीक है यह चलो product ID कर अब हमें जो बनाना है design तो सबसे पहले इसमें क्या होगा हमारा इसमें होगा एक ID ID ना भी हो तो कोई दिक्कत नहीं पहले हमारा होगा product का नाम तो इस पर right click करेंगे इसके property में चलेंगे तो text property में आजाओ तो यह आपका क्या होगा product का नाम तो यह होगे आपका product का नाम ठीक है product के बाद आपका यह क्या होगा price and price के बाद यह आपका हो जाएगा इसको भी rename करेंगे quantity और यहां पर यह last वाला हो जाएगा जिसको हम कर देंगे category ठीक है तो क्या हो गया आपका product का नाम हो आगया उसका price आगया quantity आगया और category आगया ठीक है तो यह हम कर देंगे तो इसको हम ऐसे करेंगे पहले हम क्या देंगे हमें product का नाम select करना है and then category आएगा देखो price को हम थोड़ा सा इस तरफ कर देते हैं हमारा क्या आएगा सबते पहले product का नाम आएगा field हमारा product का category एक काम और करेंगे कि थोड़ा सा हम इसको button को नीचे कर देते हैं ठीके ये जो आप देख रहे हो इसको थोड़ा सा हम resize करेंगे नीचे की तरफ इसको विजबर हम ऐसे करेंगे ऊपर product का नाम और उसके नीचे text box ठीके इस तरीके से then इधर आ जाओ category और category के बाद आपका ये आ जाएगा ठीक है अभी category है ना तो category के लिए हमें क्या चाहिए category बिसिकली हमने एक table बना रखा है तो category के लिए जो हम use करेंगे control उसका नाम होगा combo box ठीक है तो category के लिए हम combo box उसको यूज करेंगे क्यूंकि अलड़ी category नाम से तो हमने यह ले लिया यहां पर और इसको कर देते हैं price यह देखो just a minute ठीक है यह हो गया price and then आपका आपका क्वान्टिटी ओके यह हो गया अपना quantity and quantity के बाद क्या हो गया product का नाम category प्राइज quantity और भी कुछ चाहिए नहीं एक minute हम चेक कर लेते हैं और भी कुछ चीज़रती है नहीं ठीक है तो अभी हम क्या करते हैं थोड़ा सा अगर हम इसको पास पास कर लें तो हमारा शायद इसमें यह quantity भी फिट वह जाए तो अभी आप देख पार हो यह कुछ इससरी कुछ डिजाइन हमारा वह जाएगा और जो भी बटन है इन सभी बटन को हम एक कॉर्णर पर रख देते हैं इस तरफ अभी हम क्या करें कि नीची जो एरिया द नेम है ना नेम प्रॉपर्टी आपको वह थ्रहा सा चेंज करना है तो यह आपका हो जाएगा टी एकस टी आपका यह है प्रोडक्ट का नेम ओके और जो यह वाला है यह आपका है कमबो बॉक्स तो इसको क्या लिखेंगे cmb category दूसरा जो है आपका यह क्या है टी एक्स टी प्राइज और जो तीसरा है यह आपका टी एकस टी क्वांटिटी ठीक है एक और पैनल ले सकते हैं जस्ट बिनट यहां पर आएंगे एक हम लेंगे पैनल कंट्रॉल तो यह लिए हमने एक पैनल कंट्रॉल यहां पर ठीक है और यह अब यह जो पैनल कंट्रोल है इसका हम एक background color हम change करेंगे बिच वन आचा चलो अभी के लिए यही लेते हैं और यहाँ पर हमें क्या लेना है तो हम क्या लेंगे एक combo box लेंगे यह लिया हमने एक combo box तो यहाँ पर लिया combo box हो गया और एक हम यहाँ पर क्या लेंगे एक हम label यहाँ पर copy कर लेते हैं इस तरफ और इस label का आपको क्या करना है tax property आपको लिखना है search ठीक है आपको font में आना है font थोड़ा सा आप increase कर दो 10 bold भी कर दोगे तब भी बेतर है यह ठीक है और इस तरफ हम एक button चाहिए हमें just a minute यह जो add button है इसी को copy करके हाँ पर paste कर देंगे और यह हमने इसको यहाँ पर रखा यह जो मारा button है इस button की कुछ properties हैं उनको change करना होगा जैसे कि इसका यह जो color है इसको आपको remove करके कुछ yellow या green सा कुछ लगाना होगा so just a minute मैं देखता हूं कौन सा color है यहाँ पर okay यह color और यहाँ पर हम क्या करेंगे इसका क्या होगा just refresh ठीक है यह ऐसा कुछ great अभी आपका यह बन गया अब हम क्या करेंगे चलेंगे अपने main form पर यहाँ पर आएंगे product पर डबल क्लिक करेंगे न देखो यह देखरो आप इस पर आप चाहो तो इस पर sub menu add product अब add product पर डबल क्लिक करोगे तो इसका click went आ गया अब यहाँ पर हमें क्या करना है हमारे पास जो form है add product ठीक है ap is equal to new add product ठीक है then ap.show dialogue या show कर सकते हो इससे क्या होगा आपका यह visible हो जाएगा ठीक है तो अभी हम इसको एक बार execute करते हैं और फिर हमको UI दिखाते हैं कि कैसे आपको यह दिखाई देगा login करने के बाद आपको यह दिख जाएगा dashboard आप क्या करना आपको product पर आएंगे तो add product इसपे click किया अब यह आ गया ठीक है यह आ गया अब इसको maximize नहीं करते हैं यह सारी चीज़े ठीक है अभी एक काम क्या है जैसे कि यह तो empathy है इसमें record आएगा page के load पे इसमें भी आएग यह सारे buttons हैं यह सारे buttons है आप देख पा रहे हो refresh का यहाँ पर record show हो जाएगा okay so कुछ इस तरीकल scenario हमने बना रखा है इसको तो अभी हमारा पहला काम क्या है कि सबसे पहले तो यह category इसमें आ जाए ठीक है category हम bind करेंगे इसमें page के load event पे ठीक है उसके लिए हमें क्या करना देखोगे तो हमारे पास एक category है ठीक है coffee अब हम क्या करेंगे product से related हमें एक table बनानी है तो हम क्या करते हैं scroll down करते हैं यहाँ पे and last में आते हैं यहाँ पे अब हम बना रहे है table और product के लिए ठीक है यह हमारे पास query है तो इसमें हम use करेंगे यह वाला bracket और यहाँ पे भी हम use करेंगे यह वाला bracket ठीक है अब जरा सा हम अगर table देखें product का तो क्या होगा सबसे पहले होगा product का id जो की integer होगा primary की और यह क्या होगा product id integer होगा मैं चाहता हूँ यह automatically क्या हो generate हो तो that is identity property आप इसका true कर देंगे ठीक है identity 1,1 अगर आप कर दोगे तो automatically इसके identity property 2 हो जाएगी यानि कि product automatically generate होगा तो हमारे पास क्या है product का नाम ठीक है product का नाम यह जो last में है ना इसको हम last में नहीं करते हैं order में रखते हैं ठीक है पहले आप product का नाम लिखोगे then आपको क्या लिखना है product का category id product category id फिर आपक nosotros रखते हैं यहा拌का price का है to nilatt & 9 complete price कर尓तर्ध में और हमारा price का क्या नाम मिंटिज practitioners होगा प्राइस क्या सकते हैं या तो हम कर सकते हैं कि इसकोट हमारा price क्याद में कर दिया कि अगर हमारा प्लाइज क्या plotting नंबर में होगा टब यह चल लाएगा घर चंधित आपकर और अब आप इसमें कुछ और एड करना चाहते हो तो भी अब दे सकते हो जासे कि डेट वगरा दे सकते हो किस ने क्रेट किया और भी बहुत सारी चीज है तो अभी हम सिर्फ बेसिक साब एक क्रेट कर रहे हैं आपको एक एडिया हो जाए कि कैसे आपको बनाना है तो अभी क्या करेंगे यह मैंने इसको किया एक्जेक्यूट तो हमारा यह क्या बन गया हमारा यह टेबल यहाँ पे रेडी हो चुका है तो इसको हम सेब कर लेते हैं अभी के लिए वपस चलेंगे विजयो स्टूडियो मे अभी हमारे पास यह फॉर्म आ गया अब हमारा पहला काम क्या है कि जैसे यह पेज लोड होगा ना तो सबसे पहले आपको कहना फॉर्म पर डबल क्लिक करना है इसके पेज के लोड बेंट पे अब हमें कुछ चीजें फिक्स कर लेंगे जैसे की कनेक्शन का कोड तो पेज पर किया है वीग कोड पे आ जाओ तो सबसे पहले आप यह लिखते हो ठीक है यह कॉपी कर लो सबसे पहले यहां पर ओके पर परफेक्ट यह हमारा पेज का लोड बेंट है पेज के लोड बेंट पे हमें क्या करना है एक एक फंक्शन बनाना पड़ेगा जिसको लिख कोड बाइंड करेंगा डेटाबेस से तो इसको कैसे क्रियेट करेंगे यहां पर आजाओ यह दिख रहा है इस पर क्लिक करो यहां पर आएगा जन्रेट मैथेट इस पर क्लिक करो यह मैथेट हुआ यह वाला कोड आपको रिमूब कर देना इसकी जूरत नहीं क्योंकि यहां यहां पर हमें क्या करना है यहा पर लिखना है जिसकी HELP से हम इसको BIND कर सके तो इसको BIND करने का क्या Code है हमने कहीं पर कहीं पर खुकत हूं बाइंद किया था एक बार चिक करते हैं व्यूकर चमी चार रहा है form का load event यहाँ पर यह तो fix कर दिया आ रहा है या नहीं आ रहा अच्छ ठीक है fine यहाँ से नहीं आ रहा तो अभी क्या करेंगे हम तो घर product पर आगे अब यह product page का load event है अब यहाँ पर हमें code लिखना है ताकि हम क्या कर सके record को bind कर सकें ठीक है तो अगर आपको यह seller page याद होगा इसमें हम bind किसे कर रहे हैं यह हम कर रहे हैं किसको हम bind कर रहे हैं यह जो हमारा drop down है sorry जो हमारे grid view है grid view में record आ रहा है तो grid view को bind करने के लिए जो हमने function use किया था न वही function यह bind seller तो पहले हम इस पर चलते हैं ठीक है इस function पर आ जाते हैं अब इस function पर आओगे तो आपको क्या देखिए आप क्यों क्या मिलेगा यहाँ पर यह वाला code मिल जाता है आपको record को bind करने का तो यह पूरा code copy कर लो फिर से product पर आ जाओ और यह bind category में आके paste कर दो ठीक है यह हमने paste कर दिया आप देखो अब इसमें क्या है हमारे पास grid view 1 तो है पर हमें grid view 1 में record bind नहीं करना और हमारा जो bind का query होगा यह query different होगा हमें कहां से bind करना है हमें bind करना है category से क्या लिखेंगे category के लिए select star from tvl category ठीक है तो पहले एक बाद चेक करो कि category में exactly क्या-क्या record है यह है अब select star मत यूज करो star यूज करने से बहतर क्या है सबसे best क्या है कि आप simply वो column का नाम mention कर दो जो column आप चाहते हो record में result में ठीक है तो हमने बोला category name हमें यह दो चीज़े चाहिए यह यह from table ओके यह हमें दो चीज़ चाहिए अब इसको क्या कर दो आप इसमे orderby आप कर सकते हो यापिर क्या कर सकते है के orderby कर माइन कर सकते हो तो अभी हम क्या करेंगे यह use करेंगे बट इस से best क्या है आप क्या बना दो procedure बना लो तो हम क्या करेंगे, create procedure, इसका नाम क्या करेंगे, get, that is sp get category, ठीक है, यह हमारा बना procedure, यह क्या होगा, as, begin, end, end, go, यह करना है, अब इसमें क्या लिखना है आपको, इसमें आपको लिखना है, set, no, count, on, ओके, यह आना है, और यहाँ पर यह query आपको paste कर देनी है, simple सा, यह देखो, और यह बन जाएगा आपका, यह procedure जिसकी helps आप क्या कर पकोगे, यह category को आप, जब यह execute करोगे, इसको select करो, execute करो, तो simply आपको यह record, return कर देगा, ओके, तो हम क्या करेंगे, अभी यह हमारा procedure है, इसको हम copy कर लेते हैं, और यहाँ पर जो हमने proper यह लिखा हुआ है, इसको, यहाँ पर इसकी जुरूती नहीं है, तो यहाँ पर simply क्या करेंगे, अपना procedure का नाम यहाँ पर देदो, ठीके, और इसमें हम एक चीज़ और करेंगे, मतलब यहीं भी कर सकते हैं, cmd.command type is equal to command type dot, क्या होगा, store procedure, यही करना आपको, और कुछ नहीं करना, simple सा, यह आपका काम हो जाएगा, अभी तो record हमारा कहाँ पर जा रहा है, यह जा रहा database में, तो हमें यहाँ पर नहीं दाना है, इसको record, तो यहाँ पर हमें क्या क क्या करेंगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लिखना है, आपको cmd, यानि कि combo box category, ठीक है, यहाँ क्या आपका, combo box category है, dot आपको क्या लिखना है, data source, यह देखो, ठीक है, category dot, अब हमें क्या लिखना है, इसमें, display member, ठीक है, display member, क्या display करना है, भाई, हमें display करना है, एक मिनट आप simply ये query open करो, क्या display करना है आपको, आपको display करना है name, ठीक है, तो name paste कर दिया, और ये, इसके बाद क्या, cmb, category. आपको लिखना है, value member, ठीक है, दिखाई क्या देगा, combo box में, category का नाम, और ये आपका होगा, category का id, यहां से आपको, category id, आपको ये चीज़े चाहिए, और यहां से आपका bind हो जाएगा, successfully, ठीक है, तो अभी हम इसको save कर लेते हैं, ये सारे चीज़ सही दिख रही है अपने को, और फिर हम इसको करेंगे, execute करेंगे, और इबर चेक करते हैं, कि क्या हमारा जो combo box से उसमें data आ रहा है या नहीं, database से, क्लिक करेंगे product पे, ये page हमारा आ चुगा है, अब यहां पर देखो, category में आपको क्या दिख रहा है, coffee, तो अभी हमारे पास एक ही category है, तो अभी हम category को बनाएंगे, category को कैसे बनाएंगे, simply आप add पे आओ, category पे, अब यहां पर आपको category आड़ करनी है, तो category आप, यहां पर क्या कर सकते हैं, इसमें, लाइक है, अभी आप देख पार हो, यहां पर बहुत सारी category हो चुकी है, तो अभी हम इसको close कर देते हैं, वापस चलेंगे product वाले form पे आएंगे, तो जैसे product आएगे, तो यह हमारा आ गया, अब यहां पर देखो, category के अंदर आप देख पार हो, अब ज़र चीज़ आ रहे हैं, यहां पर आजाओ, यह जो add button है, इस button पर चलेंगे, इस button पर add का code हम करेंगे, अब add का code करने के लिए हमने आपको बता रखा है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर validation करना है, तो validation के लिए हमें क्या important है, यह product का नाम भी important है, category भी important है, औ आपका price और quantity भी important है, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, हम सबसे पहले perform करेंगे अपना validation, तो इस पर करेंगे double click, यह double click हो गया, हम क्या लगाते है, try catch लगाते हैं, ताकि कोई भी error यहां पर यह paste कर दिया, ठीके, क्या हो गया, try catch, ठीके, तो try में हम वो code लिखेंगे पूरा अपना और अगर उसमें कोई error आया, तो catch में आके, उसे क्या कर देंगे, print कर देंगे, अभी वापस से आपर आजाओ, यह क्या है, add button, add button पर double click करो, तो हम यह use करते हैं, यह वाला, ठीके, यह वाला, तो iffills और last में क्या आता है, अपना, यह आएगा अपना iffills, यह देख यह हमारा है, और यहां पर दाके paste कर देंगे, यह सारा code हमने paste कर दिया, अब हम एक एक करके, यह हमें जो code paste किया है, इसको हम सुधारेंगे, ठीके, तो हमारा बटन है, add button, add button पर click किया, तो हमने try catch लिख दिया, try catch आपको समझ भी आगा, number one आगे, आपका if condition, if condition में क्या है, मैंने बोला कि भाई, अगर हमारा txt product name, क्या है, txt product name, क्या हो, equal to equal to string dot empty, ठीके, यह हो जाए, तो यह हम यहां पर paste कर देंगे, यह देखो, ठीके, फिर यह है, please enter product name, ओके, यह आपका product name आगया, सही है, so, यहां पर हमारा जो दूसरा text box है, text box हमारा क्या, price, तो price क्या होगा, यह आप जो देख रहा हो, इसको हम क्या कर लेते हैं, इसको copy, यहां पे इसको paste कर देंगे, ठीके, तो देखो, कभी भी हमें क्या करना, price को हमें क्या नहीं करना, हमें यह नहीं करना, और इसमें एक औ चाहिए यह greater than zero होना चाहिए न पर zero भी हो सकता है कुसी का price तो हम वह भी कर सकते हैं तो इसको यहां से cut कर देंगे यहां पर क्या लिखेंगे convert.toint32 इसमें दिया हमने यह क्या होना चाहिए greater than यह equal to zero यह देखो अब इसमें दोनों हो जाएंगे मतलब यह inputty नहीं होना चाहिए और उसके बाद जो भी हम enter करेंगे न वो zero से बढ़ा होना चाहिए फिर हम क्या करेंगे यहां से इसको हम ओके यह हो गया और चाहे तो हम यहां पर एक और हम बना सकते हैं यह वाला same copy करो और यहां पर paste कर दो ठीक है इस बर हमारा क्या होगा txt quantity ठीक है फिर quantity भी हमारी क्या होना चाहिए जीरो से बराबर या जीरो के जीरो हो या जीरो से बराबर मतलब माइनस ना हो क्या देख मतलब यह है कि माइनस ना हो ठीक है यह हो गया अब यहां product हमने select किया है ठीक है कहीं वो हमारा database में already available तो नहीं है तो हमें वो चेक करना एक बर ठीक है डूपलिकेसी तो वो हम कैसे चेक करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले अपने को क्या बनाना है अपने को एक procedure बनाना होगा ठीक है प्रसेजर क्या है मैं बताता हूं यहां पर इसको आप करो copy थोड़े देरे के लिए हम हटा देते हैं इसको यहां पर लगा यहां पर आपकेस को पेस्ट कर दो सबसे पहले सर्च करना है अपने को सर्च करना है क्या सर्च करना है केटेगरी सर्च करनी है तो अपने को जो सर्च करना है वो सर्च करना है एड देरेट केटेगरी नेम एनवर कैल ठीक है दूसरा अपने को क्या देखना है एड देरेट अपने को सर्च करना है न भाई वह सर्च करना है किस टेबल से प्रोडक्ट वाले टेबल से सो सलेक्ट स्टार फ्राम टीवियल प्रोडक्ट इस वाले टेबल से सर्च करना है जो हम डूपलिकेट देखेंगे डूपलिकेट हम कौन से टेबल में मैच करेंगे to product quality तो जो भी हम product अड्ड करने जा रहे हैं अगर वह already database में है हाँ यह यही दो चीज चाहिए price से मतलब नहीं है price तो same हो सकता है ना किसी दो product का पर suppose अगर हम यह already product added है हमारे पास तो फिर हम क्या करेंगे हम user को देंगे कि भाई यह product हमारा already added है ठीक है तो यह चीज और as begin तो इसकी जरूरत है क्या set no count ठीक है अब यहां से क्या करना है अपने को कुछ भी ले लेते हैं suppose करते है product name okay so product name मान लो की अभी के लिए हमने यह ले लिया product name और यहां से यह copy कर लो और इसको क्या करेंगे table okay not a check product duplicate product ठीक है इसका नाम क्या करेंगे store to the check duplicate product नाम हो जाएगा ठीक है यहां से क्या करना है अपने को select करना है product का नाम और इसमें लेगेगा where condition so where where at the rate sorry where आपका क्या है product product name equal to at the rate product name ठीक है and what is this product category यह देखो okay so product category product category तो यह हमारा बन गया procedure तो इसमें क्या होगा हमें पास करना है product का नाम और product का category और यह दो चीज़े पास करेंगे तो यह हमें एक record देगा तो अगर यह true हो जाएगा तो आपको product का नाम आ जाएगा तो अगर एक भी record आता है तो इसमें की आपका जो आप आप जो इंटर कर रहे हो वो अलोड़ी database में हमारा है तो यह हमारा दूब्लिकेट चेक करने का जो प्रोसीजर है हमने बना लिया प्रोसीजर बिसेकली क्या होगा आपका अगर आप query लिखोगे इसके लिए तो query run करने में थोड़ा time लगेगा पर procedure आपका बहुत जल्द execute होगा तो इसलिए हम क्या बनाएंगे प्रोसीजर बनाएंगे ताकि हमारा जो execution हो फास्ट हो ओके अब यहाँ पर हमने दो चीज़े दिये दखी है इबर query में आजाओ query में आओगे तो पहला चीज़ क्या है product code sorry product name तो आपका जब भी product का name है तो यहाँ पर आओ यहाँ पे paste कर दो so this is product name अब product name कहां से आ रहा है इसके लिए कौन सा text box है अपने पास so txt product name यह दे दिया और इसी को एक बार copy कर लो copy paste क्यों कर रहा है क्योंकि यहाँ पर एक और है na product category id ठीक है अगर आपको confusion है तो यहाँ से यह copy कर लेना और यहाँ पर आके इसको paste कर देना है यहाँ ठीक है और यहाँ पर क्या है अब हमारा जो यह है यह क्या होगा यह होगा cmb category.selected value करोगे तो आपका जो category का id होगा वो आपको मिल दाएगा find k and एक चीज़ और हमें करना है क्या है वह होगा है कि हमें यहाँ पर एक चीज़ और लिखना है जो हमारा यह cmd.command type होगा equal to command type.store procedure ठीक है यह बस और उसके बाद अभी देखो clear function तो हमने बनाया नहीं है तो clear function बना लेते हैं clear function में यहाँ पर आजाओ और generate करो इसको clear function created और इसमें हमें क्या करना है सबसे पहले हमारे पास जो txt name है इसको क्या कर देना है clear कर देना है what is this bind seller not a bind seller जो यहाँ पर bind seller है bind product कर दो इसको bind product list करो इसका नाम ठीक है और यह हम क्या करेंगे इसको generate करेंगे इसको भी यह आ गया bind product list ओके तो जहाँ जहाँ भी seller है इसको copy कर लो इस पूरे code में जहाँ जहाँ seller है वहाँ इसको paste कर देंगे तो बस यहीं पर है यह तो अब ज़रा से starting से आते हैं यह validation का काम हो गया और यहाँ पर हमारा हो रहा है कि duplicate record को search करने का काम तो अगर हमारा यहाँ पर execution true हो गया और अगर यह condition true हुई ठीक है अगर condition true हो जाएगी तो आपका यहाँ पर not a seller product name होगा ना ठीक है अगर execute हुआ ठीक है अगर execute हुआ और यहाँ पर result में कोई value आ गई तो यहाँ पर कह रहा है कि result की value अगर null नहीं है हाँ ठीक है record है तो null नहीं है true तो it means की product name already exist ओके fine और अगर record नहीं मिला यह भी null है और यह भी null है condition false तो else में आएगा अब यहाँ पर क्या करना है हमें insert का code बनाना है product को insert करने का procedure बनाना है ठीक है तो हमें वो बनाना है procedure तो सबसे पहले हम आज आते हैं same यही हम कर लेते हैं पहले तो यह हम execute करेंगे just a minute okay अब हम क्या करेंगे same यही copy कर लेते हैं ठीक है और यहाँ पिला के इसको paste कर देते हैं अब हमें खर हमारा जो यह है यह है यह हमारा की insert sp insert product right तो हमारा product name तो आई रहा है यही आई रहा है और एक और बनाएंगे add the rate यह क्या है हमारा product का price यह क्या होगा decimal यहां पर क्या हट कि यह वाली value जो है यह वाली value यहां से copy करो और यह वाली value लाकर यहाँ पर paste कर दो ठीक है same चीज़ है वही तो यह देखो ठीक है product category हो गया what is product price यार product price है प्रोडक्ट है तो इसको अब सुधार हो product price है फिर क्या है product quantity okay सही है तो insert into table इसमें क्या रहे value जहां से आ रही तो कौन-कौन से column में value आ रही तो यह product name में यह वाली value store होगी और category में यह वाला value store होगा और आपका जो quantity है उसमें यह वाला value store होगा तो यह आपका बन गया procedure तो अभी क्या करना है simply इसको करो execute यह देखो और यहां पर ठीक है क्योंकि यहां से insert करने जा रहे इंसर्ट लिखेंगे यहां पर अब हम जब यहां पर लिख रहे हैं तो अब यह जो parameter होगा यह क्या होगा आपका product name होगा जो दूसरा parameter होगा वो क्या होगा आपका product category id होगा और जो अगला parameter होगा वो क्या था price था तो product price और जो last one है वो क्या है आपका product qty यही था एक बार अब चेक कर लो query में आ जो last one qty ठीक है तो यह parameter set होगा अब इनकी value कहां कहां से आ रही है तो value एक बार आप चिक करो यह आएगा आपका txt product name से आ जाएगा अब जो category है वो integer में आएगी right category value integer में आएगी बार इससे पहले क्या करना है आपको यहां पर simply आपको लिखना है cmb combo box category.selected value यह रहा selected value अब आगे आपका यह price होगा आपका decimal में तो क्या लिखेंगे convert.to decimal कर दो ठीक है अब यह लगाओ इसमें bracket यह price कहां से आ रहे txt price से आ रहा dot text और दूसरा same इसी वे में quantity है तो इसको भी convert करेंगे integer में क्योंकि quantity क्या होगी integer में so int 32 bit और इसमें क्या आएगा आपका txt quantity dot text ओके यह देखो सही है तो यह हमारा store procedure है यह parameter है यहां पर अगर यह सब कुछ सही होगा तो यहां पर क्या आएगा आपका जो भी product होगा product inserted successfully और अगर ऐसा नहीं हुआ तो यानि कि आपका record तो आप इसका else part भी बना सकते हो जहां पर आप दे सकते हो कि आपका record save नहीं हुआ ओके तो बस इसको हमने कर लिया है save right और यह है हमारा क्या grid view को bind करने का काम तो bind करने का काम जो है तो एक पर हम दिखाते हैं आपको यहां पर आजाओ जब आप add करोगे तो bind seller इस पर चलते हैं go to definition bind seller और यहां पर आके यह वाला code copy कर लो पूरा यह code मैंने copy किया उपर से चलेंगे यहां पर अभी देखो यह हमने बनाया था ना bind product करके तो यहां पर यहां पर पेस्ट कर देंगे अब यहां पर simple से क्या लेखना आपको यह table का नाम चेंज कर दो बस ठीक है product यह हुई ना बात बाकी सारी चीज़े सही है अब जरा सा इसको execute करते हैं और हम देखते हैं कि क्या हमारा जो product है वो add हो रहा है यह नहीं हो रहा यह page आ गया product पर चलते है add product ठीक है तो अब इसमें से ठीक है यह ले लिया इसमें क्या होगा quantity क्या होगी अच्छा quantity क्या होगी तो अभी देखो अभी इसमें आप हर तरह के category आप सामिल नहीं कर सकते हैं क्योंकि अब जो fruit है fruit को केजी में देना है तो कैसे आप दोगए या फिर हम यह कर सकते हैं चलो ठीक है मैंने बोला बया quantity कितनी एक एक यानि एक किलो के हिसाफ से चलो अब add पर क्लिक किया और यह insert हो गई insert हो गई विल्कुल सही यहां पर देखो mango आपका है what is this what is this this is product category id यहां पर 8 दिखा रहा है अब यह 8 क्यों दिखा रहा है this is the problem यह 8 क्यों दिखा रहा है क्योंकि हमने क्या select किया हमने select किया था fruit right हमने select किया था fruit तो एक बार क्या करते हैं पहले database open करते हैं यह किया database अब database में क्या करेंगे हमारे पास क्या है इसकी जगह पे यह इसकी जगह पे जहां पर product की category है न पहले हम यह paste करेंगे फिर यह paste करेंगे और यहां पर क्या लिखेंगे अब जरा सा ध्यां से देखना यहां पर आजाओ execute करो हमने दिया था fruit fruit का category id क्या है 8 अब जरा सा product में आजा product में आओगे तो product में देखो हमने एक product add किया जिसका category क्या है 8 तो मैं चाहता हूँ 8 तो है समझ गया category id दिखा रहा है उसरे पर मैं चाहता हूँ यहां पर हमें application में जब हमारा application रन कर रहा हो तो यहां पर क्या दिखे यहां पर हो दिखे category का नाम शो करें उसके लिए हमें एक procedure बनाना पड़ेगा मेरे भाई जिसकी help से हम क्या कर पाएंगे हम bind कर पाएं अपने तो हम एक बनाते हैं procedure procedure हम कैसे बनाएंगे suppose करो यह हम insert का copy कर लेंगे insert का copy कर लेते हैं यहां पर इसके just list नीचे यहां पर क्या करेंगे sp inner join tbl category list as इसका नाम देते हैं t2 मतलब table 2 फिर क्या होगा on t1 dot जो भी इसका category id है वो किसके t2 dot category id के बराबर होगा तो हम क्या है पर search कर रहे हैं हम search कर रहे हैं अब यहां पर हो यह बदल जाएगा यह क्या होगा t1 table 1 का product name वाला column और हम यह नहीं चाहिए यहां पर हम क्या लिखेंगे t2 dot category name ठीक है और यह क्या हो जाएगा आपका table 1 का price वाला column and table 1 का price वाला column ठीक है यह बन गया आपका और जब अगर आप यह run करोगे तो आपको क्या मिलेगा इसका क्या है fruit fruit है उसका category अच्छा यह चीज़े इसमें एक चीज़ और होगी क्या होगा order by t1 dot product name comma 2 t2 dot category name asc ठीक है अब क्या होगा यह execute करो इसको right तो अगर multiple होगे record तो क्या करेगा वह इनके alphabetically order पे उनको arrange करेगा तो यह बना आपका एक और procedure इसको correct execute यह किया मैंने इसको execute आप क्या करेंगे यह procedure copy कर लो सही है अब यहाँ पर आजा अपने functions में इसको stop कर दो पहले ठीक है तो हम क्या करें bind कर रहें तो यहाँ पर लाके इसको paste कर दो यह यह मैंने इसको paste कर दिया अब हमने यह तो क्या लिखा procedure लिखा जब हमने procedure लिखा तो एक line होती है यह वाला यह line copy कर लो simply कि हमें बताना पड़ेगा कि भाई जो हमने कि हमने यहाँ पर जो query pass की है वह हमारा procedure है तो इससे confirm हो जागा कि हमारा procedure है वह by default text होता ही है तो text के लिए हम नहीं लिखते पर अगर हम procedure pass कर रहे हैं तो हमें यह लिखना पड़ेगा ठीक है यह चीज हो गई परफेक्ट है कोई भी error आएगा तो इसको handle कर लेगा easily और आपको पता भी चलेगा अगर error कोई आता है तो ठीक है अब जब भी एक और कर देंगा इसको हम page को load event पे call करेंगे ठीक है page, load event तो पहले यह हो जाए फिर यह सही है perfect अब क्या करेंगे इसको execute करेंगे अब यहां पर टीक है category name क्या दिखा रहा है fruit दिखा रहा है तो इस तरीके से आप इस चीज को बना सकते हो इस तरीके से और यहां पर प्राइस आप देख पर आपने क्या लगा था decimal लिए था आपको यहां पर डाट दसमलों के बाद 2 डिजिट मिल जाता है decimal के बाद आपको 2 डिजिट यहां पर देखने को मिल जाएगा तो इस तरीके से आप यह बना सकते हो तो वह रिकॉर्ड यहां पर आजाएगा फिर अगर हम अपडेट डिलेट करना चाहते हैं तो वह हो जाएगा तो इनिशली क्या हो सिर्फ एड बटन दिखाई दे बाकि यह दोनों बटन क्या हो हाइड हो तो यहां पर आजाओ और हमने क्या लिखा था बटन के यहां पर आओ इस पर करो डबल क्लिक तो अभी क्या चाहिए अपने को यह सारे चीजे कर लो कॉपी और हमारे पास यह जो है यहां पर पेस्ट कर दो तो यह क्या हो जाएगा यहां यहां पर आदात हहिन फटन के लिख़े हैं सिहां कि यह प्लीकेट तो नहीं हो रहे हैं तो यहां पर लगाना है try and catch यह देखो हो गया अब हमें क्या करना है सबसे पहले हमें validation apply करना है validations के लिए हमने अल्ड़ी यह जो है ना add button add button का पूरा का पूरा code copy कर लो अब simply यह add button का पूरा का पूरा code copy कर लो यह देखो तो यह add button का code किया मैंने copy वापस से आ गए हम update button पे यहां पे लाके यह try के अंदर हम यह पूरा code paste कर देंगे ठीक है और अभी हमें इसमें क्या क्या चीजे चेक करनी है अब देखो सबसे पहले हमें क्या करना है इससे पहले हमें क्या चाहिए हमें चाहिए हमारे पास एक है lbl lbl product dot text यह क्या नहीं होना चाहिए था यह अगर equal to equal to null हुआ and ठीक है इस तरीके से तो मतलब please enter product id and name ठीक है यह दो चीजे ऐसे हो गई क्योंकि हमारा जो id होगा इसी id के सबसे हम क्या कर रहे है update कर रहे है उसको and then हमें क्या करना है उसके बाद हमें यहाँ पर चेक करना है ठीक है duplicate हमें चेक करना है अगर duplicate होगा तो name is already exist ठीक है तो यह दिखा देगा और अगर नहीं होगा तो हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पर update करना पड़ेगा तो यहाँ पर simply आपको क्या करना है update का code लिखना है इसको क्या करोगे इसको यहाँ से remove करो अब हमें update के लिए procedure बनाना है तो simply क्या करोगे product में insert कर रहे थे insert वाला procedure कापी कर लो यह रा insert का procedure तो इसको किया मैंने copy insert के procedure के बाद क्या करना है आपको नीचे आजाओ और यहाँ पर लाकिए इसको paste कर दो जो भी copy किया है इसको क्या करेंगे update procedure बना देते हैं ठीक है update product अब update करने के लिए हमें एक और चीज़ा है जोकी होगा product id क्या है integer price just a minute हमारे पास यह category product का है ठीक है update के लिए बना रहे है product id हो गया product name हो गया product category id हो गई product price हो गया quantity हो गया तो यह update कर रहे है अब इसमें क्या लिखेंगे इसमें लिखेंगे हम update product इसमें क्या करना है set क्या करना है अपने को product name is equal to add the red product name यह set करना है then आपको यह set करना है product का price है इसका copy कर लो at the rate project price कर दो and quantity का भी same way से ही ठीक है और बाकी सारी चीज़े यहां से delete कर दो यहां तक इसके बाद आपका आएगा where, where के बाद क्या आएगा आपका product id equal to at the rate product id ठीक है यह आपका बना procedure good तो यह हमने दे दिया कि आपको क्या करना यह करना है यह सारी चीज़े अप्डेट कर दी है जहां पर condition क्या है update का यह आपका id तो simple आप यह copy कर लो execute तो यह हमारा update का store procedure को copy किया और यह आपको यहां पर लाके paste करना है ठीक है अब बाकी सारी चीज़े सेम है इसमें एक extra चीज आएगी जो की है यह line copy कर लो एक यह line किया copy एक extra चीज आएगी अपनी इसको paste कर दो ठीक है अब यहां पर क्या लिक हो कि product का id लाइक अब यह कहां से आएगी यह आएगी आपके lbl product id से आएगी ग्रेट और अगर सब कुछ सही रहा तो product updated successfully और आपको क्या करना है और अगर आप चाहते हो कि जब हमारा record इंसर्ट ना हो तब भी हमें कुछ message आए तो यहां पर इसका illness में बना रहे ऊसमें आप कई लिक दोगे की आपको जो भी следकी अगर चाहते हो जब updates ना हो तो इसकेस में हमें 1 emails show करें तो simply इसका eles बना लेना और ऋख Mix result में जिक हो कि यह और यहां पर पेस्ट कर्तक्रें क्या करना यहां पर अपना errormn massage दे लेना कि update इस तरी के साथ एक error में से दे सकते हो, जब यह fail हो जाएगा उस condition में, तो यह हमने save कर लिया, अब यह काम और करेंगे, हम क्या कर रहे थे, हम इस grid view के click पे, इस grid view के click पे क्या था वो code, यह हो गया, add button का, clear का हो गया, यह update का हो गया, यह है अपने पास delete का हो गया, bind तो हो गया है, next है यह वाला, यह वाला code, तो यह वाला code क्या है, इसको copy कर लो, यह पूरा का पूरा code copy कर लो, यह कब है, grid view के click event पे, अज़ाओ, product पे grid view select करो, इसकी property में चलो, और इसके event पे click करना, scroll करके आना, आपको मिलेग क्लिक, यह रा click, अब इस पे क्या करो, double click करो, event generated हो गया, ठीक है, event generated हो गया, अब यहाँ पर भी आप क्या कर सकते हो, इसको paste करते हो, यह वाला, यहाँ पर क्या है, lbl product था, तो यह कर दे ना, बाकी सब सही है, और यहाँ पर क्या है, lbl product ही है, okay, so 0, अभी यहाँ पर start होग अब अपना यह, txt product name, just a minute, txt अपका product का नाम आगया, and then, अगला क्या है, txt category आएगा, category इसमें नहीं आएगा, category किसमें आएगा, बाबा, category आएगा, आएगा, cmb, category dot, selected text, okay, जाएगा, and then, आएगा, txt price, जाएगा, price, और फिर, आएगा, txt quantity, okay, जाएगा, आएगा, txt quantity, okay, जाएगा, आएगा, txt quantity, okay, सही है, 0, 1, 2, 3, and 4, इसको मैंने कर लिया, save, यह होगे, login, simply product पर क्लिक किया, यहाँ पर आगे, अब देखो, यहाँ पर तो देख रहा है, suppose, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, oh my god, what happened, okay, देखो, error आ रहा है, error आ रहा है, just a minute, यहाँ आ गया, error क्या आ गया, कि आपका जो out of range है, index out of range, क्यों भ यहाँ पर आजाओ, तो हम यहाँ पर क्या नहीं दिखा रहे है, हम यहाँ पर product ID नहीं दिखा रहे है, ठीक है, तो product ID नहीं दिखा रहे है, जिस वज़े से क्या हो रहा है, कि वो हमें error दिखा रहा है, क्यों दिखा रहा है, कि आपका क्या है, product ID तो आप दिखा ही नहीं जा करेंगे अपडेट हो गया select वाला ठीक है get यह न सलेक्ट है तो यहाँ पर क्या करेंगे एक कॉमा लगाओ इसके बाद यहाँ पर क्या लिखो t1.product.id ठीक है यह लिखो अभी क्या करोगे इसको अब इसको न देखो यह तो create कर लिया तो अब क्या लिखेंगे alter लिखेंगे update हो गया okay इसको मैंने save कर लिया ठीक है अब क्या करते है अब वापस चलेंगे वीडियो स्टूडियो में सही है अब इसको करते हैं execute है ही नहीं out of bound range के बाहर है value ठीक है अभी कितने होगे 0,1,2,3,4 अगर आप 0 से count करोगे तो यह 0 को हो गया यह column 1 हो गया column 2,3,4 तो कह रहा कि column 4 exist ही नहीं कर रहा है इसलिए out of bound तो अगर मैं यहापर क्लिक करूँ तो अब देख पा रहे हो देखो इसका क्या हो गया यहापर यहापर आगया वारे को यह एक category जो 2 दिख रहा है that is your product ID इसका नाम है यह यह क्या है इसका what is this mobile के साथ okay not mobile ना यहाँ पर देखो थोड़ा सा यह अभी इसको बनाना पड़ेगा क्योंकि अलोडी में mobile भी दिख रहा है तो अभी हम क्या करेंगे इसको हम क्या करेंगे just a minute वापस चलेंगे SQL Server में देखो अभी यहाँ पर हमें क्या चाहिए category नेम हो गया एक कॉमा लगाएंगे इसके बाद क्या चाहिए t1.product category id ठीक है यह हो गया इसको करो अल्टर और यह अपने क्या execute ठीक है इसको save कर लो वापस आप आओगे यहाँ पर तो अब अपने को क्या करना है 0 1 2 3 4 5 0 ठीक है 1 ठीक है यह 2 नहों कि यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 3 यह 3 नहों कि हो जाएगा 4 और यह 4 नहों कि हो जाएगा 5 क्यूंकि हमने एक extra column इसमें add किया हुआ है तो अब जब यहाँ पर यह करेंगे तो यह क्या होगा बाट इस इस is selected value यह देखो अभी मैं बता रहा हूं ठीक है लिस्ट जिसकी value 3 होगी वो इसको select कर लेगा by default तो चलो फिर से इसको execute करेंगे प्रोडक्ट ठीक है मुबाइल पे क्लिक किया तो मुबाइल आ गया फूट पे क्लिक किया तो फूट पे आ गया एक्जटली हो गया रहा है यह जो आप देख रहो हूं यह प्रोड़क्ट आईडी तो यह जो प्रोड़क्ट आईडी है ना तो इसको हम चेंज करेंगे अब यहां पर देखो यह इसका कॉलम कैसे चेंज करेंगे तो यह हम क्वेरी के थुरू भी कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं एक बार देखो simply इसको चलने दो यहां पर आजाओ और इसको क्या करोगे अभी हम फिर से इसको alter करेंगे और यहां पर गया है यह जो यहां पर प्रोड़क्ट केटेगरी आइडी है इसको क्या करेंगे इसको करेंगे as category id ठीक है और फिर इसको क्या करेंगे execute करेंगे इवापस आएंगे अपने अप्लिकेशंस में फिर से हांपी क्लिक करेंगे फिर से ये पिंस पर क्लिक किया तो इस पर क्या है crunchy ID शो कर रहा है तो अब अगर mango पर क्लिक करोगे तो Anatие fruit क्तेग्री क्या है इस पर क्लिक क्या यह क्या है laptop category का है ठीक है इस पर क्लिक किया यह category का है अब जैसे कि हमने क्या किया है यहाँ पर आगे तो हमने इसको rename करना है तो मैंने बहुता आशूस मैक्स ठीक है अब प्राइज भी मालो हम 2000 बढ़ा देते हैं यह देखो इसको किया update सही है अब जैसे यह update हो जाए ना तो क्या करना आपको यह delete और update बटन क्या हो जाए हाइड हो जाए फिर से आपका क्या इनेबल हो जाए add button तो वो भी करेंगे तो just a minute इसको exit वापस से यहाँ पर आजाओ और अपना जो update बटन है update बटन पर आजाओ ठीक है और record successfully update हुआ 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 इसके बाद clear button आएगा आएगा इसके बाद आपने पास क्या है lbl product id जिसकी visibility को क्या करेंगे हम इसकी visibility को क्या करेंगे हम false करेंगे फिर btn delete है इसकी visibility भी क्या करेंगे हम false करेंगे इस तरीके से कुछ परफेक्ट तो अब हमारा update हो गया अब बात करते है अपने delete बटन की तो simply delete पे आजाओ इस पे डबल क्लिक करो यह आ गया अब delete पे भी try catch लगा दो भाई try catch हर जगा यूज़ करो मतब हर जगा हर बटन के code पे हर method में आप हर जगा यूज़ कर सकते हो try catch लिए क्यूंकि कहीं भी कोई भी error आएगा तो आप easily उसकी help से ढूंड लोगे तो यह इसको करो यहां से copy कर लो और यहां पर भी अभी delete वाला है तो delete वाले scenario में क्या पहले delete से पहले क्या करना है अपने को उनसे confirmation करना है जो भी user है उससे confirmation करना है कि भाई delete कर रहा है तो सबसे पहले तू सोच ले कि क्या तुझे delete करना है या नहीं करना है तो simply delete का code copy कर लो राइट अब product में आजाओ इसके delete button में करो double click तो यहां पर try के अंदर यह paste कर दो अब जो code paste किया न अब इस code में थोड़ा सा modification जैसे कि हमारा जो LBL है इसका नाम क्या है product क्यूंकि यह product के अब यहां पर डीट कर दो यहां पर क्या है एल बी एल प्रोडट्ट जो है वह आपका आइडिया पर आजाएगा यहां से copy करो और यहां पे लाके paste कर दो, ठीक है, यह चीज तो हम क्या कर रहे है, हम delete कर रहे हैं, तो यहां पे हमें delete का procedure बनाना पड़ेगा, तो फिर से हम आपस आएंगे यहां पे, और अब delete का procedure कैसे होगा, insert का किया जैसा insert का किया, वैसे delete का भी करेंगे, तो simple यह copy कर लो अब इसको क्या लिखेंगे , delete product ठीक, यह प्रोचेजर बना रहे हैं डिलीट के लिए तो हमहें क्या हम एसा शर्व जो हम प्रोड़क्ट ऐी ही और आपको पता है फिर हम फिर हम क्या लिखेंगे हां यह पंट ड्ली delete from table और इसमे कलेगेगा वेर कंडिशन वेर product id is equal to add the red product id ये आपका बन गया इसके साथ करो इसको एक्जदीडे करो आपकी तयार और इसका नाम कपी करनीन नाम कपी करके आपको यहां पर आना है और यहां पर इस पर लिए तो यह क्या है तौ हमने próxima गया और बन आया से ल, ब, ल, प्रोड़क्ट, ठीक है, यह है, ओके, परफेक्ट, तो not a seller, that is product deleted successfully, क्या होगा यह है, product deleted successfully, okay, सब कुछ सई है, तो अभी क्या करेंगे, फिर से इसको execute करते हैं, तो इस बार हमारा, जो deletion का portion है, product table से, वो हम check करेंगे, कि इसे delete वाले button काम कर रहा है, या नहीं कर रहा है, देखे, login और यहाँ पे हमारा किया चुका है, तो अभी तक हमने, एक और हम बना लेते हैं, जि चलो, और यहाँ पर इसकी quantity, चार कर दिया, ठीक है, add वे click किया, यह अपना add हो गया, अब यह देख रहा है, तो मैंने का यार, इसको delete करना, यहाँ बर आगे, अचा update करते हैं, तो, अपडेट भी हो जाएगा, ऐसे करके, तो, 1500 रुपए से, इसको लाते हैं, 80 रुपए, ठीक है, और, अचा, अगर मैं इसको, इसको मैं कर देता हूं, माइनस कर देता हूं, कुछ मैंने का, माइनस 5, 4, product to update हो गया, पर क्या insert पे था, क्या insert पे अगर मैं डबल ले करता हूं, मार लोग कॉफी ही है, इसका price मैं कुछ भी कर देता हूं, और, यहाँ पर आके, इसको कर देते हैं, minus 7, then, माइनस भी ले ले रहा है, मेरे भाई, तो minus ले ले रहा है, क्यों ले रहा है, क्योंकि validation में हमने, इसका नहीं दख्खा है, तो अगर एक और करते हैं, मैंने का, double D, यह coffee हो गया, इसको देते हैं, minus 5, और, इसमें कुछ भी रखो, कोई issue नहीं है, तो minus ले ले रहा है, तो minus ले रहा है, मतलब यह तो गलत है, price भी अपका minus भी हो सकता है, price minus 5, तो, okay, इसको delete करना है, तो, do you want to delete, हाँ, कह रहा है, procedure function, delete expected parameter, product ID, which was not supplied, अरे यार, अच्छा, अच्छा, ठीके, अब एक issue क्या हो गया, देखो, एक issue क्या हो गया, actually, यहाँ पर क्या लिखा, हम ने seller ID लिखा, इसको seller ID नहीं होगा, यह क्या होगा, अब आपका product ID होगा, ठीके, parameter में आपने, अब यह क्यों, यह क्यों होगा, क्यों कि यहाँ पर आओ, जब यह procedure चलेगा, यह delete का, तो delete procedure में हमने यह बनाया है, तो यहाँ पर क्या लिखा है, मैंने का, where product ID की value, product ID से आएगी, तो यह product ID हमें यहाँ पर define करनी पड़ेगी, यह बना दिया हमने, ठीक है, अब यह सही है, तो अब यहाँ पर आई चुके हैं, तो add पर आजाओ, add पर आने बद क्या करना है अप ठीक है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, and हम नहीं करेंगे, क्योंकि and के case में या तो value यह दोनों condition मानेगा, तो हम क्या करेंगे, और use करेंगे, और use करेंगे, और यहाँ पर भी हम और ही use करेंगे, तो और के case में क्या होगा, की देखो, और के case में ठीक होगा ना, और के case में, suppose करो अगर यह value is empty हो गई तब भी यह चल जाएगा ठीक है और अगर यह value minus हो गया तब भी यह चल जाएगा तो और कर देंगे तो यह सही हो जाएगा और कोई है क्या ठीक है और अभी यह काम करेगा मैंने and लगा दिया तो कभी वो and मदब दोनो case satisfy होने चाहिए यानि कि वो empty भी हो और value क्या हो less than zero भी हो तो ऐसा होई नहीं सकता तो वो हर बार उसो true कर देगा तो अभी क्या करेंगे अभी देखो simple कोई भी नाम लेलो और इसमें करते हैं minus ठीक है अभी मैंने इसको please enter valid price अभी सही है ठीक है यह देखो तो इसमें देखो यार एक issue यह है कि अगर हम यह देखेंगे कि बंदा duplicate product name ना इंटर कर पाए तो उस अगर ऐसा कुछ करेंगे ना तो अभी तक जो हमने यूज किया formula इसके इसाब से आप सिर्फ मतलब आप अगर नया product name change करोगे तब भी आप अपडेट कर पाऊगे ठीक है suppose करो मेरे पास यह वाला product है मैं चाहता हूँ इसका price मुझे change करना है अगर मैं price change कर रहा हूँ इसका तो इस case में क्या होगा कि product का नाम और इसकी category तो दोनों same रहेगी ठीक है यह दोनों same रहेंगी तो जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे update पे तो पहले चेक करेंगा कि क्या product का नाम और यह already data इसमें available है तो कहेगा हाँ ठीक है तो इस मुझे से क्या नहीं कर पाएंगे आप पॉर्सन रिमूव कर देंगे ओके तो एक काम करते हैं update पे आते हैं update पे हम यह जो चेक कर रहें न duplicate ओके तो हम यह duplicate हम यह नहीं करते हैं तो यह duplicate हम नहीं करते हैं तो हम क्या करेंगे यह काम करते हैं यहां से यह वाला सारा कोड यहां से कट कर लेंगे यह मैंने किया इसको यहां से कट करने के बाद यह सारा कोड हम यहां पर आके बाहर में यहां पर पेस्ट कर देंगे ठीक है और यह चाहिए अपने को SQL और यहां पर लिखेंगे हम SQL अब हैसा क्यूं कर रहे हैं कि मैं इस सारे code को अभी के लिए क्या करता हूं इसको post आख सकती हम क्या剛 , ऐडिंग बर्टिक यह की जुरूत नहीं कि हम क्या क्यारे आपडेट करना है सबी update करने हैं जिसकी भी ID हमें मिल जाएगी और जो भी आपको update करना आप कर सकते हो तो अपडेशन में आप ऐसा रखोगे ठीक है duplicate को जाने को क्योंकि adding के time पे हम duplicate देख लेंगे अपडेशन में हम देखेंगे कि अगर आपको price update करना है category update करना है तो अब सारी जी आप कर पाओ तो अब कोई issue नहीं आएगा तो अब जैसे कि suppose यहां पर कौन सा था minus वाला यह तो मैंने का इसका मुझे फिर price update करना है यह not a minus 5 इसको मैंने बहुत पांच रुपया है something फिर update पर क्लिक किया what is this execute non query require an open connection ओ बाबा open connection नहीं है क्या यहां पर यह चाहिए अपने को ठीक है यह अपने को यह चाहिए ठीक है देखो अब try catch लगाने का क्या फायदा हुआ कि जब भी कहीं भी कुछ problem होगा वो आपको बता देगा कि भाई यहां पर मुझे यह problem हो रही है ठीक है यह देखो क्योंकि यहां पर connection ओपन हुआ ही नहीं और जब तक connection ओपन ही नहीं होगा तब तक आपका यह वाला code run नहीं करेगा फिर वो error देगा और फिर आपके इसकी help की वजह से आपको पता चल जाएगा exactly issue है कहां पर तो इसलिए try get लगाना बहुत जरूरी है जिससे आप easily error को detect कर लोगे यहां पर आ जाओ और इसकी value क्या करते हैं हम इसको 40 कर देते हैं बाकी सब stick है इसको update करते हैं और यह update हो गया next क्या है अपना minus कहीं पर है क्या minus 5 तो minus 5 को करते हैं 50 या 60 कर देते हैं यह देखो update हो गया जीरो है भाई साब तो जीरो को 100 कर देते हैं 7 को क्या कर देते हैं 77 कर देते हैं है यह इस तरीके से ओके और इसमें से delete हम करीब आ रहे है मन लोगर हमें इसको delete करना है which one यह देखो इसको delete करना है तो delete पर आ गए अब एक काम और करते हैं यह सर्चिंग का देखते हैं सर्चिंग के लिए हम क्या करेंगे हमारे पास अलोड़ी एक function है जो हम यूज कर रहे हैं तो simply अब उपर आ जाओ यहां पर यह ना bind category है तो bind category वाला function जो है यह वाला function हम यहां पर क्या करते हैं इसको copy कर लेते हैं इसको copy करके हमेने इसको क्या क्या कर दिया अब यहां पर क्या करते हैं search category ठीक है search by category यह देखो यह लगा दिया तो अभी क्या करेंगे यहां पर आजाओ, इसका नाम क्या है, इसका नाम अभी नहीं बनाया था मैंने न, तो इसका नाम हम देंगे, इधर आजाओ, cmv-search, cmv-search, टीक है, यह हो गया, save, वापस आते हैं यहां पर, अब की बार क्या यूज़ करेंगे, cmv-search हम यूज़ कर यह देखो cmv search cmv search cmv search यह हुए न बात और यह कहां पर आएगा यह आपका इसे कॉपी कर लो यह भी आएगा आपके जब यह आपका पीज लोड होगा उस टाइम पर अब क्या करना है देखो जैसे इसमें से कोई भी कटेगरी सेलेट करोगे तो मैं चाहता हूँ फिल आपका एक क्वेरी रन हो तो क्या करोगे इसके सेलेक्शन पे तो सिम्पिल इस पर डबल क्लिक कर दो कमबो बाक्स पर डबल क्लिक करोगे तो इसके सेलेक्शन पे आपको क्या होगा एक कोड रन होगा अब इसके सेलेक्शन पे किस तरह का कोड रन होगा एक मिनट मैं आपको बतात तो हम क्या करेंगे यह वाला copy कर लेते हैं पूरा ठीक है यह copy हमने कर लिया copy करने के बाद यहां पर आएंगे इसके just बाहर और यहां पर paste कर देंगे और इसको इस पर क्या रिखेंगे bind search bind search product list अब यह देखो यह देखो अभी क्या करेंगे इस वाले function को copy कर लेंगे यहां पर यहां पर यह क्या है अपने पास function है तो अभी हम एक और function बनाएंगे get all है इसका क्या नाम है get all product list यह ठीक है तो सब कुछ यही रहेगा मेरे बाई सब कुछ यही रहेगा अब इसी को न हम यहां पर एक नए सरी से बनाएंगे यह यहां पर देखो get all product list यह बना दो इसमें लिखो search by category अब यह जब बना तो इसके अंदर आपको यह भी देना पड़ेगा यहां पर इसमें एक चीज आपको देना है यहां रहा है select star from tbl product से आ रहा है ठीक है यहां पर देखो tbl product पर आ रहा है तो अब हम क्या कर रहे हैं हम search कर रहे हैं यही तो हम क्या search करेंगे इसमें इसमें आप देखोगे तो product category करके something कुछ है न तो यह है आपका product cat id okay product category id क्या लिखेंगे indezer हो गया इससे काम हो जाएगा अपना okay so यहां पर inner join हो गया अब यहां पर क्या लिखेंगे where लगा देंगे ठीक है यहां पर देखो एक और चीज़ लगाते हैं आप लगाएंगे where क्या where t1.product category id is equal to okay यह हो गया fine अभी देखो यह आपका बन गया अब हम इसको करेंगे execute सही है और वापस यहां पर आजाओ इसको copy करो और अब यह function है इसको हम यहां पर paste कर देंगे यह देखो ठीक है अब इसमें एक और चीज़ हम यूज करेंगे पूछो क्या cmd.parameter.addWithValue यहां पर parameter और इसकी value कहां से आ रही है तो जो parameter है अपना यहां पर आजाओ parameter का नाम यह है और parameter हमारा integer होगा तो इसकी value कहां से आ रही है इसकी value आएगी आपके cmd.search.selectedValue से यह देखो अच्छा जिसकी अगर मैं यहां पर आजाता हूँ मैंने कहा laptop तो laptop से एक है तो मैंने कहा T-shirt पर कुछ में नहीं है इसकी बाद क्या mobile है क्या mobile एक mobile है मैंने बोला coffee तो देखो तीन coffee है ठीक है तो यार यह चीज़ ऐसे नहीं मैं यहां पर एक button देता हूँ यहां पर एक हम button ले ले छेते हैं तो button हम जो लेंगे मालो हमने यह लियाека copy और यहां पर आके इसको जो text होगा उसको हम change करेंगे कॉआ इसको हम कर देते हैं search ठीक है अब क्या होगा जब हम इस button पर click करेंगे search button पे तो हम यह यहां से cut कर लो, ठीक है, यहां पर आ जाओ, और इस button पर click करोगे न, तब आपका वो searching start होगी, ठीक है, यह सही है, ठीक है, अभी देखो smooth है, initially आ गया, कोई दिक्कत नहीं, अब मैं यहां से कुछ भी select कर लूँ, laptop, तो जब तक मैं search पर नहीं click करूँगा, तब तक वो record आएगा नहीं, ठीक है, मैंने copy script किया, search पर click किया, record आगया, ठीक है, इस पर click किया, record आगया, है न, इस पर click किया, fruit पर एक record है, अच्छा, जब आपने filter दो कर लिया, आप क्या चाहिए, मैं चाहता हूँ, इस पर click करो refresh हो जाए, तो अब यह refresh कैसे होगा, तो refresh का बड़ा ही simple सा काम है, मैं बता रहा हूँ, हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, यह जो है, यह वाला जो function है, इस वाले function को फिर से call कर लेंग कब, जब हम इस button पर click करेंगे, तो हम क्या कर देंगे, यह वाला function फिर से call कर लेंगे, इस वाले function का क्या काम है, कि A to Z record लाके grid view में paste कर देगा, ठीक है, simple सा काम, तो बस, अभी हम यह यह करेंगे, यह आ चुका है, अपना add, अब जैसे का सबस मैं फिल्टर करता हूँ, मैं आपको, अब इस फिर column पे click करेंगे, फिल्टर हो जागा, मैंने का column फिल्टर हो जागा, तो यहां पर हमने सीखा की किस तरहे से हम product को add कर सकते हैं, और उसको हम देख सकते हैं, तो दोस्तों product format करने के बाद, अब हम ऐक form बनाएंगे, जहां से हम हम जो भी product sell करेंगे तो उसको हम detail कैसे manage करेंगे तो यह जो हमारे पास यह आप देख रहे हो यह जो menu है इसका नाम हम change करके इसका नाम करेंगे हम like selling ठीक है यह तो अब जो भी हम sell करेंगे तो इसके लिए हम एक form बनाएंगे और जिसकी help से हम क्या करेंगे उस चीज को हम यहा इसका नाम हम क्या देंगे just a minute यह देखो आ गया window form और यहां पर आपको क्या करना इसका नाम देना है like selling form ठीक इस तरीके से कुछ add पर क्लिक करेंगे तो इस बर यह जो हमारा form होगा यह थोड़ा सा बड़ा होगा ठीक है as compared to other और इसको हम save कर लेते हैं और आप कोई भी एक form ले लो अगर आप उसके designing की यहां पर यूज करना चाहते हो तो आप कर सकते हो तो देखो अभी के लिए क्लिए करना है simply हमारे पास यह जो form है परले तो इसकी property में आ जाते हैं तो यहां से आपको icon ले ले लेना है हमेशा की तरह same property आपको इसको भी चेंज करना है एक icon लेंगे और इसका जो background color है इसका जो background color है यह हम करने वाले हैं white यह ठीक है and resizable जो होगा इसको हम कर जाते हैं fixed single perfect और क्या है इसके सान ठीक है बाकी सारी चीज़ ठीक है अब यहां पर हम क्या लेंगे एक हमें चाहिए लेबल तो not a label हम एक panel ले लेते हैं देखो हमने लिया एक panel ठीक है यह पैनल हमने यहां पर लगा दिया इस पर right click करोगे इसके property में जाओगे तो इसका एक dog property होता है यहां पर देखो dog property और जब ऊपर क्लिक करोगे तो यह panel यहां पर आ जाएगा इसको थोड़ा सा इस तरीक पैनल का क्या यूज है मैं आपको बताऊंगो जोड़े देर में तो यह panel मैंने इसको यहां पर लगा दिया ठीक है अब यह जो दूसरा पैनल है इसका एक हम background color यहां पर देंगे back color ठीक है यह हमने color कर दिया जो इसका है इसका एक हम color देंगे like किदर गया यह ओला color ठीक है अभी क्या करेंगे एक label हमें लेना है तो एक हम label लेते हैं यहां से label यह लिया label label के property में आ जाएंगे और हमें यहां पे इसका टैक्स लेना है पहले तो यह हमारा क्या है उसके बाद एक और हम label लेगे यह रहे लिवल और यहाँ पर क्या करेंगे ने डी ट Mitte अब क्ये तो हम क्या करते हैं एक और ले ले लेते हैं कि इसथोलेबल लेंगे तो जो पहला लेबल होगा स्कि प्रपरटी में चूड़ हो भई यह जो इसका text property होगा आपको करना है क्या date यह हो गया date और इसका आपको क्या करना है और color हम yellow करेंगे and font हम आएंगे उपर से font true कर दो font के size भी थोड़ा सा increase कर देते हैं तो 10 तो यहां पर हमने दे दिया यह और इसी को copy कर लेते हैं और इसमें क्या करेंगे just a minute हमें यहां पर दिखाना है date तो यह जो लेबल है इसका हम पहले तो name हमें चेंज करना पड़ेगा इसका lbl this is date ओके यह हो गया अपका lbl date और यहां पर हम क्या लिखेंगे date की जगह पर हम कुछ तो दे देते हैं टेक्स्ट में हम कुछ दे देते हैं लाइक जनुरी ट्वंटी ट्वंटी तुरू अभी हम यह दिखा रहे हैं ठीक है और इसका हम कलर क्या रखेंगे तोड़ सा इसमें एक लेबल चाहिए लेबल हमारा आ गया यहां पर ठीक है चलो इसको अटाओ और यह पैनल भी अडा देते हैं इसके में जुरूत नहीं text property में आजाओ, यहां पर इसको लिखेंगे क्या id, यह हो गया id, इसी को copy कर लो, एक, दो, तीन, ठीके, second वाला क्या होगा, इसका, को हो जाएगा, id के बाद आपके product का नाम, दूसरा आपका हो जाएगा यह, price, okay, and तीसरा आपका हो जाएगा quantity, यह रहो, अभी यह बन गया, इसको आप ऊपर ले सकते हो, थोड़ा सा, अभी क्या लेंगे, text box लेंगे, तो यहां पर search करो, text box आगया, यह देखो, text box, और जो text box है, इस text box की कुछ property हम change करेंगे, जैसे की पहला property होगा की font का, तो font का हमारा size थोड़ा सा बड़ा होगा, and जो for color होगा, इसका for color हम change करेंगे, इसको हम रखेंगे, blue, not blue, इसको हम रखते हैं, gray, ऐसा कुछ, कोई border है, border, border style देएगे, दूजी border style है, तो, चलो fix single कर देते हैं, इस बार, यह वाला, इसी को copy करेंगे, एक हम यहाँ पी use करेंगे, एक हम यहाँ पी use करेंगे, एक हम यहाँ पी use करेंगे, okay, तो यह हमारा कुछ इस तरीके से बनेगा, तो याट, प्या फिर हम इसको थोड़ा सा rename करेंगे, अब product name ना करके, इसक इसको simply हम product कर देते हैं, तो चोड़ा सा, चोटा भी हो जाएगा, text, यह रहा आपका data grid view, okay, तो यह हमारा data grid view, आगया यहाँ पे, अब grid view हमारा यहाँ पर आगया, तो इस grid view में क्या करेंगे, यह बटन होगा, बटन का हमें क्या करना है, उस सारी चीज़े हैं, चेंज करनी है, पहले तो flat style क्या होगा, okay, for color क्या होगा, इसका, for color होगा, white, इसका background color क्या होगा, ठीक है, font पे आजाओ, label and text पे चलते हैं, text पे आने के बाद हम क्या लिकेंगे, add order, अब इसमें कुछ और चीज़े बनानी हैं, जैसे कि हमें चाहिए एक combo box, जिसमें हम क्या कर सके, तो this is combo box, इसका नाम क्या देना है, हमें cmv category, right, अब जब यह category आ जाएगी, फिर हमें एक और चाहिए grid view, तो यहाँ पर आ जाओ, यह अपना रहा data grid view चाहिए अपने को, यह grid view यहाँ पर आ गया, अपने हिसाब से इसको adjust कर लेंगे, क्या करेंगे, यह वाला button जो है, इसी button को copy कर लेते हैं, और यहाँ पर लगा देंगे, और इस button पर करेंगे, राइट क्लिक, इस पर इसको क्या करेंगे, हम color change करेंगे, color इसका हम, इसका text हम क्या करेंगे, text हमें change करना है, text होगा हमारा refresh, अगर हम इसको नहीं है, तो तो यह चीज हो गया, यहाँ पर हमें क्या दिखेगा, यहाँ पर हमें दिखेगा, और यह हमारा कॉम सा grid view है, order वाला, ठीक है, order का, यह हो गया, सही है, इसको select कर, इसके property में आओ, और इसका जो नाम होगा, यह grid view क्या है, grid view यह होगा, product, product, okay, यह हमारा button क्या है, इस button पर आजाओ, इस button का नाम क्या है अपने पास, यह है अपना btn, add order, ठीक है, दूसरा यह बटन है, यह क्या है, refresh button, so, btn, refresh, क्या category, ठीक है, category, ऐसे, एक और grid view यह है, यहां के लिए, तो, यह मैंने इसको, किया, bind, ठीक है, यह grid view आगया, अब जो यह वाला grid view है, इस वाली grid view में हमें, यह अपका selling का list होगा एक तरीके से, ठीक है, यह हम copy कर लेते हैं, यह, इसकी property में चुरो, और पहले तो इसका white से color change करेंगे हम, हम, ठीक है, okay, so, अब इसका क्या करेंगे हम, यहां पर text पे आजाओ, text पे हम क्या लिखेंगे, selling list होगा, ना, अमारा list item, okay, यह हो गया, और यहां से हम एक copy करेंगे, इसमें, जाओ, property, और यह हमारा होगा, तो इस तरीके से हमने एक design यहां पर तयार कर लिया है, और हम कुछ और चीज़ें यहां पर add करेंगे, जैसे कि हमारे पास एक button होना चाहिए, तो एक button हम और ले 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 लेते हैं, इसका नाम हम यहां पर रख देंगे, इसको इस तरफ यह जो बटन होगा इसकी प्रॉपर्टी में चलेंगे एंड यहां से हम क्या सर्च करेंगे सिया ग्रीन यह ठीक है इसको करते हैं एड तो यह स्थरके से इसको सेप कर लो अब हमारा अगला काम क्या है कि पहले सब्सक्राइब करती और चलें, dalpln-ructive पर ओवर तो फ поговор्न कोडिक प्रोन का स्थरके मेंट आब सक्की क्या कास्के पकी आए में ऑर यहां पर क्स्थ कर देगा ओके और क्या क्या करना है ऐसका नाम होगा इसका नाम है अपने पस क्या नाम है का नाम है तो bind category नाम से function देख रहो bind category यही वाला function हम copy कर लेते हैं ठीक है यह पूरा कोड यहां से copy कर लो जिससे कि आप category bind कर रहो वापस चलेंगे हम selling वाले form में और यहां पर आके हम इसके बाहर paste कर देंगे एंदेन यह वाला copy करेंगे इसको हम क्या करेंगे यहां पर paste कर देंगे यह देखो page के load event पर ठीक है तो जैसे page load होगा हमारा यह आ जाएगा अभी देखो इसमें try catch नहीं है गया तो try catch हमें सा सब में लगाओ अब try catch से क्या होगा कि कोई भी एकर error बगार आएगा ना तो वो आप उसको easily find out कर पाऊ होगे तो यह try catch हम सब में लगाया करो तो यह भी मैंने क्या किया है इसको यहां से cut करेंगे और यह हमने try catch में डाल दिया सारा code परफेक्ट अब अगर कोई problem होगी तो हमें यहां से पता चल जाएगा कि कौन से line में exactly क्या error आ रहा है यह में दिख जा ठीक है अभी हम क्या करेंगे ना यह हमने एक और copy करके यहां पर लगा दिया रिफेरेश वाले इतार आ जाओ और यह है अपना search इसको बना लेते हैं search देखो search बनाने के बार इसको मैंने search बनाने के बार इसका color हमें modify करना है color में आ जाओ color हम अरे नहीं यार यह कुन सा color है यह भी नहीं तो royal blue चलो यह color हमने बना लिया यह हो गया search और यह हो गया अपना refresh यह आ गया अभी कह करो इसके property पर आ जाओ और इसका font of increase कर दो font increase कर दोगे तो क्या होगा कि थोड़ा सा इसका size जो होगा वो बर जाएगा अब देखो हम चलेंगे product में product में यहाँ पर search का था option search button search button पर double click करते थे तो हमरे पास यह function आ जाता था यह function है चलेंगे इस function के definition पे यह वाला function आ जाता था product का list आपको search करना था तो यह पूरा पूरा function ना copy कर लो यह same function हम copy करेंगे यह किया copy वापस आएंगे यहाँ पे और हम क्या करेंगे यहाँ पे इसके जस्ट बाद में यहाँ पे हम इसको paste कर देंगे ठीक है और यह हम कर लेते हैं copy इसको मैंने कर लिया copy वापस आएंगे यहाँ पर search button पर double click करेंगे और यहाँ पे इसको नाम क्या है तो simply नाम है यही नाम हम यहाँ पे रखेंगे इस पर right click करो और इसके property में चलो इसका नाम क्या है cmb category ना तो simply ना यही रखते है cmb category just a minute यह है आपका cmb category होगे category dot selected value तो जो भी आप करोगे तो वो हम क्या करेंगे इसमें लाके शो कर देंगे a to z अब यहाँ पर selling पर करो double click जैसे इस पर double click करोगे इस पर double click किया इसका clickment आगया अब हमारे पास जो form है selling form sf is equal to new selling form so sf dot show dialogue ठीक है यह आगया ठीक है इस form के property भी चलेंगे यहाँ पर हमें maximize button जो है वो आपको क्या करना इसको false करना है और आपका fix single है ही सही है इसको save कर लोई पर और फिर इसको run करो तो हमने किया login login successfully हो चुका हमारा उसके बाद हम आगे home page ठीक है अब हमने इस पर click किया तो हमारे पास यह वाला form आ गया अब जब यह form आ गया चुक क्या है तो यहाँ पर देखको हमारे पास क्या है यह हमें दिख रहा है तो हमने coffee select किया और जैसे search पर click किया तो अब यह bind हो गया तो यह bind नहीं करना हमें यह वाला bind करना है तो यह वाला grid view bind करना है कैसे bind होगा just a minute और बाकी यहाँ पर date हमें चाहिए ठीक है आज की date property यह product grid view product तो simply क्या करेंगे यहां पर आ जाएंगे search कर रहे हैं हमें bind किसको करना है हमें bind करना है grid view data grid view product हमें यह bind करना है okay ठीक है यहां पर selling पर click किया अब देखो यह फिर से आ गया यहां पर मालो कि हम इसमें से अगर हम fruit हमारे हमारे पास है तो fruit में हमारे पास एक product है ठीक है यह देखो इसकी detail पूरी detail आपको दिख रही है okay तो यह fruit है और इसका price भी आपको यहां पर दिख जाएगा अब यहां पर मुझे क्या करना है अगर मैं इस पर click करूं ना इस पर record को update करने के लिए तो कहां पर है grid view का click event just a minute यह है यहां पर grid view का click event okay तो click event पर क्या कर रहे थे अप इस code की help से आप record को fetch कर रहे थे तो simply हम इसको copy कर लेते हैं वापस आएंगे अपने इस form पर इस form पर पाएंगे तो यह जो text box है अब इस text box का हमने नेम बगारा नहीं दिया था तो इस का टे हम नेम देंगे तो क्या नेम होगा हमारा यह हमारा हो जाएगा txt that is product id okay दूसरा क्या होगा txt product name तीसरा क्या होगा txt price okay number four क्या होगा txt qty okay परफेक्ट इसको save कर लो क्या है तो अभी हमारा पास यह वाला grid view है इस grid view को solid करो इसकी property में आजाओ property में आने बाद event पे चलेंगे इवखे की आने के बाद आप देखो आप आपके पास होगा sell click double click भी होगा आप double click पी कर सकते हो double click पे तो हम करेंगे double click पे एक बार देखते हैं कि क्या double click पे हमारा record काम करेंगा नहीं करेगा तो और यह हो गया यहां पर आपका यह आ गया प्राइस कॉंटिटी सही है इसको मैंने किया रन पहले प्रोड़क्ट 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 है यहां पर देखो हमारे पास कॉफी के दो प्रोड़क्ट तो इस बार हम क्या करेंगा, Sale ring पे ऐता है यहां से Laptop में है क्या कुछ एक product है अगर हम copy select करते हैं तो तीन product है तो हमने क्या किया इस पर click किया, कुछ नहीं हो, double click करें तो double click पे क्या हो गया, error आ गया, क्या, error आ गया लेको एक यह जो प्रोडक्ट वला देखे हो ना ही वाला compr技 कर लाएgame कड़ें कामिक कापी कोपी करने के यहां पर यहां पर यह जह ना इसको हम कर सेरिमậ Και के पेस्ट शॉर्ट कर लेते हैं थोड़ा सा और यह मैंने इसको यहां पे लगा दिया हम यहां तक लगा दिया चलो अब हम क्या पर्सकित आने पर फॉत करेंगे अब प्रॉपरटी में आने बाद यह इसका नाम क्या था यह नाम था इसका नाम कॉपी कर दिया photography कर लो सबको इसको राइन टिलिक करो इसकी property में और इसका जो नाम था ना वो नाम यहां पे पेस्ट कर दो ठीक है? सही है नाम पेस्ट कर दिया अब हमें क्या करना है इसको रन करते हैं तो मैंने क्या किया कुछ नहीं क्योंकि जो हमारा पिछला वाला जो grid view था उस grid वे मैंने modification कर रखी थी मतलब row कैसे आएगा फिर उसमें जो एक extra column दिख रहा था first column वो शो नहीं होगा तो इस तरीके से वो मैंने कर दिया उसमें अब यहां पर देखो अगर मैंने copy setup किया तो आपको कुछ इस तरीके से दिख जाएगा तो अभी अपने को न यह जो मैंने code लिखा हुआ है यहां पर आजाओ यह जो code हमने लिखा हुआ है यह code की जूरूत नहीं है क्योंकि cell के double click पे नहीं लिखेंगे यह code क्लिक डबल क्लिक करो इस पर यहां पर देना है आपको ओके क्लिक पर यहां पर यह वर्क करेगा और एक काम और करेंगे कि हमारे पास एक लेबल है जिसमें हमें date शो करना है तो यह हो गया इसमें क्या करेंगे lbl date ठीक है इसका dot text is equal to date date time.now.to short date string ठीक हमें short date दिखाना है परफेक्ट अभी देखो इसमें time भी दिखेगा date भी अपना date भी दिख जाएगा उपर जो हमारे एक लेबल ले रखा है जहांपे हम date शो कर रहे है अगे तो यहां पर आएंगे तो यहां पर देखो आपको आज की date दिख गई और यह सारे चीज़ यहां पर शर्रकश पर इसमें इसमाट्ट क्लिक और कसी बी प्रोड़क्टشر किया तो यह दिख गया अब देखो यहां पर हम क्या कर रहे हैं हम address । birth पिर अपना बी इसको select करो यह select करो और यह select करो इनको select करने वाद property पर आजाओ और इनकी property होती है यहाँ पर क्या property है read only आर से start होगा यह read only false को क्या करेंगे true कर देंगे अब कोई भी modification नहीं होगा तो यह चीज़ है अब ठीक हमने login कर लिया और आप देख पा रहे हो यह आपके सामने आ गया और यहां से यह पर product कोई भी product आप चाहते हो यह आ गया अब इसमें से यह तो modify हो नहीं पाएगा ठीक है हाँ quantity हम कर सकते हैं okay quantity हम कर सकते हैं okay quantity हम कर सकते हैं अच्छा by default है क्या दिखा रहा है 40 दिखा रहा है तो मैं चाहता हूँ quantity हमारे इसमें इसमें focus आए करसर का और यह empathy हो ऐसा कुछ होना चाहिए right क्योंकि 40 तो हमारा total है 40 से मतलब नहीं है यहां पर बंदा क्या add करेगा जैसे कि मुझे एक quantity चाहिए मैं add पे क्लिक करूंगा तो यह जो record होगा वो इस वाले grid view में आ जाएगा okay तो यह वाला काम करते हैं तो सबसे पहले हम क्या चाहँगा कि चलो ठीक आप grid view पे क्लिक करोगे ना तो last में जो हमारा यह है quantity quantity को क्या करते हैं इसको भी आप comment कर दो यह देखो अबतार हम क्या कर आए यह सही होगा इस पर मैंने कर दिया focus ओके एक चीज़ और करेंगे क्या करेंगे यहां पर एक चीज़ और करेंगे कि यह जो होना आपका यह clear हो जाए भाई ठीक है कोई record हो तो clear हो जाए यह यह भी याद रखो इसे भी clear करो और जब भी आप click करो तो product क्या हो जाए clear हो जाए तो just a minute product dot पिछली value clear करो फिर नई value आए ओके तो उसी किसाब से यह वाली भी आजाओ इसमें भी जो पिछली value हो इसको क्या करना है clear करना है ठीक है फिर नई value आए इसमें और जो price है यह भी तो हो इसे ही काम करेगा इसमें भी क्या करना है पहले clear होगा एक नट यह क्या है product करना है यह पहले clear होगा मेरे भई याद रखना पहले clear होगा फिर उसमें value आएगी इसमें वालू आएगी दो दबर क्यों है इसको अटाओ ये है पीर प्राइस पहले क्लियर होगा सुन उसमे वैलू आएगी तो इस तरिके से बन गया तो बाकि जो भी कोड की जिनकी जुरत नहीं है न तो फिलाल मैं इसको कमेंट कर देदाऊ क्योंकि हो सकता इनके समय है जु यह सई है अभी दीक है यहां पर यहां पर हम क्या हो साथ करना चाहिए क्या डा सकता वेक्विस्ट के डार भी ऐसकता है करोने इसको क्या पेस्ट कर देंगे अभी और इसमें कुछ बादान Сकना सब्सक्राइब पिर नो कि फांडेन कर यहां से दुन exactement अगर आएंगे तो हमारा application जो होगा वह crash नहीं होगा वह smoothly बंद होगा अब हमारे पास क्या है ना अब हमारे पास है button कौन सा button है अपने पास यह button है add button पर double click करोगे तो हमें add करना है अच्छा ठीक है अब add से पहले क्या करेंगे कुछ हम variable बना लेते हैं यहां पर किदर है यहीं पर बना लेते हैं देखर यहीं पर बना लेते हैं चोड़ो तो यह बनाएंगे हम एक integer integer बना लेते हैं और इसका नाम हम देते हैं like grand total टीक है सही है तो अभी आप चाहो तो इन सारी चीज़ों को minimize कर सकते हैं यह यह वाला ओके एंड यह देखो यहां पर click करो हो गया अभी आगे यहां पर try catch देखो try catch अब इसमें catch कहां से लाएंगे यह रहा catch यहां से अब इसके अंदर हमें code लेखना है पहले बात हमारे बात क्या है एक integer total नाम का एक variable होगा अब इसमें एक value आएगी वह value कहां से आएगी पहले इस value को convert कर लेते हैं अब यह value क्या होगी इसमें लेखो txt आपका जो price होगा dot text तो हमारा price क्या है price हमारा not integer में नहीं होगा हमारा price के इसमें होगा dot double या decimal two decimal या something यह हमारा होगा price अब price तो decimal में है मेरे भाई पर equal to यह बात समझ में आ रही क्या होगा इसमें इधर integer है और इधर यह है तो हम इसको क्या करते हैं float कर सकते हैं double कर दें चलो double कर दिया right और यहां पर भी कर देते हैं to double बात तो भई है हमें floating point number चाहिए बस तो यह मैंने कर दिया भाई double अब यह जो price आएगा इस price का हम क्या करेंगे यहां से price आ गया ठीक है अब price का हम करेंगे multiply multiply करेंगे किस के साथ quantity के साथ ठीक है तो फिर से क्या लिखेंगे हम convert.toint32 और इसमें क्या txt quantity जो होगा dot text इन दोनों का multiply कर देंगे भाई जो भी आएगा जो भी आएगा वो हमारा क्या बनेगा वो हमारा बनेगा price तो अगर हम integer में ले रहे हैं तो integer में दिखाएंगे नहीं ले रहे हैं तो कोई बात ही नहीं फिर हम क्या बनाएंगे हमारे पास क्या होगा एक data so यहां पर हम बनाने वाले हैं data grid view रो ठीक है इसका एक object बनाएंगे इसका नाम लगते हैं equal to new के तो यह हमारा बन गया एक object बना data grid view का तो यही object होगा हमारा यह देखो हमने क्या लिखा हमने लिखा data grid view 1 अब हमें क्या करना है cell जो है न यहार ऐसे नहीं होगा ऐसे नहीं होगा इसको remove करो हम इसमें लिखेंगे dot हमें क्या बनाना है हमें बनाना है कि create करेंगे cell ओके और यहां पर bracket अब यह जो cell होगा अब किसका होगा भाई यह होगा अपना data grid view order का अब इसमें क्या करेंगे हम यह देख रहो अब सिंप्ले टैप जबाओ add row dot cell अब यहां पे cell की value देदो कौन सा cell cell number 1 ठीक है dot value equal to plus plus n just a minute इसकी में जुरूत नहीं होए अभी मैं बता रहो मुझे क्या करना है तो basically क्या होगा देखो यहां पर क्या होगा कि इस text box में जितने पी record होगे ना वह बटन पर क्लिक करने के बार एक एक करके यह सारे record हमारे इस grid view में यह जो पगल बाला grid view में डिस्पले होने चाहिए और वाले grid view में ठीक है तो अभी होगे कैसे तो वही हम एक एक करके हम यहां पर आइड कर रहे हैं तो हमारे पास total क्या है यहां पर इसको save करो यार और यहां पर आजाओ देखो तो सबसे पहले हमने बना लिया एक row Excel बना रहे है data grid view order का तो अब हमारे पास क्या है यह होगा आपका number 0 ठीक है यह हो जाएगा आपका number 1 तो अभी इस्चीज को copy कर लो देखो यहां पर हमारा क्या आएगा यह होगा हमारा जो हमारा txt product का name है न a dot text हमारा यह आएगा okay यह हमारा आजाएगा और इसी को copy कर लो यह हो जाएगा नेम के लिए वापस यह हो जाएगा प्रोडक्ट के प्राइस के लिए हो जाएगा यह क्वांटिटी के लिए हो जाएगा एक आपका टोटल के लिए हो जाएगा तो अब इसको ज़रा सा है पर डिट करेंगे, so txt, price, perfect, now txt quantity, okay, और यहां पर क्या हो जाएगा, हमारा total, यहां पर हो जाएगा हमारा total, सही है, और इस अपकी numbering कर दो, 1, 2, यह होगा, आपका 3, और यह होगे, आपका 4, okay, उसके बाद हमारा एक काम होगा, data grid view, आपका जो order है, order dot rows, अब यह rows कहा आएंगे, dot add, इसमें क्या add करना है, जो आपका यह है, यह वाला object है, ठीक है, यह वाला जो object है, अब इस object में सब कुछ है, इस object को क्या करेंगे, यहां पर लाके add कर देंगे यह देखो, simple है, ठीक है, और इसके बाद हमारे पास एक variable है, variable का नाम क्या है, grand total, क्या हुआ, plus equal to total, यह देखो, हो गया, सही है, अब एक चीज़ जहाँ पर ध्यान देंगे, जो grand total ही है, तो हमने integer type का बना रखा है, तो भाई साब, अब इसमें क्या होगी, अब इसमें क्या दिखत होगी, और यह होगे, अपना int, ठीक है, इसको कर देते हैं, double, खुश, तो initially 0.0 कर कर दार, इसमें, अब यहां पर error नहीं आना चाहिए, तो यह इतना सा code लिखना है, code समझ भी है, आपको क्या कर रहे हैं, हम यह कर रहे हैं, कि जो भी record हमारे इस table में होगे, text box म बटन के क्लिक पे यह एक एक record हमारे इस grid view में add होने चाहिए, तो अभी बटन के क्लिक पे हमारा यह code हमारा बन गया है, यह code ready है, यह जो आप देख रहे हो grid view, और यहां पर आप उस smart type पर click करना है, फिर हम क्या करने वाले हम एक column add करेंगे, क्या column add करेंगे, तरहला column होगा यह हमारा हो जाएगा product id का ठीक है, और same यही नाम copy करेंगे, यहां पर paste कर देंगे product id का, okay, add पर click करेंगे, दूसरा हमारा हो जाएगा की Ah ने में ने में के अ कि ँया धान प्रोड़क्र कर देते हैं कि प्रोड़क्र नेम इस्को कॉपिश पिए और yet के पेंपर प्रोड़क्र नेम ऐं का फेंका प्रोड़क्र ने में फिर तीसरा मानख्या सावुवत है G यह हो गया अपना प्राइज्य हो जाग अपना कॉंटिटी का यह देखो कॉंटिटी फिर एक हो जाग आपना टोटल है अब है को क्या करेंगे एड़ पर कलिक करेंगे फिर क्लोज कर देंगे क्शेक ख्रू 비ाल देखर में इसका इसके आपशे कर दिणक करें ayam आउटपॉटर रहे हिए सब्सक्राइए तो हम अन्यक् arbeitet क्छेंध कफी ऊप्रिया सबूर्द की सेन करें देख्ण के मिलएडिठे बिसमा जानी और का machen praically मेथ इसे जाना हो चोंड़के, हमन Grow pem अधार ने है, What can you do? का e है կह Each Mechanical, यह और दिरूsta हो ओके अधा मोल, आहिए इस रहा है इसका उसी product ID और 5 wound पर 6mm और चीब का नारा और नहील साम हो गया प्राइज यह है और दोसरा लेते हैं यह वाला कॉफी यह ले लिया इसमें कितना चाहिए मैंने का तीन चाहिए एड कर लो तो देखो दूसरा काटेगरी एड हो गया ठीक है तीन अब इसमें क्या करते हैं एक वालो फ्रूट ले लेते हैं तो मैंगो पर क्लिक किया तो मैंगो भी चाहिए मैंगो भी आ गया और क्या भाई ग्रोसरी में है क्या कुछ नहीं है ग्रोसरी में लैपटाप में है क्या कुछ एक लैपटाप है यह ले लेंगे एक कॉंटिटी ले लिए एड़ किलिक करने की, तो यह बी है की अब इनका हम की और चारी कुल यह हो गया इहां पर हमें इस का amount लेगे total amount कितना हो गया this amount इधर देंगे total amount कितना हो गया यहां पर total amount लेगा देंगे select कर लो इसक wedasan the property अच्छी बात है फिर क्या है बार्डर क्या होगा फिक्ट सिंगल बात है इस लेबल के नेम में आजाओ इसका नाम देंगे अपका हो जाएगा एक तरह से ग्रांड टोटल टीक है यह देखो यह मैंने इसका एक नाम दे दिया और अभी क्या करेंगे सिंपली इसको सेफ कर लो अभी हम इस बटन पर थे ना आड़ बटन पर आजाओ और इसका जो टेक्स्ट होगा ना टेक्स्ट इसको क्या लिखेंगे यह जो वैरियेबल है क्या लिखेंगे यह वाला वैरियेबल ठीक है यह कर देंगे और इसमें हम क्या करेंगे और या फिर हम पहले ही क्या कर देते हैं इसमें हम क्या कर देते हैं कि वाट इस रूपिया प्ल हमारा यहां पर करीब कर देते हैं यहां पर एसे और यह हमारा इमाउंट कुछ है यहां पर दिखेगा जो हमारा इमाउंट को थोड़ा सा हम iska color change करेंगे ताकि हमें दिखा ही दे रहा है हमारा exactly amount कितना है तो amount या तो हम red में दिखा सकते हैं एक यह login इसको हमारा यह form आगा इस पर क्लिक किया अब यहाँ पर मैंने यह select कर लिया ठीक है इसमें से यह वाला item select किया यह मालो मैंने 2 लिये और मैंने इसको क्या कर दिया add पर क्लिक किया तो केतना होगा 160 का फिर अब मैंने ले लिया यह आइटम यह वाला item लेने लिये 5 अब जिसे item लिये वह item और उसका प्राइब यहां पर add होता जा रहा है ठीक है फिर मैंने ले लिया कोई मालो क्या है इसमें से mobile में कोई है यह वाला mobile ले लिया यह वाला mobile मैंने ले लिया 5 mobile phone यह कर लिया मैंने add अब देखो total amount आपका हम इtoat data box नहीं पर तुव को आदर आप अपने लंए किताल मैंने में अपन पर बिंदॆ चु करेंगिए पर यह सब्सक्राइब बाहिए खरें अब बॉस्टी में आपका अब इ screamed हो जा तो उस case में कैसे आपको काम करना है, तो हम क्या करेंगे, simply play add button पर click करो, add button पर click करने के बाद यहाँ पर आ जाओ, इसमें हम क्या लगाएंगे, एक हम if condition दे देते हैं, ठीक है, एक if दे देंगे, और if के बाद हम क्या लगाएंगे, एक हमारा else condition होगा, ठीक है, जो हमारा if condition txt, जो हमारा quantity है, dot, इसका जो text है, वो equal to equal to empty हो गया, तो अगर यह होगा, तो इस case में क्या होगा, और अगर ऐसा नहीं होगा, तो ilse में क्या होगा, ilse में हम आएंगे, इसको cut करो, और यह सारा कोड हम ilse में डाल देंगे, ठीक है, यहाँ पर, और अगर यहाँ पर हुआ तो हम इसमें एक error message देंगे, यहाँ पर यह पेस्ट कर दो, और इसकी जगह पर क्या लिखेंगे हम, ऐसे, please, okay, like, inter, valid, quantity, or price, something, okay, यह इस तरीकी से, और यहाँ पर देखो, एक icon होता है, error icon, icon को आप error ना करके, dot warning का कर दो कुछ, यह देखो, ठीक है, इस तरीके से, तो अब क्या हो जाएगा, अब यह आपको perfectly कारेगा, अच्छे से, तो इसको हम क्या करेंगे, simply, एक बार हम check करेंगे, execute करेंगे, कैसा यह, कैसा चल रहा है, कैसा नहीं चल रहा है, okay, तो यहाँ पर आजाओ, यह किया, okay, अब suppose कि हमने य अब यहाँ पर क्लिक किया, अब यह हमारा इंपटी है, अगर हम इस पर क्लिक करेंगे, तो क्या करेंगे, तो क्या करेंगे, प्लिस इंटर वैलिट कॉंटिटी या प्राइज, यह देखो, और यह हमने इसको वन दिया, सही है, अच्छा, इनिशिली यह देखो, यह क्या द देंगे, आपर आओ, so initially इधर आजाओ, इस पर right click करो, property, और यहाँ पर क्या है, इसे कर देंगे, 0.0, ओके, यह तो हमारा हो गया, मालो selling list, ओके, यह हमारा है, selling list, अभी हम क्या करने वाले है, एक हमें ले, एक हमें वो चाहिए, text box चाहिए, तो simple सा text box ले लेते हैं, this is text box, एक ले लिया, मैंने text box यहाँ पर, इस text box का क्या करेंगे, 3D है क्या, fix single कर दिया, what is cursor, अच्छा, cursor है बनाई, और इसका एक font size ले ले लेते हैं, font size ले लेते हैं, 11 और इसको bold कर देते हैं, true, ठीके, और इसका border तो है नहीं, background color ले ले लेते हैं, back color, back color, back color, this is for color, यह रहा back color, और यहाँ से, यह चलेगा क्या, नहीं चलेगा, custom, यह देखो, ठीके, तो यह ले लिया, मैंने एक, फिर यहाँ पर हम लेंगे एक button, so, जो क्यों होगा हमारा button, okay, यह हमारा एक button, यह जो button होगा, तो यहाँ पर button का, यह property क्या करोगी हो, इसको तुम, flat, और इसका जो for color होगा, वो होगा अपना, green का, और थोड़ा सा फॉन्ट करेंगे, क्या इसका bold, सही है, text क्या होगा, text आपका हो जाएगा, add, ओके, यह, तोड़ा सा बड़ा कर लेते, right click करो, इसकी property, dock वाली उसरी, वो cursor वाली property, भी change कर दो, तोड़ा सा अच्छा feel होता है, अच्छा करने वाले हैं, लेबल को हम कर देंगे, like हमारा, बिल, ओके, यह देखो, तो बैक कलर ना करके, भाई सब इसको हम कर देते हैं, कोई अच्छा सा कलर बताओ, गोल्डन, नहीं यार, गोल्डन थोड़ी चलेगा, इस पर, और इंच, जा गया, अभी जिसे की, हम यहाँ पर क्लिक करें, हमने यह लिया, और इसमें कुछ आइटम, एड कर दिये, ठीक है, सही है, यहाँ पर, यहाँ भी सही है, और एड बटन, अब हमारे बाद यहाँ एड बटन है, एड बटन है, यहाँ पर, बिल नमबर इंटर करेंगे, और एड पर क्लिक करेंगे, तो आपका क्या होसा आएगा, यह क्या बोलते हैं, जो भी रिकॉर्ड होगा, उसका बेसिक डेटेल, हम इस टीबल में एड कर देंगे, यह भी हम बना लेते हैं, सबसे पहले आपको, यहाँ पर आना है, SQL Server में, SQL Server में आने के बाद, हम एक टीबल क्रेट करेंगे, तो यह हमार पास एक टीबल है, ठीक है, यह जो टीबल देख रहे हैं, उस टीबल में, हम जो कॉलम बना रहे हैं, बिल आईडी, सेल डेट, और टोटल अमाउंट, ठीक है, यह कुछ बेसिक साई डीटेल, यह एन वैर केर, ना, ओके, एन वैर केर 50, जो प्राइमरी की होगा, और जो बिल आईडी, प्राइमरी की होगा, ठीक है, तो यह इतनी सी चीज है, तो अभी क्या करते हैं, यह वाला हम इसको execute करते हैं, यह code, तो हमारा table तयार हो जाएगा, और जैसे हमारा table तयार हो जाएगा, तो हमें क्या बनाना है, हमें बनाना है एक procedure, जिसकी help से हम इसमें क्या करेंगा, record को, हम record को set कर सके, ठीक है, तो procedure बनाने का, funda क्या है, प्रोसीजर कैसे बनाते हैं, सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा, इसमें लिखना है आपको create, क्या create कर रहे हैं, procedure, अब इसका नाम देओ, sp, इसका नाम क्या देते हैं, like insert bill, okay, as begin, end and go, simple सा, अब देखो, यहां पर क्या क्या है, तो bill, integer में होगा, दूसरा क्या आएगा, यह अब तीनों copy कर लोना है, simple, simple copy कर कहां पर paste करो, एक आएगा seller ID, एक आएगा आएगा आपका date, और एक आएगा आएगा आपका total amount, seller ID means, वेरकेर में होगा यह, तो seller ID कौन होगा, जो बंदा login होगा, उसका जो भी नाम होगा, हम वो लेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद यहाँ पर आएगा insert, insert into table का नाम क्या है, tbl bill, tbl bill, क्या insert करना है, यह, और उसकी value कहां से आएगी, value, तो number one, bill ID, number two, seller ID, number three, seller date, number four, total amount, ओके, बस यही सारी चीज़े, यह, परामेटर और इसकी value यहां से आने वाली है, तो सब में add the data आपर लगा दो, इस पर, यह, ओके, ना, तो हमारा यह बन गया, procedure, किस कौम सा procedure, insert का, perfect, अभी मैंने इसको execute नहीं किया, है, ठीक है, दूसरा बनाते है, ESP, get bill, list, something, कुछ भी जो bill का detail होगा, तो हमें क्या करना, इसमें कोई भी parameter नहीं होगा, हमें सारा detail चाहिए, तो, हम क्या करेंगे, यहां पर, simply, यह copy कर लो, इसको यहां से cut करो, यहां पर लिखना क्या है, अपने को, select, from, table का नाम, select के बाद, क्या क्या select करना है, वो चीज़े, और इसको remove करो, ठीक है, तो select, from, table, और यहां पर इस चीज़ और देंगे, that is, set no count on, perfect, ओके, तो यह बना हमारा, अगला procedure, select का, तो यह हमारा, execute हो गया, और इसके बाद, हम करते है, insert का, तो, यह हमारा, execute हो गया, ओके, आपस चलेंगे, अपने form पे, form पे आजाते हैं, तो यह हमारा क्या है, button, यह हमारा, text box, तो इसका एक नाम, हम दे देते हैं, txt, bill number, ओके, यह हमारा हो गया, button जो होगा, इसका नाम क्या होगा, add bill, like, btn, add, bill, detail, ओके, यह देखो, सही है, अभी यह करना है, इस पे करेंगे, double click, इस पे किया मैंने, double click, तो इसमें क्या रहेगा, सुबसे पहला रहेगा, try catch, if में क्या होगा, जो हमारा एक text box है, txt, bill number, dot, text, equal to, equal to, empty हुआ, तब हमें, कुछ नहीं करना है, और, else में, अगर empty नहीं हुआ, फिर हम क्या करना, record को add करना है, okay, अब record को add करने के लिए, हमारे पास, यह है, product, product quality, form पे आएंगे, add button पे क्लिक करेंगे, और यहां पर, जो भी हमने लिखा है, add का code, कौन सा code, यह वाला, यह add का code, copy कर लो, simply, okay, यहां से करो, copy, यहां पर आजाओ, add पे करो, double click, और, इल्स वाले part में आके, यहां पे paste कर दो, और यह वाला चीज, copy करना, SQL command, यहां पे paste कर दो, ठीक है, simply, अब यहां पर यह नहीं रहेगा, इसके जगा पे क्या रहेगा, हमने, insert का यह बना रखा है, किदर है, build table यह रहा, तो create, यह देखो, build के लिए, यह वाला procedure अपना है, और इसको हम क्या करेंगे, यहां पे लाके paste कर देंगे, ठीक है, सभी है, अब क्या-क्या हम इसमें दे रहे हैं, यहां पर सबसे पहले हमारा आएगा, यहां से आप सारे चीज़े कॉपी कर सकते हो, यह वाला, कॉपी करो, और यहां पर लाके paste कर दो, ठीक है, नमबर बन यह हो गया अपना, सभी है, नमबर टू, सेलर है, और यहां पर यह पेस्ट कर दो, नमबर थरी क्या है अपका, डेट है, इसे कॉपी करो, और यहां पर लाके पेस्ट कर दो, नमबर फोर, आपका टोटल अमाउंट, इसको हम लाके यहां पे, पेस्ट कर देंगे, ठीक है, तो यह हो जाएगा आपका, टू डबल न, चलो, इसको टोटल अमाउंट, इसको देख लेते हैं माद में, यह क्या आपका, टी एक्सटी, बिल नमबर है आपका, सेलर आइडी कहां से आएगी, सेलर आइडी हम देखते हैं कहां से आएगा, अब डेट कहां से आएगा, यह डेट आएगा, हमारे पास एक क्या है, तो अगर हम अपना यह टेबल देखते हैं तो टेबल में यहां पर क्या डेसिमल है, ठीक है, fine अभी clear तो है नहीं, bind का हमें देखना पड़ेगा, bind product तो यह हम देखेंगे अभी इसको अभी हमने बनाया नहीं है, ठीक है, अभी क्या कर रहेंगे, हम save करने हैं, insert करने वाले record और फिर जब यह हो जाए, तो हमारा connection हमें close करना है, इसके just बात क्या लिखेंगे, आपका जो भी है, dbcon.close और हमारा connection open नहीं है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, हम dbcon.open connection, ओके, सही है, तो यहाँ से bill का record हमारा insert हो जाएगा, और जब record हमारा insert हो जाएगा, तो हमें क्या करना है, हमें record को get भी करना है, तो get करने के लिए आपके पास सबसे असानतर तरीका क्या है, यहाँ पर आज पूरा का पूरा function copy करो, इस पर आजाओ, और फिर से add button पर करना double click, click करने के बाद यह अपना है try catch, और इसके just बाहर निकलो, यहाँ पर इसको paste कर दो, और यहाँ पर इसको लिखो bind build detail, या build list जो भी है, और अपने पास तो already एक function है, यह वाला, store procedure, get करने के लिए, तो यह store procedure हम यहाँ पर paste कर देंगे, यह देखो, और हमारा यह है grid view, सही है, तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अभी क्या करेंगे, इसको हम क्या करते है, इसको हम simply, यह जो add button है न, तो add button पर हम क्या करेंगे, add button पर हम इसको यहाँ पर, पहले हम इसको bind कर देंगे, फिर हम message show करेंगे, okay, तो कुछ ऐसे, सही है, perfect, तो अभी क्या करते है, इसको run करके check करते है, यह हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा, तो इसको execute करना है, आपको, सबसे पहले आपको login form आएगा, आपको पता ही है, ठीके, तो selling पर आते हैं, यह अगे, और यहां से हमने लिया एक product, इसकी quantity पाँच, यह मैने कर लिया, add, फिर यहां से एक लेते हैं, हम दूसरा product, ठीके, यह ले लिया, और इसकी quantity हमने कर दिये, 14, यह add कर दिया, तो दो quantity हमरे पास आगे, अब यहां पर हमने एक number दे दिया, मैंने कहा number one, और यह मैने add पर क्लिक किया जैसे एड पर क्लिक किया तो आपका रिकॉर्ड यहां पर आ गया सब्सक्राइगा ठीक है रिकॉर्ड हमारा आ चुका है आप देख पा रहे हो तरा आईडी क्या है कमबो बॉक्स थोड़ी हो गया पर यह होगा अपना यह इसका नाम आ जाएगा एंड यह ठीक है और यह सही है इसको सेफ कर लो यहां से एक प्रोड़क्ट लिया कॉंटिटी एड कर लिया फिर एक दूसरा प्रोड़क्ट लिया कॉंटिटी और इसको मैंने एड कर लिया ठीक है और इस बार क्या होना चाहिए इस बार होना चाहिए कि अब मुझे कैसे पता चलेगा कि बिल नंबर क्या होगा अगर मैं वन कर देता हूं तब यह आपको एरर देगा सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए यह जो बड़ी जो आईडी है वो सबसे पहले आए ठीक डिसंडिंग ओर में तो नंबर वन यहां पर आजाओ यह ग्रिड्ड वी सवेट करो अब इसकी भी प्रपर्टी में आजाओ भाई इसमें क्या था प्रपर्टी आटो रिसाइज इसमें एक और था प्रपर्टी लाइक आटो यूजर रिसाइज अलाव यूजर तो रिसाइज रो फाल्स यह दो चीजी हो गई है अब अपने को क्या करना है अपने को यह काम आउर करना है सिम्पली आप यहां पर आजाओ यह जो हमने प्रोसेजर बनाया प्रोसेजर अब इस प्रोसेजर में क्या करेंगे एक और चीज इसमें क्या लिखेंगे इसमें लिखेंगे इसमें लिखेंगे और बाय क्या होगा आपका बिल आईडी डी अब क्या करेंगे इसको हमें क्या करना है इसको करना है अल्टर यह मैंने इसको किया अल्टर अब अगर आप इसको तो आपको record कैसे आएगा, इसको मैंने run किया, आपको record ऐसे आएगा, यह देखो, ठीक है, इस तरिके से आएगा, तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें इसको करना है, create, यह देखो, इसको save कर लो, ठीक, वापस चलेंगे, हम अपने video studio में, हमें क्या करना है, page के load event पे न, य यह वाला यह जो function है यह हमारे इस form के load event पे भी होना चाहिए यह देखो form का load event यहां पे इस तरीके से होना चाहिए ठीक है यहां गया और एक काम और करेंगे कि यहां पे इधर आजाओ और अगर भाई क्या हो गया अगर यहां पे इंपटी हो गया तो इंपटी के केस में इसको कॉपी करो और यहां पे पेस्ट कर दो ठीक है इसमें क्या लिखोगे लाइक इंटर बिल नमबर ठीक है यह देखो दो चीज़े दिख रही है अपने को यह नहीं गया इसको भी चेक कर लेंगे ठीक है फिलाल अभी यहां पर आजाते हैं अब एक और मैंने ले लिया ठीक है यह देखो अब यहां पे क्लिक करेंगे तो कह रहा है इंटर बिल नमबर है ना तो दो होई चुका है अब देखो यहां पर दिख रहा है मुझे की लेस्टर टिन क्या है दो है ले टेस्ट में ठीक है यह देखो तीन हो गया ओके गोल्ड तो ठीक है फॉर गलर चेंज कर देखे ना गोल्ड के बाद यहां पर ब्लैक है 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 सही है यह देखो सेफ कर दिया एक और चीज होगा यह कौन सा लेवल है ल्बिल अमाउंट ना यह भी हमें क्लिया यह भी हमें चेंज करना है तो lbl amount पीड खरना है का इसा lbl amount and last one lbl grand total.clear not a clear इसका जो text over text equal to double quotation में क्या करेंगे? 0.0 अब सही है, देखो, ओके, और ये जो बटन है, इस बटन का को हम कर देते हैं, इसको हम कुछ करेंगे, मतलब, प्रिंट सम्थिंग, प्रिंट कर देते हैं, ओके, इसको मैंने कर लिया, सेब, एक चीज देखते हैं, यहाँ पर हमें चाहिए, एक, that is, क्या नाम है, उसका, और क्या नाम है, रिपोर्ट वीवर कंट्रोल, तो that is, नहीं है, भाई, रिपोर्ट वीवर कंट्रोल नहीं है,